हाँ जी, गुड इवनिंग। आज हमारा जीएसटी वाला पार्ट चालू हो रहा है ये वाले बैच का, जो कि 2022 के अंदर जो भी एग्जाम्स होने वाले हैं मई 2022, नवंबर 2022, उनके लिए आपको प्रिपेयर करवा रहे हैं। अब इनकम टैक्स वाला पोर्शन तो हमारा पूरा का पूरा कंप्लीट हो चुका है, जीएसटी वाले पोर्शन से आज हम चालू करने वाले हैं। एंड पढ़ाई चालू करने से पहले मैं आपको कुछ basics बताना चाहूँगा और वो basics को जानने के बाद हम पढ़ाई को चालू कर देंगे। समझिए basics मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ यहाँ पे निकल के आ जाती है कि ये बैच कौन से स्टूडेंट्स के लिए है, कि उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनके 2022 के अंदर या फिर उसके बाद एग्जाम्स आने वाले हैं। तो सिलेबस आपका जो भी लेटेस्ट है ये वाले एग्जाम्स के लिए वही आपको पढ़ाया जा रहा है। दूसरी चीज़ निकल के आती है कौन से सब्जेक्ट की बात हो रही है, तो ये बात हो रही है टैक्सेशन पेपर की, which is paper number 4 at CA intermediate level. और यही वाले पेपर के अंदर दो डिवीजन निकल के आते हैं टैक्सेशन के। पहला है इनकम टैक्स जो कि हमने कंप्लीट कर लिया, रफली 60 मार्क्स के आसपास का आने वाला है पेपर में। एंड दूसरा डिवीजन निकल के आता है जीएसटी वाला जो कि 40 मार्क्स के आसपास का आने वाला है, वो हम पढ़ने वाले हैं। अच्छा, इसको हम बाद में क्यों पढ़ रहे हैं? इसको हम बाद में इसलिए पढ़ रहे हैं बिकॉज खाने के टाइम पे भी ये चीज़ होती है ना कि आपको जो चीज़ थोड़ी कम अच्छी लगती है पहले खा लेते हैं और एंड के लिए कौन सी चीज़ बचा के रखते हैं जो सबसे बढ़िया लगती है। वही चीज़ मैंने भी कर रखी है। जीएसटी आपके लिए मैंने एंड के लिए बचा के रखी थी बिकॉज इनकम टैक्स उसमें अच्छे बुरे वाली कोई बात नहीं है, अच्छा तो वो भी है, मज़ेदार वो भी है, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा वास्ट है, तो लर्न करने में थोड़ी दिक्कत आती है, स्कोरिंग कंपैरेटिवली कम निकल के आता है। बट अगर आप जीएसटी की बात करेंगे, लर्न करने में भी कम दिक्कत आती है, छोटा सा है और छोटा सा होने की वजह से स्कोरिंग भी काफ़ी ज़्यादा निकल के आ जाता है। तो ये जो पार्ट है ये हमने एंड के लिए बचा के रखा था ताकि एंड तक आते आते जहाँ पे बच्चा थोड़ा सा थक जाता है और शायद इतनी ज़्यादा मेहनत करने की कैपेसिटी नहीं बची होती, वहाँ पे आपको ईजी सी चीज़ पढ़ाई जाए जो कि बहुत स्कोरिंग हो और ईजिली आपको समझ भी आ जाए। कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें जो भी हमें पढ़नी थी अभी तक हमने पढ़ ली हैं, अब आसान आसान चीज़ें आने वाली हैं, तो वो हम पढ़ने वाले हैं अब। दूसरा क्वेश्चन निकल के आता है कि क्या क्या स्टेप्स आपको लेने चाहिए ये वाले सब्जेक्ट के अंदर to ensure an exemption in this particular subject, और जीएसटी के लिए वही सारी चीज़ें मैं आपको अब बताने वाला हूँ। तो सबसे पहली चीज़ निकल के आती है what are we going to do for you in respect to GST, वो चीज़ समझिए। एंड उसमें सबसे पहला पॉइंट निकल के आता है that you will be studying from the best study material out there. कैसे समझिए। अभी तक की अगर आप बात करेंगे, अभी तक के जितने भी बैचेस मैंने रिकॉर्ड करें तो उसमें जीएसटी में सीधा आईसीएआई के स्टडी मटीरियल से वहीं से पढ़ाता था, बट ये पहला बैच होने वाला है जहाँ पे मैं खुद के मटीरियल से पढ़ाने वाला हूँ। ये ट्रांजिशन क्यों करा गया है उसके पीछे लॉजिक समझिए, तब आपको समझ आएगा ये चीज़ बेनिफिशियल आपके लिए कैसे हो सकती है। अभी तक की अगर आप बात करेंगे तो पुराने आईसीएआई के स्टडी मटीरियल्स में जीएसटी बहुत बड़ा नहीं हुआ करता था, बट धीरे धीरे बढ़ा बढ़ा के बढ़ा बढ़ा के आज के टाइम पे जीएसटी के अगर आप नंबर ऑफ पेजेस देखेंगे आईसीएआई के स्टडी मैट में तो they come to about 807 pages, and 807 pages का जीएसटी, 1200 के आसपास पेजेस का इनकम टैक्स, 2000 पेजेस का मटीरियल निकल के आ जाता है। पढ़ने को एक बार पढ़ लेंगे, समझाने को मैं आपको समझा दूंगा, बट पेपर से एक दिन पहले जब रिवाइज करना पड़ता है पूरे के पूरे स्टडी मैट को, इतना आसान नहीं होता है।
And at that particular point of time आपको चाहिए होता है छोटे से छोटा मटेरियल जो कि पूरे सिलेबस की कवरेज कर रहा हो और वो ही आपको प्रोवाइड करा जा रहा है क्लासेस के अंदर। हमारा जो स्टडी मटेरियल है 1200 पेजेस का इनकम टैक्स का मटेरियल, उसको छोटे से 248 पेजेस के स्टडी मटेरियल के अंदर प्रेजेंट करके आपको दे देता है, कुछ भी काटे बगैर, 100% कवरेज, वही लैंग्वेज। बस क्वेश्चंस को हटा दिया गया है क्योंकि वो हम सीधा वहीं से ऐसे स्टडी मैट से ही प्रैक्टिस करते हैं। सेम मोडालिटी के साथ जीएसटी का मटेरियल ये प्रिपेयर करा गया है, जहाँ पे होने के वाला है। जीएसटी के मटेरियल के अंदर जितना भी आपका सिलेबस है 100% कवरेज होने वाली है और आईसीएआई के 807 पेजेस के स्टडी मैट को कम कर करके 180 पेजेस के अंदर लाया गया है। अब यहाँ पे कम करने का मतलब ये कहीं भी, भी नहीं है कि सिलेबस में कुछ ना कुछ काटा गया होगा, लैंग्वेज को मॉडिफाई करा गया है, कुछ ऐसा नहीं करा गया है। बस क्वेश्चंस को हटाया गया है एंड रिडंडेंसी को हटाया गया है। एक ही चीज़ अगर आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में आपको छः बार लिखी मिल रही होगी, मेरे मटेरियल में एक ही बार लिखी मिलेगी। As a result of which वो एक ही चीज़ छः बार लिखने की वजह से जो नंबर ऑफ पेजेस इंक्रीज होने लग जाते हैं और आपके दिमाग को लगता है कि 2000 पेजेस पढ़ने पड़ेंगे, वो इम्पैक्ट मेरे केस में नहीं होने वाला। मेरे केस में आपके दिमाग को पता होगा 400 पेजेस पढ़ने हैं, इनकम टैक्स जीएसटी दोनों के दोनों कंप्लीट हो जाएंगे। And that is a very big boost जब भी आप बात करते हैं इस चीज़ की कि दिमाग को बताना है ज़्यादा कुछ नहीं है जो कि आपको पढ़ना है। ये एक बार आपके दिमाग को पता चल गया कि छोटे से मटेरियल से 100 मार्क आप फेच कर सकते हैं और आगे जाके आपको कल को फ्यूचर में भी ये चीज़ हेल्प करने वाली है, तो वो ऑटोमेटिकली पढ़ाई करने लग जाता है। It is all about how you convince your brain to study. किसी न किसी तरीके से उसको मोटिवेट करना है और ये बहुत बड़ा मोटिवेटिंग फैक्टर बन जाता है, ट्रस्ट मी। तो वो चीज़ हम करने वाले हैं। मेरे स्टडी मटेरियल से पूरी की पूरी पढ़ाई करेंगे, 100% सिलेबस वो कवर करेंगे और ऐसे स्ट्रक्चर्ड तरीके से मैं आपको पढ़ाऊंगा कि सारी चीज़ें लर्न करनी आपके लिए कंपैरेटिवली आसान हो जाएंगी। जहाँ पे आपको ट्रिक्स देने की ज़रूरत होगी दी जाएंगी, जहाँ पे आपको चार्ट से पढ़ाना होगा चार्ट से पढ़ाया जाएगा, कोई और ट्रिक बतानी होगी वो ट्रिक बताई जाएगी, सारी चीज़ें करी जाएंगी। पूरा का पूरा सिलेबस आपके दिमाग में पहले डाला जाएगा एंड then जब क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने की बात आएगी तो आईसीएआई की जो भी रिसोर्सेज होती हैं, जैसे कि आईसीएआई का study material, RTP, MTP, past year के क्वेश्चन पेपर्स वगैरह वगैरह, इन सारी रिसोर्सेज को हम अच्छे से देखने वाले हैं ताकि क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने के टाइम पे आपको ये कॉन्फिडेंस आ जाए कि जो भी क्लास में पढ़ाया गया क्वेश्चन के आंसर में वही चीज़ें आपको मिल रही हैं एंड आपने क्वेश्चंस की अच्छी खासी कवरेज कर ली है आईसीएआई की खुद की रिसोर्सेज से। ये जो सब कुछ मिला के कॉन्फिडेंस बनने वाला है वो अलग लेवल का होने वाला है and that is what we aspire to achieve, वही हमारा गोल है। ठीक है जी, उसकी अगली चीज़ देखिए, आपको लॉजिक बताया जाएगा ईच एंड एवरीथिंग के पीछे। छोटे से छोटा प्रोविजन जो भी आपको पढ़ाया जाएगा वो ऐसे नहीं पढ़ाया जाएगा कि ये प्रोविजन है जिससे ये होता है, लर्न कर लो। नहीं, आपको ये बताया जाएगा कि ये प्रोविजन जो भी है अगर ये नहीं होता तो क्या दिक्कत हो सकती थी, और ये दिक्कत समझने के बाद आपको समझ आएगा ये सेक्शन जैसे भी बनाया गया है क्यों बनाया गया है। And the moment you start analysing any subject in this particular fashion, उसके बाद जो मज़ा आता है सब्जेक्ट पढ़ने में, दैट इज़ अनपैरेलल्ड। और वही हमारा टारगेट है कि हमें सब्जेक्ट को सिर्फ रटना नहीं है, हमें समझना भी है, क्योंकि एक बार आप उसको समझने की कोशिश करेंगे तो आप एग्जाम्स में भी अच्छा स्कोर लेके आएंगे और प्रैक्टिकली वो सब्जेक्ट को जब भी अप्लाई करेंगे रियल वर्ल्ड के अंदर तो अच्छे से अप्लाई भी कर पाएंगे।
और वही चीज़ करने के लिए जब भी मैं आपको कोई भी चीज़ समझा रहा हूँ उस चीज़ के पीछे लॉजिक बताना, उस चीज़ को प्रैक्टिकली अप्लाई कैसे करा जाता है, वो चीज़ें करवाना, वो सारी चीज़ें मैं साथ साथ करवाता रहूँगा। और ये भी आपको सब्जेक्ट को अच्छे से समझने में हेल्प करेगी। और एक और चीज़ याद रखिएगा, सब्जेक्ट को अगर आप रटने लग जाते हैं तो बहुत बड़ा सिलेबस है, प्रैक्टिकली कभी भी पूरा ख़त्म नहीं कर पाएंगे सब्जेक्ट को। बट अगर आप समझने लग जाते हैं तो आधी से ज़्यादा चीज़ें आपको समझ के ही लर्न हो जाएंगी, रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम कौन सी अप्रोच रखने वाले हैं? समझने वाली रखने वाले हैं। आगे आपको एबीसी एनालिसिस करवाया जाएगा सारे के सारे टॉपिक्स का जो भी सिलेबस के अंदर हैं, यानी कि ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से, ये इंपॉर्टेंट है समझिए, लेकिन एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ऐसे ए बी सी अलग अलग कैटेगरीज बनवाई जाएंगी आपके सिलेबस के अलग अलग टॉपिक्स की, ताकि आपको पता हो कि अगर टाइम की कमी पड़ती है तो कौन से वाले टॉपिक्स हैं जिन पे आपको ज़्यादा स्ट्रेस देने की ज़रूरत नहीं है कि इनको मुझे लर्न करके जाना ही जाना है, इनको थोड़ा बैक एंड पे डाल सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको आपको बहुत अच्छे से लर्न करके जाना है, उनमें आप बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। तो ये कैटेगराइजेशन आपके लेवल पे करनी आपके लिए थोड़ी मुश्किल हो जाएगी। मैं आपको करके बता दूंगा on the basis of the analysis कि ये चीज़ें पास्ट में कैसी पूछी गई हैं, कैसी नहीं पूछी गई, इनमें अमेंडमेंट है वगैरह वगैरह, मल्टीपल चीज़ें कंसिडर करके जिसको कैटेगरी ए बोलना होता है, जिसको कैटेगरी बी या फिर सी बोलना होता है, वो मैं आपको खुद से बता दूंगा। लर्निंग आप अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज़, आपको बैच के दौरान ही काफ़ी सारी टैक्स एवेजन की टेक्निक्स बताई जाएंगी कि कैसे कैसे ये सारी चीज़ें करी जाती हैं। क्यों बताया जाएगा? ताकि आप एवेजन कर पाएँ? नहीं, आपको एवेजन की जब भी टेक्निक बताई जाएंगी तो वो इसलिए बताई जाएंगी ताकि कल को अगर आपके पास आपके क्लाइंट आके बोलते हैं कि ये वाली एवेजन टेक्निक के बारे में हमने सुना था, हम भी अप्लाई करना चाहते हैं, तो आप उनको बता पाएँ कि मुझे भी पता है इसके बारे में, एंड इसके साथ साथ आपने जो एवेजन की टेक्निक के बारे में सुन रखा है उसके कॉन्सिक्वेंसेज मुझसे सुन लीजिए, क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं, कहाँ पे आप फंस सकते हैं। अगर आपको इन सारी चीज़ों के बारे में पता होगा तभी अच्छे से गाइड कर पाएंगे, तभी उस इंसान को मना कर पाएंगे कि ये चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए। तो जब भी मैं आपको एवेजन की टेक्निक बताऊंगा उसके कॉन्सिक्वेंसेज भी बताऊंगा कि कैसे आपको दिक्कत हो सकती है और कैसे आपको क्लाइंट को रोकना चाहिए सारी चीज़ें करने से। But to be able to do that, to be able to make your client stop from doing any of these activities, आपको पता होना चाहिए यहाँ पे दिक्कतें होती क्या हैं। और ये चीज़ आपको सिलेबस के अंदर कभी भी नहीं पढ़ाई जाएंगी ये मानते हुए कि आप एवेजन करने लग जाएंगे। बट मैं थोड़ा डिफर करता हूँ इन सारी चीज़ों पर, मुझे लगता है स्टूडेंट को पता होना चाहिए, बिकॉज अब आप बस स्टूडेंट नहीं रहने वाले, आप प्रोफेशनल बनने वाले हैं, और ऐसे प्रोफेशनल बनने वाले हैं जिसको टैक्सेशन के बारे में इन एंड आउट सब कुछ पता होना चाहिए। और वो पता होने के लिए to be able to stop those people आपको सारी चीज़ों के बारे में इन डेप्थ एनालिसिस होना चाहिए, लॉजिक पता होना चाहिए, उन चीज़ों को करा कैसे जाता है उसकी समझ होनी चाहिए। वही मैं आपको देने वाला हूँ गाइडेंस की तरह। नेक्स्ट चीज़, एग्जॉस्टिव प्रैक्टिस हम करने वाले हैं ऑफ टन्स ऑफ क्वेश्चंस। कहाँ से प्रैक्टिस करेंगे? सीधा आईसीएआई के रिसोर्सेज से करेंगे, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए कि वहाँ पे जितने भी क्वेश्चन है हमने कर लिए हैं, और उसके साथ साथ आईसीएआई के आंसर्स में जो भी है वो वही है जो कि हम क्लास के अंदर पढ़ रहे हैं मेरे स्टडी मटेरियल के थ्रू। तो इससे आपको दोनों चीज़ों को कॉन्फिडेंस होने वाला है, और वही कॉन्फिडेंस आईसीएआई के रिसोर्सेज से सीधा वहीं से लेंगे। कौन सी रिसोर्सेज की बात हो रही है? स्टडी मटेरियल, पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स, आरटीपी, एमटीपी वगैरह वगैरह, सीधा वहाँ से प्रैक्टिस करेंगे मल्टीपल क्वेश्चंस की।
नेक्स्ट चीज़, do not use multiple study materials for a single subject. अब आपके दिमाग में काफ़ी बार डाउट क्या आता है, जब भी आप किसी भी टीचर की क्लासेस लेते हैं, अगर हल्का सा भी दिमाग में डाउट आ जाता है कि यार दूसरा टीचर वो भी कुछ ना कुछ अच्छा पढ़ा रहा है, उनके स्टडी मटेरियल को भी देख लेते हैं, तीसरा टीचर है उनके स्टडी मटेरियल के बारे में भी कुछ ना कुछ सुना है उसको भी पढ़ लेते हैं। आपके पास मेरी अगर आप बात मानते हैं तो एक टीचर का पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल हो सकता है वो अच्छे से पढ़ने का टाइम नहीं बचे। आठ सब्जेक्ट पढ़ने हैं आपको, दोनों ग्रुप के पेपर देने हैं, लिमिटेड टाइम के अंदर देने हैं। और अगर आप एक टीचर का स्टडी मटेरियल छोड़ के तीन तीन चार चार टीचर के स्टडी मटेरियल पकड़ने लग जाएंगे कि यहाँ से भी थोड़ा पढ़ लूँ, यहाँ से भी पढ़ लूँ, कहीं से भी पेपर आ सकता है, तो दिक्कत होने वाली है, सब्जेक्ट्स नहीं कंप्लीट कर पाएंगे टाइम पे एंड वहाँ पे आपकी दिक्कतें होनी चालू हो जाएंगी। And to prevent this particular situation from happening in your case, आपको क्या करना है, एक टीचर के स्टडी मटेरियल को फॉलो करिए जिन पे भी आपको भरोसा है। मुझ पे भरोसा है मेरे स्टडी मटेरियल को फॉलो करिए, किसी और टीचर पे भरोसा है उनके मटेरियल को फॉलो करिए, लेकिन दोनों के मटेरियल को कभी भी फॉलो मत करिएगा। एंड यही भरोसा आपके अंदर बनाने के लिए मैं आपको सब कुछ बहुत डिटेल में बता रहा हूँ कि स्टडी मटेरियल क्या सोच के बनाया गया है, क्या क्या उसमें से हटाया गया है, क्या क्या डाला गया है, हम प्रैक्टिस कैसे करने वाले हैं। मैं चाहता तो ये भी बोल सकता था यही मटेरियल है, इसी को पढ़िएगा, आईसीए के स्टडी मटेरियल को साइड में रख दीजिएगा। बट मेरे हिसाब से ऐसा कॉन्फिडेंस कभी भी इंस्पायर नहीं कर सकता मैं अपने स्टूडेंट्स के अंदर। और जब तक आपके अंदर ये वाला कॉन्फिडेंस मैं इंस्पायर नहीं कर पाता कि हमारे क्लास का स्टडी मटेरियल बहुत बढ़िया है, उसमें सब कुछ कवर करा गया है, हंड्रेड परसेंट कवरेज है, तब तक आप और स्टडी मटेरियल के लिए कुछ ना कुछ ढूंढते ही रहेंगे कि किसी और टीचर का स्टडी मटेरियल भी देख लेता हूँ, हो सकता है वहाँ पे कुछ ना कुछ नया मिल जाए। कहीं पे कुछ भी नया नहीं मिलने वाला, यही है जो है। हंड्रेड परसेंट कवरेज यहाँ पे हो जाती है, आपको दिख जाएगी जब मैं आईसीआई का स्टडी मटेरियल खोल के करवाऊंगा तब। तो दोनों के कंपैरिजन में ये चीज़ आपकी कवर हो जाएगी, उसके बारे में टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एक ही मटेरियल यूज़ करिएगा, यही स्टडी मटेरियल यूज़ करिएगा और कुछ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट पॉइंट, रिविजनरी वीडियोस, ये भी आपको प्रोवाइड करी जाएंगी ताकि आप जल्दी जल्दी जो भी आपको किसी भी चैप्टर में पढ़ाया गया है वो साथ ही साथ रिवाइज कर लें, क्लास के साथ रिवाइज कर लें। क्लास के खत्म होने की आपको वेट नहीं करनी पड़े कि क्लास खत्म होएगी उसके बाद आपको रिविजनरी वीडियोस दी जाएंगी, नहीं, चैप्टर कंप्लीट होता है उसकी रिविजनरी वीडियो, रिविजनरी ऑडियो दोनों चीज़ें आपको साथ साथ दे दी जाएंगी। और जैसे ही चैप्टर कंप्लीट हो जाता है आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होने वाली है कि पूरे के पूरे चैप्टर को अच्छे से रिवाइज करके लर्न कर लीजिए, ताकि क्वेश्चन की जब भी हम प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चन आपको समझ भी आए। ये नहीं हो मैं सारे के सारे सॉल्व करके दिखा रहा हूँ, आपको समझ ही नहीं आ रहे, सारे दिमाग के ऊपर से जा रहे हैं। तो क्लास के दौरान सारी चीज़ों का लॉजिक समझाया जाएगा। क्लास खत्म होने के बाद पूरा के पूरे चैप्टर कंप्लीट होने के बाद सारे के सारे चैप्टर्स की रिविजनरी वीडियो, ऑडियो वो यूटिलाइज करिएगा और वो यूटिलाइज करके लर्न कर लीजिएगा। चैप्टर अगर आप खत्म होती ही सारी की सारी चीज़ें लर्न कर लेंगे तो आपको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग होने वाली है, डाउट्स भी आपके अच्छे निकल के आएंगे, सारे के सारे डाउट्स मैं सॉल्व भी कर पाऊंगा। चैप्टर खत्म होते ही अगर आपने रिवीजन नहीं करी तो दिक्कत क्या हो जाएगी, जब तक पूरा सिलेबस कंप्लीट होएगा काफ़ी सारी चीज़ें आपकी बैकलॉग में चली जाएंगी, कुछ भी समझ भी नहीं आ रहा होगा, लर्न भी नहीं हो रहा होगा और क्लासेस खत्म करने के बाद बहुत ज़्यादा एफर्ट आपको डालना पड़ेगा। तो चैप्टर खत्म करना है, साथ साथ चीज़ें लर्न करनी है, वो चीज़ मैं आपको अभी बता रहा हूँ। पहली क्लास से उसी चीज़ को चालू कर दीजिएगा, प्रैक्टिस की तरह अगर फॉलो करने लग जाएंगे काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाली है आपको।
नेक्स्ट चीज़, मल्टीपल एमसीक्यू के चैप्टर वाइज क्विज आपके रखवाए जाएंगे in the month of March 2022। वहाँ पे इनकम टैक्स के, जीएसटी के दोनों के ही क्विज रखवाए जाएंगे, जहाँ पे अगर आपने प्रिपरेशन पहले ही कर ली होगी अपने आप को टेस्ट कर पाएंगे कि कैसी प्रिपरेशन है, अच्छी है, बुरी है, वगैरह वगैरह। और अगर आपने वहाँ तक प्रिपरेशन नहीं करी होगी तो भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली, उसके बाद भी ये वाले क्विजेस को आप किसी ना किसी तरीके से ले पाएंगे। ऑनलाइन ऑफलाइन कैसे लेना है कैसे नहीं लेना है वो आपको कम्युनिकेट कर दिया जाएगा हमारे न्यूज़ लेटर के अंदर। बट आपको लेना है, कब लेना है, पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करने के बाद, सब कुछ लर्न करने के बाद। तो ये एमसीक्यू क्विज वो भी लीजिएगा और उसके साथ साथ एक आपका मॉक टेस्ट रखा जाएगा 100 मार्कर, जिसमें इनकम टैक्स जीएसटी दोनों होंगे। मैंने ही पेपर को डिज़ाइन करा होगा, चेक भी मैं ही करने वाला हूँ, कोई और इंसान नहीं करेगा टीम के अंदर कि आपका चेक करके पेपर आपको ऐसे ही दे दिया गया है, किसने करा है किसने नहीं करा आपको खुद को नहीं पता, वो नहीं होने वाला। पेपर डिज़ाइन भी मैं ही करने वाला हूँ, चेक भी पर्सनली मैं ही करने वाला हूँ। तो ये पेपर चेक करके आपको दिया जाएगा, जहाँ पे रिकमेंडेशन दी जाएगी कि ये ये एरियाज हैं जहाँ पे आप गलतियाँ कर रहे हैं, ये गलतियाँ पेपर के अंदर मत करिएगा, ज़्यादा मार्क्स निकल के आने वाले हैं कंपैरेटिवली। तो ये चीज़ करी जाएगी with respect to 100 marker mock test, जो कि आपको कब देना है, ये मल्टीपल एमसीक्यूज जो भी आपको बताए जा रहे हैं पहले ये दे दीजिएगा, बाद में 100 मार्कर मॉक टेस्ट ये दे दीजिएगा। दोनों करने के बाद प्रिपरेशन आपकी सफिशिएंट हो जाएगी, पेपर के अंदर अच्छे से अच्छे मार्क्स लेके आ पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाली उसमें। नेक्स्ट आपको ये भी बताया जाएगा बैच के दौरान कि क्वेश्चन जो भी आपको सॉल्व करने होंगे पेपर के अंदर वो सही सॉल्व करने के साथ साथ किस फॉर्मेट को यूज़ करके आपको सॉल्व करने चाहिए ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स निकल के आ पाए। और ये प्रेजेंटेशन की जो भी टिप्स होती हैं कि इतने मार्क्स के लिए आपको इतना लिखना चाहिए, ऐसे ही ये ये फॉर्मेट को फॉलो करना चाहिए, आंसर यहाँ पे लिखना चाहिए, क्वेश्चन के रिस्पेक्ट में जो भी आप टेबल्स बना रहे हैं, समरी चार्ट्स बना रहे हैं, यहाँ पे बनाने चाहिए, क्वेश्चन के अंदर ये ये मार्किंग करनी चाहिए। ये सारी एडिशनल चीज़ें होती हैं जो कि आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के दौरान दिखाई जाएंगी और वो देखने के बाद आपके अंदर कॉन्फिडेंस आने वाला है कि हाँ, इन चीज़ों को ऐसे प्रेजेंट करा जाता है तो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स फेच करे जा सकते हैं। Presentation alone can fetch you रफली 10 to 15% more marks in the paper, and वो भी छोड़ने लायक तो बिल्कुल भी नहीं है, 10 से 15% बहुत ज़्यादा निकल के आ जाता है। तो वो भी कैसे आप इंप्रूव कर सकते हैं प्रेजेंटेशन को, वो वाली टिप्स भी आपको क्लास के दौरान दी जाएंगी। नेक्स्ट चीज़, आपको टाइमली अमेंडमेंट्स वो प्रोवाइड करी जाएंगी अगर अमेंडमेंट आती है तो। अभी के लिए जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है यही आपका लेटेस्ट सिलेबस है, इसमें कोई भी अमेंडमेंट नहीं आई है, होती तो क्लास के साथ ही पढ़ाई जाती। बट कल को जाके मान लीजिए नवंबर 2022 अटेम्प्ट के लिए छोटी मोटी अमेंडमेंट्स आ जाती हैं, सर्कुलर्स या फिर कोई भी नोटिफिकेशन ये पास होने की वजह से, तो ये जो भी अमेंडमेंट अगर आती हैं तो आपको टाइम के साथ पढ़ा दी जाएंगी, उनकी पीडीएफ भी दी जाएगी, lectures भी दिए जाएंगे। आपको बस ये नहीं होने वाला कि हमने अमेंडमेंट पकड़ा दी खुद से पढ़ लीजिएगा, प्रॉपरली पढ़ाई जाएंगी, पूरी डिटेल उसके पीछे भी समझाई जाएगी कि इसके पीछे लॉजिक क्या है, अमेंडमेंट क्या आई है, क्यों आई है, वगैरह वगैरह। वो चीज़ें भी टाइम के साथ कवर हो जाती हैं अगर आती हैं तो। और इसके बारे में आपको पता कैसे चलेगा, हमारा न्यूज़ लेटर हमारे सारे के सारे स्टूडेंट्स को जाता है जीमेल पे, वहाँ पे भी जाता है, और हमारे Telegram Channel पे नोटिफिकेशन भी उसकी दी जाती है कि आपके पास मेल आई है। कभी-कभी स्पैम के अंदर चली जाती है, स्टूडेंट को नहीं पता चलता है, तो टेलीग्राम वहाँ पे इन्फॉर्म कर दिया जाता है कि मेल आई होगी, चेक कर लीजिएगा। तो दोनों से थोड़ा सा अपडेटेड रहिएगा, कोई भी चेंज अगर आता है तो आपको पता चल जाएगा।
ठीक है जी, अब हम क्या क्या करने वाले हैं ये वाले बैच के दौरान आपके लिए, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। आपसे हम क्या क्या चीज़ें एक्सपेक्ट करते हैं वो सारी चीज़ें आप सुन लीजिएगा, जिसके बाद हम बैच को चालू करने वाले हैं। सुनिए, सबसे पहली चीज़, स्टडी बडी स्कीम, उसके लिए रजिस्टर कर दीजिएगा। कैसे रजिस्टर करना है? आपका जो भी नंबर है जो आपने बुकिंग के टाइम पे दिया होगा, उसी नंबर से हमारे नंबर पे which is 8929737672, ये वाला जो हमारा नंबर है, दोबारा रिपीट करता हूँ, 8929737672, इस नंबर पे मैसेज करिएगा। व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, कहीं पे भी कर सकते हैं that I want to register for the study buddy scheme. एक बार अगर आप ये मैसेज करते हैं तो हमारी टीम आपको रजिस्टर कर देगी और रजिस्टर करने के बाद थोड़े ही दिनों के अंदर आपको कोई ना कोई स्टडी बडी एलोकेट करा जाएगा। जिन दोनों में कॉमन क्या होने वाला है, स्टडी बडी किन को बनाते हैं हम? दो ऐसे स्टूडेंट को बनाते हैं जिन्होंने हमारे बैच ले रखे हैं और उसके साथ साथ एक पर्टिकुलर अटैम्प्ट के अंदर एग्जाम देने वाले हैं। तो मान के चलिए आपको कोई भी स्टडी बडी दिया गया है, ऑटोमेटिकली आप एज्यूम कर सकते हैं वो सेम अटैम्प्ट आपकी तरह दे रहे होंगे, या तो मई 2022 या नवंबर 2022 या फिर कोई भी कॉमन अटैम्प्ट। अब वो अटैम्प्ट के लिए आपको स्टडी बडी क्यों दिया जा रहा है? इसलिए दिया जा रहा है ताकि छोटे मोटे जो भी डाउट्स निकल के आते हैं, कब रजिस्टर करवाना है एग्जाम्स के लिए, फॉर्म्स कब निकलेंगे वगैरह वगैरह, जो चीज़ें मुझे नहीं पता होती आपके स्टडी बडी को पता हो सकती है, क्योंकि आप दोनों एक ही काम कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आप उनसे मिल बांट के शेयर करके अपनी नॉलेज को अपडेट कर सकते हैं। कोई और सब्जेक्ट के मान लीजिए डाउट्स निकल के आते हैं, वो भी आप उनसे पूछ सकते हैं। आपको काफ़ी बार वर्चुअल वर्ल्ड में दोस्त बनाने को नहीं मिलेंगे सीए कोर्स के अंदर, and this is just a small opportunity from our side to be able to make these friends in CA course. तो कम्युनिटी के अंदर थोड़ा ज़्यादा पार्टिसिपेट कर पाने के लिए आपको स्टडी बडी यहाँ पे दिया जाता है। उसके लिए बस आपको मैसेज करना है, आपको कोई ना कोई एलोकेट करा जाएगा। और क्योंकि ये सारे के सारे हमारे क्लास के ही स्टूडेंट्स हैं, तो आपको ज़्यादा नोटोरियस बच्चे नहीं मिलेंगे जो कि वैसे ही ऑनलाइन आके आपको परेशान कर रहे हैं, आपका टाइम वेस्ट कर रहे हैं। जब भी नंबर दिया जाता है किसी का भी किसी दूसरे स्टूडेंट को, क्लियरली बोल दिया जाता है कि अगर वो इंसान मना करता है कि नहीं मैंने प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ करने के लिए नंबर मांगा था, मुझे गपोड़ी इंसान दे दिया गया है जो कि गप्पे मारता रहता है, टाइम वेस्ट करता रहता है, तो हमारी साइड से मैसेज चले जाता है दोनों ही स्टूडेंट्स को, कम्युनिकेशन यहीं पे ख़त्म कर दीजिएगा, दोबारा मैसेज मत करिएगा। और क्योंकि दोनों ही स्टूडेंट की बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास होती है, नाम, नंबर, एड्रेस वगैरह वगैरह, वेरीफाइड इन्फॉर्मेशन, तो दोनों में से कोई भी अगर मना कर दिया जाता है कम्युनिकेशन मत करिएगा, एक इंसान ने मना कर दिया है तो दूसरा कम्युनिकेशन नहीं करता है। आज तक हमारे पास एक भी केस नहीं आया कि हमने मना कर दिया और उसके बाद भी दूसरा इंसान परेशान कर रहा है। वो परेशान करने वाली सिचुएशन कब आती है? तब आती है जब दोनों लोगों के बीच में जो भी कम्युनिकेशन हो रही है वो एनोनिमस है। सामने वाले इंसान को दिखता है कि ये मुझे कभी भी ट्रेस कर ही नहीं सकता, कोई भी दिक्कत मुझे हो ही नहीं सकती, परेशान करने लग जाता है। हमारे केस में कम्युनिकेशन दोनों के बीच में जो भी हो रही है वो एनोनिमस नहीं है, हमें दोनों के बारे में ही सब कुछ पता है, तो ये दिक्कत कभी नहीं आती। तो अगर आप एनरोल करना चाहते हैं स्कीम के लिए तो आप बेझिझक होकर कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली। नहीं करना चाहते एनरोल, आपको पार्टिसिपेट नहीं करना, डिस्कशन अच्छी नहीं लगती, इंट्रोवर्ट है कहीं ना कहीं से, तो छोड़िएगा, मत करिएगा पार्टिसिपेट। मैंडेटरी तो है नहीं पार्टिसिपेट करना है इसमें। आपका नंबर भी किसी को शेयर नहीं करा जाएगा, आपको भी किसी का नंबर नहीं दिया जाएगा, तो वो आपके लिए दिक्कत नहीं होने वाली।
नेक्स्ट चीज़, मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप एक लॉजिक का रजिस्टर बना के रखिए, जहाँ पे आपको करना क्या है, काफ़ी सारी चीज़ें जो भी मैं आपको पढ़ाऊँगा उनके बारे में एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ कि टैक्स एविजन कैसे करी जाती है, इस चीज़ के पीछे लॉजिक क्या है वगैरह वगैरह। और ये चीज़ें जो भी एक्स्ट्रा आपको बताई जा रही हैं ये सिलेबस का पार्ट नहीं है, बट ये आपको इसलिए बताई जा रही हैं ताकि जो भी चीज़ें आपके सिलेबस का पार्ट है वो आपको अच्छे से समझ आ पाए। Now when I am telling you all of these things, उस टाइम पे अगर आपने इनको नोट कर लिया और रख लिया नोट करके, तो कल को आप जाके असेस कर सकते हैं कि ये चीज़ें आपके दिमाग में वैसे ही स्टोर हो गई हैं, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, या फिर आप भूल गए थे। मतलब दो महीने तीन महीने बाद जब भी मैंने आपको पढ़ाया होगा उसके दो तीन महीने बाद आप चेक कर सकते हैं नोट वाले रजिस्टर को रीड करके कि जो भी लॉजिक आपको बताया गया था, टेक्निक बताई गई थी, अगर आप भूल गए हैं तो रीड करिएगा, दोबारा याद आ जाएगी। और अगर आप नहीं भूले थे, आपके दिमाग में था और आपको लगता है कि मुझे पूरी ज़िंदगी के लिए याद हो चुका है, मुझे दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, काटिएगा, फाड़ के फेंक दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ऑन दी अदर हैंड अगर मैंने आपको कोई भी लॉजिक बताया है, टैक्स एविजन की टेक्निक बताई है और आपने लिखी ही नहीं, अगर आप इसको भूल जाएंगे दोबारा याद नहीं आने वाली। एंड ट्रस्ट मी, आप बार बार एक ही क्लास को खोल के नहीं देखने वाले। मोस्टली सारे के सारे स्टूडेंट्स एक क्लास को एक ही बार देखते हैं, तो अगर आप वो चीज़ भूल गए, कहीं पे आपने लिखी ही नहीं है, तो पूरी ज़िंदगी के लिए भूल जाएंगे, फ़ायदा नहीं होने वाला है क्लासेस लेने का। So what I want is, जो भी चीज़ें आपको बताई जा रही हैं क्लास के अंदर, एक्स्ट्रा चीज़ें बताई जा रही हैं, कहीं ना कहीं पे लिख लीजिए। और लिखने के बाद कल को अगर आपको लगता है कि मेरे लिए रिक्वायर्ड नहीं है, अब रिक्वायर्ड नहीं है, फाड़ दीजिएगा, क्या दिक्कत है, बट लिखिएगा कहीं ना कहीं, ताकि अगर भूल जाते हैं तो ये सारी चीज़ें रिकैपिचुलेट करने में आपको कहीं ना कहीं हेल्प हो जाए। That is what the idea is. तो ये रजिस्टर हमेशा मेंटेन करके रखिएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। ठीक है जी। नेक्स्ट आपको रिवाइज करना होगा डेली बेसिस पे यूजिंग द वन फोर्थ रूल। अब ये रूल क्या होता है, इनकम टैक्स के टाइम पे मैंने आपको बताया था जब वो वाला बैच चालू करा गया था, अगर आपने अकेला जीएसटी का बैच लिया है, इनकम टैक्स नहीं लिया है, तो एक बार इनकम टैक्स के लेक्चर वन को, जो कि यूट्यूब पे अपलोडेड है, वहाँ पे जाके एक बार देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा वन फोर्थ रूल क्या होता है। अब ये जो रूल है जितने बच्चे फॉलो कर रहे हैं सबको बेनिफिट करता है। There is not even a single student जो कि कहे मैंने फॉलो करा मुझे फ़ायदा नहीं हुआ। ये जो रूल है ये यूटिलाइज करके आप क्लास के दौरान चार बार रिवाइज कर जाएंगे सारे के सारे टॉपिक्स को। And this is a very important thing जो कि आपको करनी ही चाहिए। मैं आपको स्टार्टिंग में भी बता रहा था, अगर आपने बैच खत्म होने की वेट करी कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप सुन रहे हैं, अगली क्लास की तरफ पहुँच जाते हैं, रिवाइज कुछ भी नहीं करते, और पूरा का पूरा बैच खत्म होने के बाद आप सोच रहे हैं कि तब रिवाइज करना चालू करूँगा, बैच खत्म होने तक जो भी आपको स्टार्टिंग में पढ़ाया गया था आधी से ज़्यादा चीज़ें आप भूल चुके होंगे। एंड उस टाइम पे ना ही वो चीज़ें याद आएंगी, दोबारा क्लास आप देखने नहीं वाले, तो बैच में जितनी चीज़ें आपको बताई जा रही हैं रिटेन ही उसमें से थर्टी फोर्टी परसेंट कर पाएंगे। ऐसे थोड़ी पढ़ाई करनी है। अगर कुछ भी आपको बताया जा रहा है दिमाग में बैठना तो चाहिए, और वो बैठेगा कैसे? रिविजन के साथ बैठेगा। तब बैठेगा जब आप डेली बेसिस पे जो भी पढ़ाया जा रहा है दो बार तीन बार रिवाइज कर रहे हैं। तो प्लीज़ अच्छे से डेडिकेटेडली ये वाले रूल को फॉलो कर लीजिएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा सारी चीज़ें क्लास के साथ लर्न करने में, रिवाइज करने में, सारी चीज़ें करने में। तो लर्निंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्लास के साथ साथ इंपॉर्टेंट है। बैच खत्म होने की वेट मत करिएगा।
ठीक है जी, नेक्स्ट वाले पॉइंट के अंदर मैंने एम्फेसाइज कर रखा है that you should have a habit of asking questions daily and without any hesitation. काफ़ी बार स्टूडेंट्स के दिमाग में क्या बैठ जाता है, इनफैक्ट टीचर्स ही बिठा देते हैं कि ये डाउट बेकार है, ये पूछने की ज़रूरत नहीं थी, खुद भी तो चेक करा करो। मैंने भी काफ़ी सारी ऐसी स्टेटमेंट्स अपने टीचर से सुनी है और ये चीज़ें सुनने के बाद लगता है कि यार पता नहीं ये डाउट पूछूँ नहीं पूछूँ, मना तो नहीं कर देंगे टीचर, सुना तो नहीं देंगे। मैं आपको आज की आज ये एश्योरेंस देता हूँ, चाहे छोटे से छोटा डाउट पूछिएगा, बड़े से बड़ा डाउट पूछिएगा, जो आपको लगता है लॉजिकल है चीज़ पूछनी वो पूछिएगा, जो आपको लगता है इलॉजिकल है वो पूछिएगा, जो पूछना है पूछिएगा। मैं आपको कभी भी किसी भी ऐसी रिक्वेस्ट को, कोई भी ऐसे डाउट को टर्न डाउन नहीं करूँगा कि आपको ये नहीं पूछना चाहिए था, वो नहीं पूछना चाहिए था, खुद रिसर्च करो, ये बेकार डाउट है, ऐसे थोड़ी क्वेश्चन होते हैं। कभी भी आपको मेरे मुंह से ऐसी चीज़ें सुनने को नहीं मिलेंगी। आपका छोटे से छोटा डाउट वो भी मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, सॉल्व होना चाहिए। बड़े से बड़ा डाउट वो भी मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। कोई चीज़ अगर आप सिलेबस के बाहर की भी पूछ रहे होंगे, मैं आपको बता दूंगा कि ये चीज़ आपके लिए रेलेवेंट नहीं है, लेकिन आप पूछिएगा। जितने भी डाउट्स आते हैं पूछिएगा, क्योंकि पूछे बिना सॉल्व नहीं हो सकते। एंड अगर आप चाहेंगे कि क्लास के दौरान सारी चीज़ें वैसे ही क्लास के अंदर सॉल्व हो जाएँ, वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, बिकॉज हज़ारों बच्चे हैं और हज़ारों में किसी का डाउट किसी चीज़ पे आएगा, किसी का किसी चीज़ पे आएगा। आप जब तक पूछेंगे ही नहीं मुझे पता नहीं चलेगा, और जब तक मुझसे पूछेंगे नहीं उसका सोल्यूशन आपको नहीं मिलने वाला। आप बेझिझक होकर पूछिएगा, आपको हर डाउट का सोल्यूशन मिलने ही वाला है, इतनी गारंटी मैं दे सकता हूँ और वो मैं आपको दे रहा हूँ। आपको जो भी डाउट आते हैं पूछिएगा, क्लास के साथ साथ रिवाइज करके अच्छे डाउट्स आने वाले हैं और मैं सारे के सारे सॉल्व करके सब खत्म कर दूंगा। अगर हम दोनों मिलके किसी भी चीज़ को समझना चाहेंगे, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो कि नहीं समझ सकते। मैं आपको समझाऊंगा, क्लासेस के अंदर पढ़ाऊंगा, कोशिश तो मेरी यही रहेगी कोई भी डाउट आए ही नहीं, लेकिन स्टिल अगर निकल के आ जाता है तो यहाँ पे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होने वाली है कि पूछिए, बस इतना सा काम कर लीजिए। अगर पूछेंगे तो मेरी गारंटी है कि मैं आपको किसी न किसी तरीके से उसका रेजोल्यूशन देने ही वाला हूँ, चीज़ आपको समझाने ही वाला हूँ, वो चीज़ आपकी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है जी। The next point is don't leave the subject after the classes. जैसे ही क्लासेस खत्म हो जाती हैं उसके बाद सब्जेक्ट को छोड़ मत दीजिएगा। मान लीजिए स्टार्टिंग में ही आपने टैक्सेशन की क्लासेस ली हैं और आठ नौ महीने बाद आपका एग्जाम होने वाला है इंटर लेवल का, तो ये आठ नौ महीने के लिए मान के चलिए टैक्सेशन की बहुत ही बड़ी अंडरस्टैंडिंग आपकी बन जाती है। तो ये कॉन्फिडेंस आने के बाद इस सब्जेक्ट को छः सात महीने के लिए छोड़ मत दीजिएगा कि अभी बाकी सब्जेक्ट करता हूँ उसके बाद टैक्सेशन को उठाऊंगा, उसमें तो बहुत बड़ी अंडरस्टैंडिंग मेरी बन गई थी। अगर आप छः आठ महीने के लिए सब्जेक्ट को उठाएंगे ही नहीं, भूल जाएंगे, लिख के दे रहा हूँ भूल जाएंगे। On the other hand just to be able to make sure that आपने जो भी छः आठ महीने पहले पढ़ा था वो आप भूले नहीं, अच्छे से आपके दिमाग में रहे एग्जाम तक, उसके लिए क्या करना होगा, हर एक डेढ़ महीने के अंदर रिविजनरी वीडियो जो भी आपको दी जाती है पूरे सब्जेक्ट की वो देख लीजिएगा, काफ़ी है और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। किताब बेशक मत उठाइए, लेकिन एक डेढ़ महीने से ज़्यादा का गैप मत आने दीजिएगा। हर एक डेढ़ महीने के अंदर रिविजनरी वीडियो अगर आप वो भी देख लेते हैं एक दिन लगा के, तो उस केस में क्या होने वाला है, पूरा का पूरा सब्जेक्ट बार बार आपके दिमाग में रिफ्रेश होता जाएगा और आठ महीने आपको छोड़ना नहीं पड़ेगा सब्जेक्ट को all together. As a result of which exam तक भी दिमाग में रहने वाला है, एक एक पॉइंट आपके दिमाग में रहने वाला है जो कि क्लास के अंदर मैंने आपको पढ़ाया था। And this is what you should ideally do to be able to retain any subject for a longer period of duration. तो वो ज़्यादा पीरियड के लिए आप रिटेन कर पाएंगे इस तरीके से, वो चीज़ भी करिएगा।
नेक्स्ट चीज़, keep on checking the email जो भी हमारी आती है हमारे न्यूज़ लेटर की फॉर एनी अमेंडमेंट्स जो भी टाइम टू टाइम आती है, या फिर कोई भी क्विजेज, कोई भी अनाउंसमेंट जो भी होती है हमारे न्यूज़ लेटर पे आपको मिल जाएगी, या फिर हमारे Telegram Channel पे वहाँ पे मिल जाएगी। तो न्यूज़ लेटर तो ऑटोमेटिकली आपके पास आने वाला है, कहीं पे भी रजिस्टर करवाने की जरूरत नहीं है उसके लिए। आपने ऑर्डर प्लेस करा होगा, ईमेल आईडी हमारे पास आपका आ चुका है, उस पर जो भी इंपॉर्टेंट मेल्स हैं सारी की सारी टाइम टू टाइम आते रहेंगी। लेकिन Telegram Channel वो आप मैनुअली खुद से ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे भी आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। स्पैमिंग कोई नहीं होती, फालतू के मैसेजेस नहीं आते, कोई भी प्रमोशनल मैसेज एक भी नहीं आने वाला आपके पास, मेरी साइड से गारंटी है। मैसेज आता है तो काम का ही आने वाला है, इधर उधर के बेढंगे मैसेजेस नहीं आने वाले। And the final point is, ये सारी की सारी चीज़ें जो भी आपको बताई गई हैं, जो मैं आपके लिए करने वाला हूँ, जो आपको करनी होंगी खुद के लिए, वो सारी चीज़ें मिला के एग्जाम्स को एस करिएगा, बढ़िया से बढ़िया मार्क्स लेके आइएगा, अच्छी से अच्छी रैंक लेके आइएगा। And more importantly taxation subject को इतने अच्छे से समझ जाइएगा कि आपका इंटरेस्ट बन जाए वाले सब्जेक्ट में, और एक बार इंटरेस्ट बन जाता है तो सीए बनने के बाद यही वाले काम को करने भी लग जाइएगा। That is what I aspire to do. The only thing which I wish to achieve from this particular batch is कि मैं आपका भी यही वाले सब्जेक्ट के अंदर उतना ही इंटरेस्ट बना दूँ जितना मेरा है ये सब्जेक्ट की तरफ, उतना ही आपको भी इंटरेस्ट आ जाए। एंड आप पढ़ने के टाइम पे ये नहीं सोचें कि मुझे एग्जाम पास करने के लिए पढ़ना है, आप पढ़ने के टाइम पे ये सोचें कि यार मुझे जानना है अगले टॉपिक के अंदर क्या होने वाला है, क्या बताया जाएगा, मेरा मन कर रहा है जानने का, कल को क्या हो सकता है, डिपार्टमेंट क्या कर सकता है, एविजन ऐसा करी जा सकती है क्या, क्या इसमें कोई ना कोई दिक्कत निकल के आती है, क्या प्रोविजन में ये कोई ना कोई लूप होल है। ये सारी चीज़ें आपको एक्साइट करनी चाहिए। ये नहीं कि मुझे पढ़ने के लिए पढ़ना है, मार्क्स आ जाएंगे, पास हो जाऊँगा, सीए बन जाऊँगा, वो सारी चीज़ें हो जाएंगी। All of these things are consequential, अपने आप धीरे धीरे करके होने लग जाएंगी। बट इच्छा जैसे आपके अंदर जाग गई ना चीज़ें पढ़ने की, अकाउंटिंग आपको जाननी है, टैक्सेशन आपको जाननी है, सारी चीज़ें आपको समझनी है, उस दिन से आपका ये प्रोसेस चालू हो जाएगा एक बढ़िया सीए बनने का। And that is what I wish to achieve in this particular batch, कि मैं आपके लिए वो ट्रिगर पॉइंट बनूँ जो कि आपको एक्साइट करे सारी चीज़ें पढ़ने के लिए। बस इतनी सी कोशिश मेरी रहेगी। तो चलिए, जो भी चीज़ें मुझे आपको बतानी थी, बेसिक चीज़ें ये बैच को चालू करने से पहले, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अब बैच को हम चालू कर सकते हैं, तो सारी चीज़ें जो भी मुझे आपको पढ़ाने वाली बतानी है वो हम चालू कर सकते हैं। चलिए जी, पढ़ना चालू करते हैं। हमारे जितने भी चैप्टर्स आने वाले हैं वो सारे के सारे आईसीए के चैप्टर से आइडेंटिकल होने वाले हैं। हमारा चैप्टर वन, आईसीए का चैप्टर वन दोनों साथ में चलने वाले हैं। लेकिन चीज़ें जो भी यहाँ पे आपको लेट डाउन मिलेगी मेरे मटेरियल के अंदर, वो थोड़ी डिफरेंट स्ट्रक्चर में होने वाली है। कंटेंट एग्जैक्ट सेम होगा लेकिन स्ट्रक्चर डिफरेंट होने वाला है, और जो स्ट्रक्चर आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझने में भी एंड लर्न करने में भी। कैसे हेल्प करेगा, धीरे धीरे करके मैं आपको गाइड करता रहूँगा, आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। और मैं आपको दिखाऊंगा भी आईसीए का स्टडी मैट खोल के, आप दोनों को रीड करके देखिएगा, आप अप्रिशिएट कर पाएंगे कि यहाँ पे थोड़ी मेहनत करी गई है जो आपको हेल्प कर सकती है। चलिए जी, पढ़ना चालू करते हैं। आइए चैप्टर नंबर वन पे, विच इज़ इंट्रोडक्शन. अब ये चैप्टर चालू करने से पहले एक बार पूरे मॉड्यूल को गो थ्रू करके देख लीजिएगा, कहीं पे भी कोई भी इशू नहीं है। कभी कभी प्रिंटिंग के इश्यूज आ जाते हैं, वैसे हमारी टीम चेक करके ही भेजती है सारे के सारे मॉड्यूल्स को, बट अगेन स्केल की वजह से कभी ना कभी दिक्कत आ जाती है। तो एक बार चेक कर लीजिएगा, कोई भी इशू है तो मैसेज करके बता दीजिएगा अपने रजिस्टर्ड नंबर से, हम इशू को रेक्टिफाई कर देंगे एंड then आप क्लासेस को देखना कंटिन्यू कर सकते हैं।
चलिए इंट्रोडक्शन ये हमें चालू करनी है। सबसे पहले आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स ये बताए जा रहे हैं जो कि आपको जीएसटी के बारे में पढ़ने से पहले पता होने चाहिए। टैक्स होता क्या है पहले तो ये बताया जा रहा है आपको, यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स वो बाद में देखेंगे, पहले ये समझिए टैक्स कोई भी टाइप का, income tax, customs duty, GST, excise duty वगैरह वगैरह, ये होते क्या है। A tax may be defined as a pecuniary burden. Pecuniary क्या होता है? मॉनेटरी बर्डन, जो भी ले डाउन करा जाता है किसके ऊपर, अपॉन इंडिविजुअल्स और प्रॉपर्टी, इनके ऊपर लगाया जाता है। जैसे कि इंडिविजुअल्स के ऊपर इनकम टैक्स लगाया जाता है, प्रॉपर्टी ओनर्स के ऊपर वेल्थ टैक्स पहले लगाया जाता था, आज के टाइम पे नहीं लगाया जा रहा, बट लगाया जा सकता है। और ये जो भी टैक्स लगाया जाता है, बर्डन दिया जाता है किसी भी इंसान को कि आपको पैसे पे करने पड़ेंगे, ये क्यों करा जाता है? This is done to support the government. And सरकार को क्यों सपोर्ट करने की ज़रूरत है? मैंने आपको मल्टीपल खर्चे इनकम टैक्स में भी बताए थे, जैसे कि डिफेंस का खर्चा, हेल्थ केयर में आपको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करनी है, फ्री हॉस्पिटल्स प्रोवाइड करने हैं, कोई भी और काम करने हैं जैसे कि सड़कें बनानी है, बिजली प्रोवाइड करनी है, पानी प्रोवाइड करना है। ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हर इंसान को मिलनी ही चाहिए, फंडामेंटल राइट्स हैं आपके। अब ये चीज़ आपको प्रोवाइड कर पाने के लिए पैसे की रिक्वायरमेंट होने वाली है ना, पुलिस की सर्विसेज देनी है, आर्मी की सर्विसेज देनी है, ये सारी चीज़ें आपसे चार्ज नहीं करी जाती। तो ये सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए सरकार के पास पैसे होने चाहिए, और वो पैसे आएंगे कहाँ से? आपसे ही आने वाले हैं। And taxes are one of the means जहाँ से पैसे को रेज करा जाता है। सरकार की पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स भी होती हैं जो कि अगर प्रॉफिटेबल हो जाए तो वहाँ से भी पैसा कमा सकती हैं, बट मोस्टली आप देखेंगे प्रॉफिटेबल होती नहीं, क्योंकि उनका नॉन प्रॉफिट मोटिव होता है मोस्ट केसेस में। तो सरकार वैसे भी काफ़ी केसेस में पैसा रेज करती है अलग अलग कामों से, बट टैक्सेस वो मेजर सोर्स होते हैं रेवेन्यू का for the governments across the world. यहाँ पे आपको बताया जा रहा है ये जो पेमेंट आपसे ली जा रही है ये कैसे ली जाती है? This is exacted by legislative authority, यानी कि आपसे खींची जाती है, ली जाती है। कैसे ली जाती है? लेजिस्लेटिव अथॉरिटी, इसके तहत ली जाती है, यानी कि लॉ बना के ली जाती है। लॉ सरकार को पावर देता है कि ये टैक्सेस जो भी वो लेना चाहती है वो ले पाती है। अगर लॉ पावर नहीं देता सरकार कोई भी चीज़ नहीं कर पाती। A tax is not a voluntary payment और अ डोनेशन। ये वॉलंटरी नहीं है कि देना चाहते हैं तो दे दीजिएगा, नहीं देना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको बोला जा रहा है इतना टैक्स आपका बनता है, आपको देना ही पड़ेगा, नहीं देंगे सरकार छीन लेगी, आपकी एसेट्स को बेच के निकाल लेगी पैसे को, आप मना नहीं कर सकते, वॉलंटरी नहीं है। But it is an enforced contribution जो कि एग्जैक्ट करा जाता है pursuant to legislative authority. Exact क्या होता है? लिया जाता है। परसुएंट टू यानी कि किस चीज़ को यूज़ करके, लेजिस्लेटिव अथॉरिटी यानी कि लॉ जो भी अथॉरिटी देता है सरकार को, इस चीज़ को यूज़ करके लिया जाता है। ठीक है, आगे देखिए शॉर्ट में आपको बताया गया, in simple words tax is nothing but the money that the people have to pay. Pay करना ही पड़ता है सरकार को, जो कि यूज़ करा जाता है किसके लिए? Which is used to provide public services. अब आइडियली तो इसके लिए यूज़ करा जाना चाहिए। बीच में करप्शन और ये सारी चीज़ें जो निकल के आती हैं वो किताबों में आपको देखने को नहीं मिलेंगी, वो भी एक प्रैक्टिकल रियलिटी है, सैड रियलिटी, बट आइडियली जो होना चाहिए वो चीज़ आपको पढ़ाई जाती है।
चलिए जी, पॉइंट नंबर टू के अंदर आपको दिखाया जा रहा है डायरेक्ट टैक्सेस, इनडायरेक्ट टैक्सेस, दोनों में डिफरेंस क्या है। ये एग्जैक्ट टेबल ना आपको मेरे इनकम टैक्स मटेरियल के अंदर भी चैप्टर नंबर वन के अंदर देखी थी, लेकिन वहाँ पे हमने डिस्कस नहीं करी थी। क्यों नहीं करी थी? बिकॉज वहाँ पे आपको पता ही नहीं था इनकम टैक्स होता क्या है। Now that we have completed income tax, अब आपको आइडिया लग गया है अच्छा खासा इनकम टैक्स क्या होता है। And now you will be able to appreciate कि यहाँ पे बोला क्या जा रहा है, लॉ मेकर्स ने क्या चीज़ बताई है। दो टाइप के टैक्सेस होते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, दोनों में डिफरेंस क्या होता है अब मैं आपको बहुत आसानी से समझा सकता हूँ। तो समझिए, सबसे पहली चीज़ आपको बताई जा रही है डायरेक्ट टैक्सेस। अगर किसी भी टैक्स को बोला जाना चाहिए कि ये डायरेक्ट टैक्स है, कब बोला जाएगा? तब बोला जाएगा जब वो लेवी करा जाता है ऑन द इनकम और वेल्थ ऑफ अ पर्सन। इतनी इनकम है इसका इतना परसेंट टैक्स के नाम पे देना पड़ेगा, इनकम टैक्स। इतनी वेल्थ है इसका इतना परसेंट आपको टैक्स के नाम पे देना पड़ेगा, वेल्थ टैक्स। सारे के सारे क्या हैं? डायरेक्ट टैक्सेस हैं। और इनको डायरेक्ट क्यों बोला जाता है ये भी साथ साथ समझिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं that the person who is bearing the cost of such taxes, यानी कि जिसको ये बेयर करना पड़ता है, जिसका ये खर्चा बनता है, and the person paying the taxes to the government, दोनों एक ही इंसान होते हैं। यानी कि मुझे बोला जाता है आपकी इनकम पे लेटर से बारह लाख रुपए का आपको टैक्स देना पड़ेगा, मैं ही सरकार को देता हूँ, बेयर भी मैं ही करता हूँ। ये नहीं कि मैंने पे कर दिया किसी इंसान से लेके पे कराया, नहीं, मुझे ही देना पड़ेगा, अपने पैसे में से ही देना पड़ेगा। बट अगर आप बात करते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस की, तो ये किस पे लगाए जाते हैं? किसी भी इंसान की इनकम पे, वेल्थ पे, उस पे लगाए जाते हैं? नहीं, ये लगाए जाते हैं on the price of goods और सर्विसेज। जो भी चीज़ें आप मार्केट में अवेल करने जाएंगे, जब भी इनके पैसे को देंगे, इनके पैसे देने के साथ साथ आप कुछ ना कुछ जीएसटी के नाम पे सरकार को दे रहे होंगे, या फिर कोई भी और इनडायरेक्ट टैक्स के नाम पे सरकार को कुछ ना कुछ दे रहे होंगे। तो ये लगाए जाते हैं गुड्स या सर्विसेज इनके प्राइस पे। और इनको इनडायरेक्ट क्यों बोला जाता है? बिकॉज यहाँ पे the person who is bearing the cost of such taxes and जो भी एक्चुअली सरकार को ये वाला टैक्स पे करता है, दोनों ही डिफरेंट लोग होते हैं। प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ। मान के चलिए मार्केट में जाके आपने दस रुपये की चॉकलेट खरीदी है। अब आपको क्या लग रहा है? आपको लग रहा है कैडबरी ने दस रुपये आपके ले लिए और अपनी जेब में डाल लिए, इतनी की चॉकलेट आज के टाइम पे है। बट पीछे की कहानी क्या है? ये दस रुपये में से कुछ ना कुछ कैडबरी क्या करने वाली है, सरकार को देने वाली है। आप दस रुपये देंगे दुकानदार को, दुकानदार क्या करेगा, ये दस रुपये में से लेटर से डेढ़ रुपये सरकार को देगा जीएसटी के नाम पे और साढ़े आठ रुपये अपनी जेब में डालने वाला है। जिस साढ़े आठ के अंदर कैडबरी की कॉस्ट, उसका प्रॉफिट, सब कुछ कवर हो जाता है, वही सेलिंग प्राइस का पार्ट बनता है। तो ये डेढ़ रुपये जीएसटी के किसके पास जाते हैं? सरकार के पास। भेजता कौन है, पेमेंट कौन करता है सरकार को? वो सेलर करता है, शॉपकीपर करता है। और आप क्या कर रहे हैं? आप एक्चुअली ये खर्चा को बेयर कर रहे हैं। ये डेढ़ रुपये जो भी सरकार को दिए गए हैं जीएसटी के नाम पे, दुकानदार ने दिए हैं, क्या खर्चा उसको बेयर करना पड़ा? नहीं, बेयर खर्चा आपने करा है क्योंकि पूरे के पूरे दस रुपये आपकी जेब से निकले हैं। बट ये जो डेढ़ रुपये जीएसटी के नाम पे आपसे लिए गए हैं, ये सरकार ने सीधा आपसे नहीं लिए, आपसे इनडायरेक्ट तरीके से लिए हैं। सरकार ने बोला कि आप शॉपकीपर को दीजिएगा, शॉपकीपर को बोला कि वो सरकार को देने वाला है, which is why in taxes को बोला जाता है इनडायरेक्ट टैक्सेस, क्योंकि ये भी कंज्यूमर से लिए जाते हैं लेकिन डायरेक्ट तरीके से सीधा उस इंसान से डिमांड नहीं करे जाते। ऑन द कॉन्ट्ररी अगर आप इनकी बात करेंगे, ये सीधा उस इंसान से डिमांड करे जाते हैं जिसकी इनकम होती है, जिसकी वेल्थ होती है, जिस पे वाले टैक्सेस लगाए जा रहे होते हैं।
ठीक है जी, आगे देखिए और भी कुछ डिफरेंसेस निकल के आते हैं इन दोनों कैटेगरीज के अंदर। नेक्स्ट हमारा डिफरेंस है इनके अगर आप बर्डन की बात करेंगे, ये वाले टैक्स के बर्डन की, ये शिफ्ट नहीं करा जा सकता किसी और इंसान पे। आप ये नहीं कर सकते कि आपसे बोला जा रहा है बारह लाख रुपए आप दीजिएगा इनकम टैक्स के नाम पे और मैं कहूँ कि मैं किसी और से लेके दे दूंगा। नहीं, मुझ पे ही टैक्स लगाया जा रहा है, मुझे ही पे करना पड़ेगा। बट अगर आप बात करते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस की, तो इनका बर्डन शिफ्ट करा जा सकता है। जैसे कि एग्जाम्पल के अंदर मैंने आपको दिखाया था, ये डेढ़ रुपये पे किसने करे हैं, दुकानदार ने पे करे हैं। लेकिन क्या इसका बर्डन दुकानदार के ऊपर आता है? क्या उसके लिए खर्चा बनने वाला है? नहीं, उसको तो जो साढ़े आठ रुपये चाहिए थे चॉकलेट बेचने के टाइम पे उसको मिल जाएंगे। ऊपर से जो भी डेढ़ रुपये उसको देने पड़े हैं सरकार को, पूरे के पूरे मुझसे कलेक्ट करके देने वाला है, कंज्यूमर से कलेक्ट करके देने वाला है। तो यहाँ पे इसका जो बर्डन है ये वाले टाइप के टैक्सेस का, ये हमेशा ही दूसरे वाले इंसान पे शिफ्ट करा जा सकता है। एंड इवेंचुअली इनका बर्डन कौन बेयर करता है? जो भी इन गुड्स का या सर्विसेज का फाइनल कंज्यूमर होता है उसको पे करना पड़ता है अपनी जेब से, ये गुड्स को खरीदने के टाइम पे या फिर सर्विसेज को अवेल करने के टाइम पे। अब ये जो पॉइंट है ना, इसके बारे में और बहुत डिटेल में हमारी डिस्कशन होने वाली है चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर, जब इनपुट टैक्स क्रेडिट उसके बारे में थोड़ी बहुत बात होगी। अभी के लिए इतना काफ़ी है आपको ये कॉन्सेप्ट समझाने के लिए। अगला पॉइंट बहुत ही खतरनाक। देखिए यहाँ पे मैं आपको नोट्स के साथ बताऊंगा, जब भी आपको लिखा मिले ना मेरे किसी भी पॉइंट के अंदर रेफर नोट्स, तो आप भी ऐसे ही मार्किंग करिएगा और यहाँ पे रेफर नोट्स के साथ साथ पेज नंबर वो भी लिख दीजिएगा अपने लॉजिक वाले रजिस्टर का, जहाँ पे आप नोटिंग करने वाले हैं। तो लॉजिक रजिस्टर में लेटर से पेज नंबर वन पे आप वो नोटिंग करेंगे जो कि मैं आपको करवाने वाला हूँ। तो यहाँ पे लिखिएगा रेफर नोट्स पेज नंबर वन, और वहाँ पे पेज नंबर वन के अंदर आपको क्या लिखना होगा, टॉप पे लिख दीजिएगा रेफर पेज नंबर 1.1, यानी कि हमारी बुक का पेज, ताकि दोनों में से कोई भी चीज़ जब भी आप खोलें तो आपको पता हो वो नोट कौन से पेज को पर्टेन करता है, और यहाँ पे देख के आपको पता चल जाए इसके बारे में नोट आपने कहाँ पे बना रखा है। क्रॉस रेफरेंसिंग अच्छे से करके रखनी है आपको। ठीक है जी, यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, डायरेक्ट टैक्सेस जो होते हैं ये प्रोग्रेसिव होते हैं इन नेचर, यानी कि हायर रेट लगाया जाता है उन लोगों पे जिनकी हायर कैपेसिटी होती है टू पे। बट अगर आप इनडायरेक्ट टैक्सेस की बात करेंगे, ये होते हैं रिग्रेसिव इन नेचर, यानी कि सेम रेट लगाया जाता है हर इंसान पे, चाहे उनकी कैपेसिटी हो पे करने की चाहे नहीं हो, आपकी इनकम कुछ भी क्यों ना हो, आपके ऊपर same rate of indirect taxes लगाए जाते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको इतना बता के छोड़ सकता हूँ, लेकिन मुझे मज़ा नहीं आने वाला, तो मैं आपको बहुत डिटेल में ये चीज़ बताने वाला हूँ, बिकॉज इसकी इंप्लीकेशंस बहुत ज़्यादा हैं और ये बहुत लंबी चौड़ी डिबेट है जो कि वर्ल्ड वाइड होते रहती है कि कौन से टाइप के टैक्सेस ज़्यादा बढ़ाएँ, ये वाले बढ़ाएँ, ये वाले बढ़ाएँ, दोनों ही हटा दें, दोनों ही लगा दें, क्या करें क्या नहीं करें। अब इंडिया ने आज के टाइम पे दोनों लगा रखे हैं, बट ये होता क्या है प्रोग्रेसिव रिग्रेसिव, इसका सोसाइटी पे इम्पैक्ट कैसे पड़ता है आपको पता होना चाहिए। पाँच मिनट हमें कम से कम इस पे लगाने ही चाहिए। तो देखिएगा नोट्स के अंदर कुछ ना कुछ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। The debate is progressive versus regressive, कौन से टैक्सेस ज़्यादा बेटर होते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे आपको दो लोग दिखा रखे हैं, मिस्टर ए मिस्टर बी।
दोनों की ही इनकम कितने की है, दोनों कितना कमा रहे हैं एंड नीड्स पे कितना स्पेंड करते हैं, यानी कि जो भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, खाना पीना कपड़े वगैरह वगैरह, छोटी मोटी जो बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं उनके लिए कितना खर्चा इनको रिस्पेक्टिवली करना पड़ता है वो मैंने आपको बताया है ये वाले कॉलम के अंदर। एंड वांट्स के लिए यानी कि आपके डिज़ायर्स के लिए, घूमना फिरना है, बड़ी गाड़ी चाहिए वगैरह वगैरह, जिनकी रिक्वायरमेंट नहीं है लेकिन अगर आपके पास पैसे होंगे आप करेंगे, उसके लिए कितना पैसा ये लोग खर्चते हैं, उसके लिए कितना पैसा इनके पास बच जाता है, ये वाला खर्चा करने के बाद वो चीज़ मैंने आपको यहाँ पे बता रखी है। अब हल्का सा एनालाइज करके देखिए इन दोनों लोगों की ज़िंदगियों को। मिस्टर ए बड़े टाइकून है, बिजनेस टाइकून है, 2000 करोड़ रुपए हर साल कमा जाते हैं, ठीक है जी। इनकी नीड्स पे आपको दिख रहा है ये 20 करोड़ रुपीज़ इतने ज़्यादा पैसे खर्च देते हैं। क्यों भाई, ऐसे की नीड्स है? इन भाई साहब की नीड्स 18,000 में कंप्लीट हो जाती हैं, आपको 20 करोड़ रुपए खर्चने पड़ रहे हैं। जब इतने लेवल का आप पैसा कमाएंगे तो खाना पीना रहना कपड़े वगैरह वगैरह वो कॉरस्पॉन्डिंगली इंक्रीज होंगे, लाइफस्टाइल आपका चेंज होने वाला है, तो आपको ज़्यादा पैसे खर्चने होंगे, वो ठीक है, अंडरस्टैंडेबल है, लेकिन 20 करोड़ रुपए से ज़्यादा क्या ही खर्चेंगे। तो मोटे मोटे तौर पे समझ आ जाता है कि नीड्स के लिए, वांट्स की बात नहीं हो रही। वांट्स में तो तुम्हें जेट भी चाहिए होगा, तुम्हें एक 50 फ्लोर की बिल्डिंग भी चाहिए होगी जहाँ पे तुम रहोगे 2 फ्लोर के अंदर, बाकी 48 फ्लोर्स के अंदर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा तुम्हें खुद को नहीं पता होगा। तो ये सारी चीज़ें तुम्हें चाहिए होंगी, लेकिन वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे कवर होने वाली हैं वांट्स के अंदर। तो नीड्स के लिए इनको 20 करोड़ रुपीज़ यानी कि अपनी इनकम का 1% वो ही खर्चना पड़ता है। उसके बाद 1980 करोड़ रुपीज़ वो बच जाते हैं, जिसको वो अगर उड़ाना चाहे उड़ा सकते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहे वो कर सकते हैं, जो करना चाहे कर सकते हैं। ये रिक्वायर्ड नहीं है एज सच, यानी कि आपकी जो भी नीड्स हैं उसके लिए आपको ये वाले पैसे की रिक्वायरमेंट नहीं है, वो तो यहीं पर पूरे हो गई थी। तो आपको क्या दिख रहा है एनालिसिस के अंदर, सिर्फ 1% यहाँ पे खर्चने की रिक्वायरमेंट आती है, बाकी जितना भी पैसा है पूरा का पूरा बचा के साइड में रख सकते हैं। इतना ज़्यादा पैसा आप कमा रहे हैं पूरे साल में। बात करिए दूसरे इंसान की, मिस्टर बी की, पूरे साल में मिला के 20,000 रुपीज़ कमाए हैं। शायद पढ़ के आपको लग रहा होगा नहीं ये क्या फिगर होती है, इतना कम थोड़ी कोई कमाता है। थोड़ा रियलिटी से आपको रूबरू होना पड़ेगा और जानना पड़ेगा कौन से देश में हम रह रहे हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे ऐसे घर हैं जिनको ये दिक्कतें होती हैं, प्रैक्टिकली होती हैं। तो एक भाई साहब लेटेस्ट से 20,000 रुपीज़ पूरे के पूरे साल में मिला के कमा रहे हैं और इनके एनालिसिस के अंदर मैंने आपको बताया है नीड्स पे 18,000 रुपये स्पेंड करते हैं। आपको लग रहा होगा 2,000 रुपये बच जाते हैं वांट्स के लिए, ये कोई वांट्स नहीं है। ये बेचारा इंसान, बेटा कभी भी साइकिल डिमांड करता है बर्थडे पे, बेटी कुछ खाने पीने के लिए कोई छोटी मोटी चीज़ें कभी डिमांड कर लेती है, उसके लिए किसी ना किसी तरीके से पैसे बचा लेता है और यहाँ से वो खर्चे कर देता है, क्योंकि अगेन फैमिली है, फैमिली के लिए कुछ ना कुछ आप करेंगे। बट अगर आप रियलिटी की बात करेंगे तो 18,000 रुपये से इनका गुजारा नहीं हो सकता। बट क्या करा जाए, इनकम नहीं है तो स्क्वीज इन करता ही है इंसान। तो मैंने आपको बताया ये 20,000 रुपीज़ में से जो भी पूरे साल में कमाते हैं 18,000 रुपये ये नीड्स की तरफ खर्चते हैं, खाना पीना एजुकेशन वगैरह वगैरह बच्चों की वो सारी चीज़। एंड उसके बाद 2,000 रुपये जो भी बच जाते हैं वो क्या करते हैं, वो इधर उधर जो भी रिक्वायरमेंट्स निकल के आती हैं बच्चों की, फैमिली की वगैरह वगैरह, दिवाली पे कुछ ना कुछ छोटी मोटी डेकोरेशन लेके आनी है, उन जगहों पे यूटिलाइज करते हैं।
अब यहाँ पे सोच के देखिए, इनकम टैक्स इसकी बात करते हैं जो कि एक टाइप का डायरेक्ट टैक्स है, और जीएसटी की बात करते हैं जो कि एक टाइप का इनडायरेक्ट टैक्स है। सारे टैक्सेस पे सेम चीज़ लगने वाली है, क्योंकि as a concept income tax जो भी बताएगा सारे डायरेक्ट टैक्सेस के लिए वो चीज़ ट्रू होने वाली है, एंड जीएसटी जो भी आपको बताएगा वो सारे के सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस के लिए एज अ नेचर ट्रू होने वाली है। तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, अगर इनकम टैक्स लगता है दोनों पे ही तो वो किस पे लगता है? इनकम पे लगता है, जितना भी आपने कमाया होता है उस पर लगता है। लेटेस्ट से सरकार यहाँ पे दोनों को ही बोलती है आपकी इनकम को टैक्स करा जाएगा थर्टी परसेंटेज के फ्लैट रेट पे। सोचिए क्या होने वाला है। इस इंसान को देने पड़ेंगे कितने पैसे? छः सौ करोड़ रुपए देने पड़ेंगे, जो कि ये कहाँ से दे सकता है? यहाँ से दे सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, इतना सारा पैसा बच रहा था। अब नाइनटीन एटी की जगह कितना बचने वाला है? थर्टीन एटी बच जाएगा। इसको दिक्कत होने वाली है, छः सौ करोड़ रुपए इतने ज़्यादा पे करने पड़ गए, लेकिन स्टिल क्या इसकी ज़िंदगी रुक रही है? नहीं, अभी भी लैविश लाइफस्टाइल होने वाला है, अभी भी तेरह सौ अस्सी करोड़ रुपए वो बच जाएंगे, और जो भी इनको नेसेसिटीज़ के अलावा कोई भी चीज़ें चाहिए थी लग्जरीज़ की तरह, वो अभी भी मिल जाएंगी, शायद थोड़ी कम मिलेंगी लेकिन मिल जाएंगी। तो ये इंसान बस थोड़ा नाराज़ होने वाला है, बट ज़िंदगी चल जाएगी। बात करिए इस इंसान की, इसको सरकार कहती है बीस हज़ार रुपये की इनकम में थर्टी परसेंट आपको इनकम टैक्स के नाम पे देना पड़ेगा, यानी कि कितने पैसे? छः हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, जिसके बाद आपके पास बचने कितने वाले हैं? बारह हज़ार रुपये। अट्ठारह हज़ार में ज़िंदगी जीनी बहुत मुश्किल हो पा रही है। सरकार कह रही है इस इंसान को आपको छः हज़ार रुपये क्या करने पड़ेंगे? टैक्सेस के नाम पे देने पड़ेंगे, और चौदह हज़ार में ज़िंदगी जिएगा। ये वाली चीज़ भी, ये वाली चीज़ भी फोर्टीन थाउजेंड में करिएगा। कितना गलत है। इस इंसान की वैसे ही लाइफ जीनी कितनी मुश्किल हो रही है, लाइफ काटनी कितनी मुश्किल हो रही है, उसको आप कह रहे हैं इनकम टैक्स के नाम पे आपको और पैसा देना पड़ेगा। गलत है ना? तो यहाँ पे इनकम टैक्सेस में, वेल्थ टैक्सेस में क्या होता है, सरकार कहती है आपकी इनकम कितनी है उस पर डिपेंड करेगा आपके ऊपर क्या टैक्स रेट लगने वाला है। इस इंसान की बात करेंगे तो आगे जाके मैं आपको दिखाऊंगा, इसके ऊपर रफली फोर्टी फाइव परसेंटेज इतने का टैक्स रेट लग जाता है। सरकार कहती है दो हज़ार करोड़ कमाए ना, तो यहाँ पे आपको दो हज़ार करोड़ में से नौ सौ करोड़ रुपए टैक्स के नाम पे देने पड़ेंगे, और दीजिएगा क्योंकि आपके पास हैं पैसे, आपको खुद को पता है आपके पास हैं, ये आपका फिर भी हो जाएगा और यहाँ पे कुछ ना कुछ हम शेयर लेने वाले हैं, आप दे पाएंगे, आपको कोई खास दिक्कत नहीं होने वाली। बट ये जो इंसान है इसको पूरे साल में एक रुपये का भी इनकम टैक्स नहीं देना पड़ेगा, वेल्थ टैक्स नहीं देना पड़ेगा। सरकार ने बता रखे है, ऐसे मैकेनिज्म बना रखे हैं। इनकम टैक्स के अंदर हमने पढ़ रखा है, स्लैब रेट पढ़ा है ना, पहले ढाई लाख की इनकम होती है कुछ नहीं देना होता, अगले ढाई लाख पे पाँच परसेंट, अगले पाँच लाख पे ट्वेंटी परसेंट, रिमेनिंग पे थर्टी परसेंट सरचार्ज लगाया जाता है। पचास लाख से ज़्यादा की इनकम है दस परसेंट का सरचार्ज, एक करोड़ से ज़्यादा की है पंद्रह परसेंट का, दो करोड़ से ज़्यादा की है ट्वेंटी फाइव परसेंट का, एंड फाइनली पाँच करोड़ से भी ज़्यादा की है तो थर्टी सेवन परसेंट का सरचार्ज। क्यों करा जा रहा है? जैसे जैसे आपकी इनकम ज़्यादा इंक्रीज़ होती रहती है, paying capacity with respect to taxes वो भी इंक्रीज़ होते जाती है और सरकार आपसे ज़्यादा टैक्सेस लेती है। ये हो पाता है इनकम टैक्सेस में, वेल्थ टैक्सेस में, और जस्टिफाइड भी है। अब बात करिए जीएसटी की। जीएसटी में देखिए दिक्कत क्या आती है। जीएसटी आपका ना ही इसको टैक्स करता है ना ही इसको कंसिडर करता है। वो तो कहता है भाई साहब आपने जो भी खर्चे करें, चाहे नीड्स पे करे हों चाहे वांट्स पे करे हों, हम तो खर्चे को देखने वाले हैं। आप मार्केट में जब भी जाएंगे कोई भी गुड को खरीदने के लिए, सर्विसेज को अवेल करने के लिए, हमने बोल रखा होगा ये वाला गुड खरीदने के टाइम पे आपको पंद्रह परसेंट जीएसटी के नाम पे देना पड़ेगा, बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, अलग अलग रेट्स हैं, वो आपको जीएसटी के नाम पे देना पड़ेगा। और अगर ये चीज़ आप कंज्यूम करना चाहते हैं पे करना ही पड़ेगा।
अब ये इंसान मार्केट में जाता है जब भी नीड्स के लिए ट्वेंटी करोड़ रुपीज़ इतना इसको खर्चा करना होता है, लेटेस्ट से अठारह परसेंट सरकार ले भी लेती है जीएसटी के नाम पे, क्या इसके लिए ज़्यादा दिक्कत होने वाली है? नहीं, ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। जब मैं नौ सौ करोड़ रुपये का इनकम टैक्स पे कर रहा हूँ तो इसका अठारह परसेंट क्या ही अमाउंट निकल के आता है, तीन चार करोड़ रुपए, वो भी दे दूंगा, इसको शायद पता भी नहीं होगा इतने पैसे दिए जा रहे हैं। बट इस इंसान की बात करिए, इसके लिए क्या होने वाला है, इसको इसका एटीन परसेंट पे करना पड़ेगा जीएसटी के नाम पे, और ये इसको पे करना पड़ेगा in spite of the fact कि इसकी इनकम बहुत कम है। इनकम टैक्सेस में बच गया था क्योंकि वहाँ पे इनकम कंसिडर करी जाती है, और क्योंकि आपकी इनकम दिख रही है बहुत कम आ रही है, सरकार ने कहा था मत दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, इससे हम लेने वाले हैं नौ सौ करोड़, आपसे लेने वाले हैं ज़ीरो। बट जीएसटी की बात करेंगे तो इसको भी देना पड़ेगा, इसको भी देना पड़ेगा, और इस इंसान को जीएसटी बहुत ज़्यादा इंपैक्ट करेगा। क्यों? क्योंकि this particular guy is already living on the edge, इसके लिए वैसे ही दिक्कतें निकल के आ रही हैं। आप कह रहे हैं टैक्सेस के नाम पे कुछ ना कुछ दीजिए, तो आइडियली क्या होना चाहिए था, इसको ना ही इनकम टैक्स डिमांड करा जाना चाहिए था सरकार के द्वारा, ना ही इसको बोला जाना चाहिए था इनडायरेक्ट टैक्सेस आपको पे करने पड़ेंगे। बट इनडायरेक्ट टैक्सेस आज के टाइम पे इनको पे करने पड़ते हैं। तो हो सकता है आप स्टूडेंट स्टेज पे ये सोच रहे हो कि आपने अभी तक कोई भी टैक्सेस नहीं पे करे क्योंकि इनकम कमानी शुरू नहीं करी है, आपकी इनकम अभी तक टैक्सेबल नहीं है। लेकिन द सैड रियलिटी इज़ आप बचपन से ही पैदा होते ही कुछ ना कुछ टैक्सेस पे कर रहे हैं। जो भी गुड्स एंड सर्विसेज आप कंज्यूम करते हैं उसमें कुछ ना कुछ जीएसटी का या फिर किसी भी इनडायरेक्ट टैक्स का पोर्शन आपने पे करा होता है सरकार को, और हर साल आप टैक्सेस पे करते हैं। तो ये चीज़ पहले रियलाइज़ कर लीजिएगा। कोई भी अगर बोलता है कि आपने इनकम नहीं कमाई है तो आप नहीं पे कर रहे हैं, ये सच्चाई नहीं है। हो सकता है आप इनकम टैक्स नहीं पे कर रहे हो, बट जीएसटी ये आप ज़रूर पे कर रहे होंगे आज के टाइम पे। अब ये देखिए इकोनॉमीज के अंदर डिस्कशन होती क्या है। पहली चीज़ होती है, अगर आप आइडियली बात करेंगे तो देखिए डायरेक्ट टैक्सेस लगने चाहिए, इनकम टैक्स लगाइए जितना लगाना है आपको, जितना पैसा चाहिए यहाँ पे लीजिए इनकम टैक्स लगा लगा के, इनडायरेक्ट टैक्सेस लगाइए मत, क्योंकि यहाँ पे आपको दिख रहा है अगर आप इनकम टैक्स बढ़ाते हैं तो उस केस में यही इंसान जो भी अमीर है, जिसके पास कैपेसिटी भी है पे करने की, वो ही पे करेगा कुछ ना कुछ टैक्सेस के नाम पे। बट जो भी गरीब इंसान है वो बच जाएगा, कंपैरेटिवली बच जाएगा। तो इनकम टैक्सेस लगाइए, बिकॉज जीएसटी में ये चीज़ कंसिडर नहीं करी जाती। मार्केट में जाके ये बिस्किट खरीदेगा तो भी मान के चलिए ये पाँच परसेंट के रेट पे जीएसटी पे करेगा, ये बिस्किट खरीदेगा तो ये भी फाइव परसेंटेज इसी रेट पे जीएसटी पे करने वाला है, दोनों के लिए सेम रेट होने वाला है। और इसको पता है जीएसटी बहुत बढ़िया लगेगा, ये कहेगा इनकम टैक्स हटाओ जीएसटी लगाओ। क्यों? क्योंकि इसकी कंजम्पशन बहुत कम है, इसकी मोस्टली सेविंग्स निकल के आती हैं, तो इसको एटीन परसेंट बस इसका देना पड़ेगा। ऑन दी अदर हैंड ये जो इंसान है इसकी इनकम कंजम्पशन दोनों ही ऑलमोस्ट बराबर है, जितना कमाता है पूरा का पूरा निकल जाता है। तो अगर आप इसको भी एटीन परसेंट के रेट पर टैक्स कर देंगे, इसके लिए उतना ही बुरा है जितना इनकम टैक्स लगना है यहाँ पे निकल के आ जाता है। तो ये कह रहा है क्या करो, इनकम टैक्स लगाओ ताकि मैं बच जाऊँ, जीएसटी मत लगाओ। ये कह रहा है जीएसटी लगाओ, इनकम टैक्स मत लगाओ ताकि मैं बच जाऊँ। इंडिया ने क्या कर रखा है, दोनों लगा रखे हैं, इनकम टैक्स भी लगा रखा है, जीएसटी भी लगा रखा है। अभी क्यों कर रखा है समझिए।
पूरे साल में मिला के इनकम टैक्सेस से अगर आप बात करेंगे तो रफली 10 लाख करोड़ रुपए इतने की रिकवरी हर साल हो जाती है भारत सरकार को। और अगर आप इनडायरेक्ट टैक्सेस जितने भी है, जीएसटी, कस्टम्स वगैरह वगैरह सब कुछ मिला के देखेंगे तो रफली 11-12 लाख करोड़ इतने की रिकवरी हो जाती है किससे? इनडायरेक्ट टैक्सेस से। सरकार दोनों को ही नहीं छोड़ना चाहती। क्यों नहीं छोड़ना चाहती है समझिए। सारी सरकारों को वर्ल्ड वाइड पता है कि ये वाले अगर आप इनकम टैक्सेस लगाएंगे, डायरेक्ट टैक्सेस लगाएंगे तो ये प्रोग्रेसिव होते हैं, यानी कि जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ते जाती है आपके ऊपर लगने वाला इफेक्टिव रेट ऑफ टैक्स वो भी इंक्रीज होता जाता है। यहाँ पे था 0% का, यहाँ तक पहुँचते पहुँचते मोटे मोटे तौर पे 45% का हो गया। और ये अच्छी चीज़ है, ये इंसान पे भी कर सकता है। और इनडायरेक्ट टैक्सेस की बात करेंगे वो रिग्रेसिव होते हैं। कैसे? वो इनकम को देखते ही नहीं। आप जो भी चीज़ कंज्यूम कर रहे हैं उस पर क्या होने वाला है, उस पर एक ही रेट का टैक्स लगाया जाएगा, चाहे अमीर इंसान खरीदे चाहे गरीब इंसान खरीदे, उसको चेक नहीं करा जाता कौन खरीदता है। तो आइडियली सारी सरकारों को पता है कि यही वाला लगाना चाहिए, इनकम टैक्स ही लगाना चाहिए, बट काफ़ी सारी सरकारें इनडायरेक्ट टैक्सेस लगाती हैं। क्यों लगाती हैं समझिए। पहले ये चीज़ लिख लीजिएगा, while direct taxes target income वो इस पर लगाए जाते हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस टारगेट करते हैं किनको, स्पेंडिंग्स को, कंजम्पशन को। अब यहाँ पे देखिए, अगर आप इनकम टैक्स इवेड करने की बात करते हैं, आपको पता है आपके ऊपर लेटर से 45% का रेट आने वाला है, आप इनकम टैक्स कम पे करना चाहते हैं सरकार को, तो आप अगर गलत काम करना चाहते हैं, अनएथिकल काम करना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, इनकम को कंसील करेंगे, छुपाने की कोशिश करेंगे। आपने पैसा कमा रखा होगा, सरकार को नहीं बताएंगे। कैसे? कैश में रिसीव करेंगे या फिर और भी 500 तरीके निकल के आते हैं, वहाँ से आप इनकम कंसील करेंगे, सरकार को कम बताएंगे। लेटर से कमाए थे 2000 करोड़, सरकार को बताते हैं 200 करोड़, पे करा जाना चाहिए था 900 करोड़ रुपए का टैक्स, लेकिन क्योंकि सरकार को पता ही नहीं चल पा रहा कि आपने इतने पैसे कमाए हैं, आप पे करने वाले हैं 90 करोड़। तो ये जो इवेजन होती है ना, यहाँ पे 810 करोड़ रुपए की इवेजन हो गई, ये बहुत ज़्यादा रैम्पेंट है इंडिया के अंदर, इंडिया के वर्ल्ड वाइड काफ़ी ज़्यादा चलती है, क्योंकि यहाँ पे इनकम टैक्स एवेड करने वाले माइंडसेट के काफ़ी सारे लोग हैं, वर्ल्ड वाइड काफ़ी सारे लोग हैं, और उसके साथ साथ इनकम टैक्स एवेजन को डिटेक्ट करना इतना आसान है भी नहीं। तो ये काफ़ी ज़्यादा हो जाती है इवेजन इस पर्टिकुलर केस में। लेकिन यहीं पे अगर आप इनडायरेक्ट टैक्सेस एवेड करने की बात करेंगे, आसान नहीं है। क्यों? उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कंज्यूम करना बंद करना पड़ेगा, खाना पीना छोड़ना पड़ेगा, कोई भी चीज़ जो भी आप कंज्यूम करते हैं मार्केट के अंदर, गुड्स की बात करिए, सर्विसेज की बात करिए, बंद करनी पड़ेंगी। क्यों? अगर आप चॉकलेट खरीदना चाहते हैं कैडबरी की, तो 10 रुपये देने ही पड़ेंगे, 8.5 रुपये आप नहीं दे पाएंगे, 10 रुपये देने ही पड़ेंगे, जिसमें 1.5 रुपये जीएसटी इनबिल्ट है, और जैसे ही आप ये पे करेंगे सरकार के पास 1.5 रुपये जीएसटी पहुँच जाएगा। तो वहाँ पे ये नहीं है कि कुछ ना कुछ तरीके से आप चीज़ें कंसील कर सकते हैं, आपको चीज़ें कंज्यूम करने के लिए पैसा देना ही पड़ेगा, जिसके अंदर इनडायरेक्ट टैक्सेस ऑटोमेटिकली कलेक्ट कर लिए जाएंगे। तो इवेजन यहाँ पे भी होती है, ऐसा नहीं यहाँ पे इवेजन नहीं होती, यहाँ पे इवेजन करने के भी अपने तरीके निकल के आते हैं जो कि गलत है। आने वाले टाइम के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे करे जाते हैं, कैसे रोके जाते हैं वगैरह वगैरह। बट यहाँ पे इवेजन करनी कंपैरेटिवली काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पे इवेजन करने के लिए आपको कंज्यूम करना ख़त्म करना पड़ेगा, रोकना पड़ेगा कि मैं कंज्यूम नहीं करता चीज़ें, और वो चीज़ आपके हाथ में नहीं है। कंज्यूम भाई साहब को करनी ही पड़ेगी और करने के टाइम पे जीएसटी पे इवेंचुअली करना पड़ेगा। बट यहाँ पे अगर आप इवेजन की बात करते हैं कंपैरेटिवली ज़्यादा आसान हो जाती है, क्योंकि इनकम बस कंसील करनी होती है।
और यही रीज़न निकल के आता है why the governments world wide they impose indirect taxes on their people. Ideally नहीं करने चाहिए, सबको पता है। अगर आप डायरेक्ट टैक्सेस करेंगे तो ये इंसान ज़्यादा टैक्स होने वाला है, बट सरकारों को पता है कि अगर अकेले इसको टैक्स करने की कोशिश करी तो ये इनकम को कंसील कर जाएगा, ये 2000 करोड़ की इनकम दिखाने ही नहीं वाला, 200 करोड़ की दिखाएगा। बट ये भाई साहब भी ये नहीं छुपा पाएंगे। कंजम्पशन जो भी कर रहे होंगे वो तो दिखानी ही पड़ेगी। और कंजम्पशन पे अगर हमने टैक्सेस लगा दिए, यानी कि consumption taxes which are indirect taxes, अगर हमने ये लगा दिए तो ये इवेड करना इसके लिए भी मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए हम क्या करना चाहते हैं, कंजम्पशन टैक्सेस यानी कि इनडायरेक्ट टैक्सेस वो आपके ऊपर लगाएंगे। अच्छा, एक और चीज़ आपके दिमाग में आ सकती है, व्हाट इफ जो दुकानदार है वही कैडबरी चॉकलेट बेचने के टाइम पे जीएसटी आपसे कलेक्ट नहीं करता है, सरकार को सेल नहीं दिखाता है, तब तो आप इनडायरेक्ट टैक्सेस बचा लेंगे। सही कह रहे हैं आप। वैसे कुछ केसेस में इवेजन हो जाती है, बट वो केसेस कम निकल के आते हैं। क्यों कम निकल के आते हैं समझिएगा, लिख भी लीजिएगा इस चीज़ को। जब भी आप जीएसटी इवेजन की बात करेंगे, इवेंचुअली बेयर किसको करना पड़ता है जीएसटी? पे सारे के सारे लोग कर रहे होते हैं पूरी चेन में, होलसेलर भी पे करेगा, रिटेलर भी पे करेगा, मैन्युफैक्चरर भी पे करेगा, लेकिन इवेंचुअली सारे के सारे मुझसे रिकवर कर लेंगे कंज्यूमर से, क्योंकि इवेंचुअली जो भी चॉकलेट मैंने खरीदी होगी दस रुपये की, उसमें डेढ़ रुपये जो जीएसटी के निकल के आ रहे थे पूरे मुझे ही बेयर करने पड़ते हैं। और अगर खर्चा मेरा बन रहा है तो यहाँ पे टैक्स एविजन करने के बारे में किसके दिमाग में ख्याल आएगा? बाकी लोगों के दिमाग में जिन्होंने बेची थी चीज़? नहीं, मेरे दिमाग में आएगा, क्योंकि मैं क्या हूँ, मैं कंज्यूमर हूँ, मुझे पूरा का पूरा खर्चा बेयर करना पड़ रहा है। मैं एवेजन करना चाहता हूँ, कर नहीं पाऊंगा, क्योंकि बाकी लोग उनको एवेजन करनी नहीं है, वो भी फंस सकते हैं। सरकार ने पेनल्टीज़ उनके ऊपर लगा रखी हैं कि तुमने अगर जीएसटी चार्ज नहीं करा तुम्हें ऐसे ऐसे पनिश करा जाएगा। और वो पनिशमेंट क्यों लेगा? मेरा फ़ायदा करवाने के लिए। मेरा फ़ायदा करवाने के लिए मैं ही टेढ़ी मेढ़ी चीज़ें करने के बारे में सोच सकता हूँ, वो इंसान मुश्किल ही सोचने वाला है। तो यहाँ पे इवेजन इसलिए भी मुश्किल हो जाती है कि दुकानदार कहेगा चॉकलेट तो मैं दस रुपये में बेचूंगा, खरीदनी है तो खरीदो, नहीं खरीदनी है तो दूसरी दुकान पे जाओ। और दूसरी दुकान पे जाऊँगा वहाँ पे भी सेम चीज़ मुझे सुनने को मिल रही है। तो इवेंचुअली थक हार के मुझे चॉकलेट खरीदनी ही पड़ेगी, दस रुपये देने ही पड़ेंगे, और वहीं पे मैंने सरकार को चढ़ावा दे दिया है डेढ़ रुपये का जीएसटी के नाम पे। तो ये इवेड करने मुश्किल हो जाते हैं। ठीक है जी, देखिए मैंने लिख दिया पूरा का पूरा। ये डिफिकल्ट होता है क्यों? Since the entire supply chain, यानी कि मैन्युफैक्चरर, होलसेलर, जितने भी लोग निकल के आते हैं, पूरी की पूरी एंटायर सप्लाई चेन में only the end consumer who has to bear these taxes would want to evade these, and जो भी सेलर्स हैं they wouldn't want to face strict penalties just to save the consumer some tax. Most cases में ऐसा नहीं होने वाला, बट कुछ केसेस में हो जाता है। कब होता है, कैसे होता है, अभी आपको समझ नहीं आएगा, पहली क्लास है, आगे जाके मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए जी, ये हमारी डिस्कशन कंप्लीट हो चुकी है, जहाँ पे मैंने आपको बताया प्रोग्रेसिव टैक्सेस वो होते हैं जो कि आपकी इनकम को चेक करते हैं। जितनी ज़्यादा इनकम निकल के आएगी उतना ही ज़्यादा इफेक्टिव रेट ऑफ टैक्स ये वाला होने वाला है, यानी कि डायरेक्ट टैक्सेस इनको बोला जाता है, इनकी नेचर ऐसी होती है। रिग्रेसिव टैक्सेस वो होते हैं जहाँ पे इफेक्टिव रेट ऑफ टैक्स ऐसे बता दिया जाता है कि ये वाला गुड या सर्विस अगर मार्केट में ली जाती है इतना आपको टैक्स देना ही पड़ेगा, चाहे आपकी इनकम कम निकल के आती है चाहे ज़्यादा निकल के आती है। आइडियली ये लगाए जाने चाहिए, बट ये भी लगाए जाते हैं बिकॉज इनमें एवेजन बहुत ज़्यादा होती है, इनमें एवेजन कंपैरेटिवली कम निकल के आती है, आसान होती है डिटेक्ट करनी।
तो सरकार कहती है दोनों ही हम लगाने वाले हैं। इंडिया की बात करेंगे, इंडिया दोनों लगाता है। क्या सारी कंट्रीज दोनों लगाती है? नहीं। अगर आप दुबई की बात करेंगे तो यूएई के अंदर आज के टाइम पे इनकम टैक्सेस नहीं लगाए जाते। पहले तो इनडायरेक्ट टैक्सेस वो भी नहीं लगाए जाते थे, आज के टाइम पे इनडायरेक्ट टैक्सेस उन्होंने लगाना चालू कर दिया है, बट डायरेक्ट टैक्सेस तो वो आज के टाइम पे भी नहीं लगाते। कल को लगाना चाहेंगे तो वो भी लगाने लग जाएंगे। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। अब ये वाला जो पार्ट है ना, जो भी मैंने आपको बताया, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? हम जो भी पढ़ रहे हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस के बारे में, डायरेक्ट टैक्सेस के बारे में, आपके दिमाग में आना चाहिए दोनों क्यों लगाए जा रहे हैं, कुछ कंट्रीज़ के अंदर एक क्यों लगाया जाता है और इसके पीछे आइडियोलॉजी है क्या, आइडियली लगाना क्या चाहिए। और वही चीज़ मैंने आपको बता दी है, अब भूल के दिखा दीजिएगा, मैं मान जाऊँगा। <laughs> एग्जाम्पल देखिए, डायरेक्ट टैक्सेस की हमने नेचर के बारे में पहले बात करी, अब आपको एग्जाम्पल दिखाए जा रहे हैं। इनकम टैक्स आज के टाइम पे लगता है tax on undisclosed foreign income and assets. बाहर आपने स्विस बैंक अकाउंट के अंदर पैसा पार्क करके रखा है, कल को सरकार को पता चल जाता है तो उस पर जो भी टैक्स लगाया जाता है, ये वाला एक्ट उसके बारे में आपको बताता है। बाहर की आपकी प्रॉपर्टीज एक्यूमुलेट कर रखी हैं, कुछ भी आपने पैसा बाहर पार्क कर रखा है, इंडिया को नहीं बता रखा, उस पर टैक्सेस इंडिया में देने चाहिए थे, तो जैसे ही पता चल जाएगा ये एक्ट ट्रिगर हो जाता है। अब कब ट्रिगर होता है कब ट्रिगर नहीं होता आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। जो आपके सिलेबस का पार्ट है टोटली हमने कंप्लीट कर लिया है। इनडायरेक्ट टैक्सेस की बात करिए, पहले हमने नेचर समझी और अब आपको इसके एग्जाम्पल दिए जा रहे हैं जहाँ पे क्या क्या निकल के आ जाता है, जीएसटी, कस्टम्स ड्यूटी, दोनों के दोनों निकल के आ जाते हैं। ये इंटर लेवल के अंदर अभी हम पढ़ने जा रहे हैं और ये आपको सीए फाइनल लेवल के अंदर वहाँ पे पढ़ाया जाएगा, अभी आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। ठीक है जी। पॉइंट नंबर थ्री के अंदर Basics को ही कंटिन्यू करते हुए अब आपको बताया जा रहा है इंडिया कैसे डिवाइड करा जाता है, इंडिया के अंदर क्या क्या चीज़ें निकल के आ जाती हैं। अभी भी जीएसटी के बारे में कुछ नहीं बताया जा रहा आपको, आपको ये बताया जा रहा है कि जीएसटी जहाँ पे लगाया जाता है इंडिया के अंदर, उसके बारे में हल्का सा पहले जान लीजिए, बिकॉज इंडिया में थोड़ा अजीब सा ही अटपटा सा ही जीएसटी लगाया जाता है। क्या लगाया जाता है, क्यों लगाया जाता है, सब कुछ लॉजिक के साथ समझाया जाएगा, but to be able to understand that आपको ये पता होना चाहिए। देखिए क्या बताया गया, India is divided into states and union territories as follows. India की अगर आप पूरी टेरिटरी की बात करेंगे उसमें कुछ स्टेट्स निकल के आती हैं, कुछ यूटीज़ होती हैं, अलग अलग चीज़ें निकल के आती हैं, एंड कितनी स्टेट्स हैं, कितनी यूटीज़ हैं, सारी चीज़ें आपको नीचे बताई गई हैं, जितना भी रेलेवेंट है जीएसटी वाले पोर्शन के लिए। देखिए इंडिया में कुछ यूनियन टेरिटरीज हैं विदाउट अ लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर क्या होता है? स्टेट गवर्नमेंट की बात करी जा रही है, गवर्नमेंट की बात करी जा रही है बेसिकली। तो कुछ यूटीज़ में अपनी खुद की गवर्नमेंट नहीं होती है, यानी कि UTs not having their own state government. जैसे कि कौन सी कौन सी हैं, पांच हैं, बाय हार्ट आपको लर्न करनी है, इसीलिए स्टार मार्क कर रखी है मैंने, सारी की सारी अच्छे से लर्न करके जाइएगा पेपर के अंदर, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है आगे जाके आपको समझ आ जाएगा। लद्दाख, चंडीगढ़, लक्षद्वीप, दादर नागर हवेली एंड दमन एंड दीव, ये दोनों पहले अलग हुआ करती थी, आज के टाइम पे एक ही है, दादर नागर हवेली एंड दमन एंड दीव। ऐसे ही लद्दाख पहले जे एंड के का पार्ट था, अलग से यूनियन टेरिटरी नहीं थी। अभी पहले ही थोड़े टाइम पहले रीऑर्गेनाइजेशन हुई है जहाँ पे जे एंड के को दो पार्ट में स्प्लिट करा गया है, पहला लद्दाख, दूसरा क्या निकल के आता है जे एंड के।
ठीक है जी, Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu and finally Andaman and Nicobar islands. ये पांच निकल के आती हैं वो वाली यूटीज़ जहाँ पे कोई भी खुद की सरकार नहीं होती है। तो इनको चलाता कौन है? सेंट्रल गवर्नमेंट चलाती है, उनके अंडर आती हैं। अब बात करिए कुछ ऐसी यूनियन टेरिटरीज़ की जो कि यूटीज़ हैं लेकिन इनको पार्शियल स्टेटहुड वो दिया गया है। कैसे? इनकी अपनी खुद की स्टेट गवर्नमेंट होती है। पार्शियल स्टेटहुड क्यों है? क्योंकि यहाँ पे कुछ फीचर्स जो भी नॉर्मली स्टेट्स के निकल के आते हैं, जैसे कि स्टेट पुलिस आपके हाथ में होती है वगैरह वगैरह, मल्टीपल चीज़ें होती हैं, वो इनको नहीं दी जाती। तो फुल स्टेटहुड नहीं है जैसे कि बाकी सारी स्टेट्स का होता है, बट पार्शियल स्टेटहुड आपका है, आपकी खुद की सरकार होने वाली है। कौन सी ऐसी यूटीज़ निकल के आती हैं? तीन हैं। तो टोटल इंडिया की आठ यूटीज़ में पाँच यहाँ पे आती हैं जिनकी अपनी खुद की सरकार नहीं होती, सीजी ही इनको चलाती है। एंड तीन यहाँ पे निकल के आती हैं जो कि कौन सी कौन सी हैं? दिल्ली, पुडुचेरी, जे एंड के। इनकी क्या होती है? इनकी अपनी खुद की सरकार होती है, खुद की स्टेट गवर्नमेंट होती है। And finally point number C के अंदर आपको क्या बताया जा रहा है? इंडिया में अकेली यूनियन टेरिटरीज वो नहीं होती, स्टेट्स भी होती हैं जिनको फुल स्टेटहुड दिया जाता है, पुलिस भी उनकी होती है, सरकार भी उनकी होती है, सब कुछ उनका होता है। तो स्टेट्स कौन सी कौन सी इंडिया में निकल के आती हैं? जितनी भी यहाँ पे कवर नहीं होती हैं इन आठ के अंदर नहीं आती हैं, सारी की सारी स्टेट होती हैं, जैसे कि छत्तीसगढ़, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, एमपी, एचपी, असम, मेघालय वगैरह वगैरह, मिजोरम। तो ये सारे के सारे निकल के आ जाते हैं जो कि क्या हैं, स्टेट्स हैं, यूटीज़ नहीं है। अब ये आपको क्यों बताया जा रहा है? ये आपको इसलिए बताया जा रहा है बिकॉज आगे जाके जीएसटी में हम कुछ ना कुछ देखने वाले हैं कि कौन सा जीएसटी कलेक्ट करा जाता है, कौन सा किसके पास जाता है, कैसे जाता है वगैरह वगैरह। And all of these things are majorly going to depend on कि ये जो भी ट्रांजैक्शन करी गई है, गुड्स कंज्यूम करे गए हैं, सर्विसेज कंज्यूम करी गई हैं, कहाँ पे करी गई हैं, क्यों? जहाँ पे भी दो सरकारें निकल के आ जाती हैं, मान लीजिए कोई भी गुड्स दिल्ली के अंदर कंज्यूम करे जाते हैं, तो यहाँ पे क्या होने वाला है, जितना भी जीएसटी आता है, मान लीजिए दो हज़ार रुपये का कलेक्ट करा गया है, तो हज़ार रुपये जाने वाले हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, हज़ार रुपये किसके पास जाने वाले हैं, दिल्ली गवर्नमेंट के पास। यानी कि सेंटर को आधा पैसा चाहिए होता है, स्टेट को आधा पैसा चाहिए होता है, दोनों को ही आधा आधा जीएसटी में मिलता है। लेकिन कब होगा? ये तभी होने वाला है जब जो भी ट्रांजैक्शन होती है किसी ऐसी जगह पे होती है जहाँ पे खुद की सरकार आपके पास है। मान के चलिए यही ट्रांजैक्शन कहाँ पे हो रही थी, लद्दाख के अंदर हो रही थी, तो यहाँ पे आधा तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चले जाएगा, रिमेनिंग आधा किसके पास जाने वाला है, इनकी खुद की सरकार है ही नहीं कोई। तो यहाँ पे रिमेनिंग आधा कहाँ पे चले जाता है, UT GST act, union territories का जीएसटी एक्ट, उसके तहत ये चले जाता है यूनियन टेरिटरी के अकाउंट के अंदर, जो कि पांचों का ही एक निकल के आता है, क्योंकि पांचों को ही सीजी वही मैनेज कर रही होती है और मोटे मोटे तौर पे पूरा पैसा सीजी के पास ही चले जाता है। अब कब क्या होता है, थोड़ी सी टेक्निकल डिटेल है, आगे जाके क्लियर हो जाएगी। पहले ये चीज़ को क्लियर कर लीजिएगा इंडिया में क्या क्या निकल के आ जाता है। पांच यूटीज़ जिनको सीजी चलाती हैं और इनके रिस्पेक्ट में कोई भी डिफरेंसेस वैसे नहीं निकल के आते गवर्नेंस के अंदर। ये तीन अलग अलग यूटीज़ हैं, तीनों के रिस्पेक्ट में अलग खुद की स्टेट गवर्नमेंट है। बाकी जितनी भी स्टेट निकल के आती हैं सारी की सारी यहाँ पे कवर हो जाती हैं। तो ये आपको पूरी लिस्ट लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी यहाँ पे नहीं आएगा आठ के अंदर वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा, ऐसे लर्न कर लीजिएगा।
अब यहाँ पे देखिए नोट के अंदर एक और चीज़ मैंने आपको बता रखी है, स्टेट्स की हमेशा ही अपनी खुद की गवर्नमेंट होती है, they always have their own government. UTs की अगर आप बात करेंगे which do not have a legislature, they come under the governance of central government, but इनके खुद के एडमिनिस्ट्रेटर ये अपॉइंट करे जाते हैं। ये बेसिकली मोटे मोटे तौर पे सीजी जिस भी तरीके से बताती है कि यूटी को ऐसे चलाना है वैसे ही चलाते हैं, कुछ खास मेजर रोल प्ले नहीं करते हैं। कैसे काम करते हैं, क्या चीज़ें होती हैं, आगे जाके मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है जी, फाइनली ये वाले पॉइंट को भी रीड कर लीजिएगा, basics आपके कंप्लीट हो जाएंगे I guess, हम्म, कंप्लीट हो जाते हैं। देखिए सम ऑफ द प्रोविजंस जो भी बोरो करे गए हैं from CGST Act by section number 20 of the IGST Act are as follows. वो आपने देखिए मुन्ना भाई के अंदर एक सीन होता है जहाँ पे मुन्ना भाई को वो पूछता है, डॉक्टर पूछता है कि तुम्हें गांधी जी दिख रहे हैं? वो कहता है हाँ दिख रहे हैं। उसके बाद डॉक्टर अरशद वारसी से पूछता है कि तुम्हें भी गांधी जी दिख रहे हैं? तो वो क्या कहता है? वो कहता है भाई ने बोल दिया दिख रहे हैं तो मतलब दिख रहे हैं, मुझसे पूछने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे वही फंडा हो रहा है। सीजीएसटी एक्ट के मल्टीपल सेक्शंस ने अलग अलग चीज़ें आपको बताई हैं जीएसटी के रिस्पेक्ट में। सेक्शन नंबर 7 बताता है स्कोप ऑफ सप्लाई क्या होता है, सप्लाई के अंदर क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं जिन पे जीएसटी लगाई जाती है। सेक्शन 12, सेक्शन 13 दोनों बताते हैं टाइम ऑफ सप्लाई ये क्या होने वाला है, कब माना जाएगा आपने सप्लाई कर दिया, as a result of which GST payable निकल के आ जाता है। सेक्शन 15 बताता है वैल्यू ऑफ सप्लाई क्या होता है। अलग अलग सेक्शंस आपको अलग अलग चीज़ें बताते हैं। ये एक्ट ने मेहनत करी, इसने क्या करा, इसने कॉपी कर दिया, इसने बोल दिया भाई ने जो बोला हम भी वही बोल रहे हैं। अरे कहाँ पे बोला गया? सेक्शन नंबर 20 के अंदर बोला गया ये वाले एक्ट के। इस एक्ट के सेक्शन नंबर 20 ने बोल दिया कि जो भी सेक्शंस हैं सीजीएसटी एक्ट के सारे के सारे हम बोरो करते हैं, यानी कि यहाँ पे जो बोला गया होगा वही आपको यहाँ पे भी मानना पड़ेगा। दिमाग में आना चाहिए आईजीएसटी एक्ट ये होता क्या है, दोनों अलग अलग जीएसटी के एक्ट, क्या दो दो एक्ट हैं इंडिया में जीएसटी के? दो नहीं है, पांच है। <laughs> कौन से कौन से एक्ट हैं, अलग अलग एक्ट क्यों बनाए गए हैं, उसके पीछे लॉजिक क्या है, कब कौन सा वाला जीएसटी लगता है, सब कुछ आगे जाके यही वाले चैप्टर के अंदर हम पढ़ लेंगे। अभी बस इतना याद रखिएगा, दो जीएसटी के एक्ट हैं, एक मेहनत कर रहा है, एक कह रहा है भाई ने जो बोल दिया वही मैं भी बोल रहा हूँ, मुझसे पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे इन दोनों के अंदर ये बोरोइंग प्रोविजन की वजह से यहाँ पे जो भी बताया जाता है ये वाले एक्ट में वो आइडेंटिकल निकल के आएगा यहाँ पे भी। ठीक है जी, ये आपको लिस्ट कोई भी लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, मेंशन कर भी देता हूँ मैं, आप भी लिख लीजिएगा मॉड्यूल के अंदर। No need to mug up. क्या रटना है बता दूंगा, ये नहीं रटना। अभी आगे जाके जितने भी सेक्शंस हैं ना सारे के सारे बहुत डिटेल में हम देखने ही वाले हैं, डेडिकेटेड चैप्टर्स हैं इन पे, अलग अलग सेक्शंस पे, और वहाँ पे जाके सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। आपको बस दिमाग में डाल के रखना है सारे के सारे जितने भी जीएसटी एक्ट हैं सब में कॉमन चीज़ें निकल के आती हैं। ओके जी, अब हमें पढ़ना चालू करना है फीचर्स को ऑफ इनडायरेक्ट टैक्सेस, लेकिन हम पढ़ना कब चालू करेंगे? ब्रेक के बाद चालू करेंगे। तो ब्रेक ले लीजिएगा, एंड अगेन जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूँ, वीडियो को ऑफ करके अगली वीडियो को चालू मत कर दीजिएगा। ब्रेक के लिए अगर बोला जा रहा है तो लीजिएगा, 5 मिनट आइज़ को रिलैक्स कर लीजिएगा, दिमाग थोड़ा रिफ्रेश हो जाएगा, अच्छे से चीज़ों को कंज्यूम कर पाएंगे। ब्रेक के बाद मिलते हैं और रिमेनिंग चीज़ें पढ़ते हैं। Take a break. चलिए जी, ब्रेक के बाद का सेशन कंटिन्यू करते हैं और यहाँ से जितनी भी चीज़ें बाकी आपको दिखती हैं चैप्टर के अंदर वो पढ़नी चालू करते हैं।
देखिए, अब हम देखने वाले हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस के कुछ फीचर्स, और इनडायरेक्ट टैक्सेस में ही जीएसटी भी आ जाता है, तो इसके बारे में भी थोड़ा बहुत आइडिया लगेगा। ये अगर आप इनकी बात करेंगे तो they are an important source of revenue. किसके लिए? हमारे लिए। हमारे लिए तो खर्चा है, सरकार के लिए अच्छा खासा रेवेन्यू बन के आ जाता है। Indirect taxes are a major source of tax revenues for governments world wide. India में ही नहीं, वर्ल्ड वाइड काफ़ी ज़्यादा पैसे कलेक्ट करवा जाते हैं सरकारों को। And they continue to grow as more countries move to consumption oriented tax regime. ये क्या होता है? मैंने आपको बताया था ना, इनडायरेक्ट टैक्सेस कंजम्पशन पे लगाए जाते हैं। डायरेक्ट टैक्सेस किस पे लगाए जाते हैं? इनकम पे, वेल्थ पे, उस पे लगाए जाते हैं। तो काफ़ी सारे कंट्रीज़ में ये वाले टैक्सेस ज़्यादा से ज़्यादा लगाए भी जा रहे हैं और उसकी वजह से अच्छी खासी रेवेन्यू की कलेक्शन हो भी रही है। इन इंडिया इनडायरेक्ट टैक्सेस की अगर आप बात करेंगे vis-a-vis the direct taxes, then these contribute more than 50% of the total tax revenues. Total tax revenue अगर निकल के आता है 20 लाख करोड़ का हर साल, तो इसमें 50% से ज़्यादा यहाँ से आता है इनडायरेक्ट टैक्सेस से। तो अगर आप बोलेंगे कि ये गलत है, रिग्रेसिव है, हटा दीजिए, नहीं हटाने वाली सरकार, वो रियलिटी है, तो वो हटने तो नहीं वाला। इसीलिए समझ लेते हैं कि जो भी चीज़ हम पे लगाई जा रही है वो बचाई कैसे जा सकती है लीगली, और लगाई जब भी जानी है तो कैसे लगाई जानी है। टोटल टैक्स रेवेन्यूज जो भी आते हैं सेंट्रल स्टेट दोनों गवर्नमेंट के मिला के, उनमें इनडायरेक्ट टैक्सेस पचास परसेंट से ज़्यादा ये रिकवरी करवा जाते हैं। ठीक है जी। दूसरे फीचर की बात करिए, these are tax on commodities and services. जब भी गुड्स या फिर सर्विसेज बेची जाती हैं तो उनके प्राइस के अंदर इसको इनबिल्ट करा जाता है, टैक्सेस के नाम पे कुछ ना कुछ लिया जाता है। It is levied on commodities at the time of supply. जब भी सप्लाई हो जाता है, मैन्युफैक्चर हो जाता है, परचेज, सेल वगैरह वगैरह, मल्टीपल चीज़ें आपको बताई जाएंगी आगे जाके, अगले ही चैप्टर के अंदर हम पढ़ने वाले हैं। इनमें से कोई भी एक्टिविटी जब भी होती है तो सरकार कहती है जो भी एक्टिविटी आपने करी है, जिस भी कंसिडरेशन पे करी है, वो अमाउंट जो भी कंसिडरेशन का है उसमें कुछ ना कुछ आपको इनडायरेक्ट टैक्सेस के नाम पे पे करना पड़ेगा। कितना पे करना पड़ेगा, कैसे डिटर्मिन करना पड़ेगा, सब कुछ आगे जाके हम पढ़ने वाले हैं। Hence it is also known as commodity taxation. इसको कमोडिटी टैक्सेशन ये भी बोला जाता है। किसको? इनडायरेक्ट टैक्सेशन को। एंड जस्ट बिकॉज यहाँ पे कमोडिटी आ रहे नाम के अंदर, ये मत मान के चलिएगा गुड्स पे ही लगता है, सर्विसेज प्रोवाइड करी जाती है तो उनके सप्लाई पे भी ये लग जाते हैं। नेक्स्ट, शिफ्टिंग ऑफ बर्डन, ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। कैसे? मैंने आपको क्या बताया था, मान के चलिए कोई भी सेलर है, उसने सरकार को जीएसटी पे करा है बीस हज़ार रुपये का। अभी बीस हज़ार रुपये अपनी जेब से नहीं देने वाला वो, वो सरकार को दे देगा और बाद में किससे ले लेगा? कंज्यूमर से ले लेगा पूरा का पूरा पैसा। तो बर्डन यहाँ पे शिफ्ट करा जा सकता है, डायरेक्ट टैक्सेस में ऐसा नहीं हो पाता। There is a clear shifting of tax burden in respect of indirect taxes. Example के तौर पे जीएसटी जो भी पे करा जाता है by the supplier of goods, वो किससे रिकवर करा जाता है? बायर से पूरा का पूरा रिकवर करा जाता है, including the tax and the cost of the commodity by including the tax. Tax जो भी आपने पे कर रखा होता है वो आप प्राइस के अंदर जो भी आपको कंज्यूमर से लेना होता है उसमें ऐड करते हैं, as a result of which पूरा का पूरा आपको रिकवर हो जाता है जो भी आपने सरकार को पे करा होता है।
नेक्स्ट आपको पॉइंट बताया गया है no perception of direct pinch. ये आपको देना पड़ता है, लेकिन काफ़ी केसेस में ना देने के टाइम पे आपको पता भी नहीं होगा कि आप टैक्सेस पे कर रहे हैं और आप दे जाएंगे इसको ये सोचते हुए कि आपको चीज़ खरीदने के लिए या फिर सर्विसेज अवेल करने के लिए ये सारी चीज़ें पे करनी पड़ रही हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको चॉकलेट का एग्जाम्पल दिया था ना कि दस रुपये की चॉकलेट है, मान के चलिए इसमें डेढ़ रुपये जीएसटी के नाम पे आप पे कर रहे हैं और साढ़े आठ रुपये आप कैडबरी को दे रहे हैं। अभी तक जब तक आपने जीएसटी नहीं पढ़ा था, सीए कोर्स के अंदर नहीं आए थे, ज़िंदगी आपकी अच्छी चल रही थी, आप दस रुपये पे कर रहे थे, आपको लग रहा था चॉकलेट ही इतने की है और आप टैक्सेस कुछ नहीं पे कर रहे। लेकिन अब से, आज से आप जो भी चीज़ें खरीदेंगे आपको हर बार कुछ ना कुछ दिल में चुभेगा, क्योंकि आपको पता होगा आपने टैक्सेस के नाम पे कुछ ना कुछ सरकार को पे करा है विद एवरी ट्रांजैक्शन जो भी आप कर रहे हैं। चाहे आप स्टारबक्स में कॉफ़ी पीने जा रहे हैं, चाहे आप टपरी की चाय पी रहे हैं। टपरी की चाय में हो सकता है आपको कुछ ना कुछ नहीं पे करना हो जीएसटी के नाम पे, तो वो आप ज़्यादा इंजॉय कर पाएंगे आज के बाद। बट बड़ी बड़ी जगहों पे, बड़े आउटलेट्स पे आप जो भी गुड्स को खरीदते हैं, सर्विसेज को अवेल करते हैं, कुछ ना कुछ आप टैक्सेस के नाम पे ज़रूर दे रहे होंगे। बस आपको पता नहीं चलता, क्योंकि आपको ये बोला जाता है कि कॉफ़ी पीनी है आपको तो सौ रुपये देने पड़ेंगे। अब वो सौ रुपये के अंदर जीएसटी है नहीं है उसके बारे में कौन ही सोच पाता है, which is why direct pinch नहीं होता। ऑन दी अदर हैंड अगर आप इनकम टैक्स की बात करेंगे तो आपको बोला जाता है आपकी इनकम पे आपको इतना इतना पैसे देना पड़ेगा और सीधा आपको पता होता है टैक्सेस के नाम पे आप इतना दे रहे हैं, वो किसी और चीज़ की कॉस्ट में या फिर प्राइस के अंदर एम्बेड नहीं होता है, तो उसका सीधा पिंच होता है आपको फील। नेक्स्ट चीज़, ये जो इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं ये इन्फ्लेशनरी होते हैं। इन्फ्लेशन क्या होती है? किसी भी चीज़ का जो भी प्राइस होता है मार्केट के अंदर वो अगर इंक्रीज़ हो जाता है तो ये जो फिनोमेना है जिससे प्राइस इंक्रीज़ होता है, इस फिनोमेना को बोला जाता है इन्फ्लेशन। अब आपको ये बोला जा रहा है कि इनडायरेक्ट टैक्सेस इन्फ्लेशनरी होते हैं, ये क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि मान के चलिए ये नहीं होते हमारे ही एग्जाम्पल के अंदर तो मुझे चॉकलेट साढ़े आठ रुपये की मिल पा रही होती, कैडबरी को उतना ही पैसा मिल रहा होता जितना आज के टाइम पे मिल रहा है। बट आज के टाइम पे ये वाले टैक्सेस होने की वजह से इसमें कुछ ना कुछ ऐड कर दिया जाता है टैक्सेस के नाम पे, और मुझे चॉकलेट कितने की पड़ती है? दस रुपये की। तो साढ़े आठ रुपये की चीज़ को दस रुपये बना दिया किसने? ये वाले टैक्स ने। क्या इनको इन्फ्लेशनरी बोला जा सकता है? बिल्कुल बोला जा सकता है। टैक्स जो भी इंपोज करा जाता है कमोडिटीज़ पे या सर्विसेज पे, it causes an all round price spiral. इनकी वजह से प्राइसेस इंक्रीज हो जाते हैं। In other words indirect taxation जो भी होती है वो डायरेक्ट तरीके से अफेक्ट करती है the price of commodities and the services and leads to an inflationary trend, यानी कि प्राइसेस इंक्रीज हो जाते हैं। ओके जी, इनका जो टैक्स बेस होता है ना वो बहुत ज़्यादा वाइडर होता है, यानी कि जो लोग आज के टाइम पे इनडायरेक्ट टैक्सेस पे कर रहे हैं, दुकानदारों की बात करी जा रही है, वो काफ़ी ज़्यादा निकल के आते हैं as compare to the people जो भी आज के टाइम पे इनकम टैक्स पे कर रहे हैं, फिर कोई भी टाइप का डायरेक्ट टैक्स पे कर रहे हैं। एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको। आज के टाइम पे अगर आप इंडिया की जनता की बात करेंगे तो रफली इतनी हमारी आबादी है, इससे भी ज़्यादा ही निकल के आती है, और इतनी आबादी में आपको दिखेगा मुश्किल से पाँच सात करोड़ लोग यही क्लेम करते हैं कि इनकी ढाई लाख रुपए से ज़्यादा की इनकम निकल के आ रही है, as a result of which taxable income है। पूरे साल की इनकम की बात करी जा रही है ढाई लाख रुपए की, इतने ही क्लेम करते हैं जो कि इससे ज़्यादा कमा रहे हैं, as a result of which वो रिटर्न फाइल करते हैं, टैक्सेस कुछ ना कुछ पे करते हैं इनकम टैक्स के। बट अगर आप जीएसटी की बात करेंगे तो नंबर ऑफ पीपल जो भी रजिस्टर्ड हैं, जो भी जीएसटी कलेक्ट करके कंज्यूमर से कलेक्ट करके सरकार को पे कर रहे हैं, वो इस नंबर से कहीं ज़्यादा निकल के आते हैं। और एक और चीज़ देखिएगा, अगर आप डायरेक्ट टैक्सेस की बात करेंगे तो इंडिया में आज के टाइम पे मेजरली एक ही टैक्स लग रहा है, विच इज़ इनकम टैक्स.
इनडायरेक्ट टैक्सेस की बात करेंगे तो एक्साइज वो भी थोड़ी बहुत लग रही है कुछ केसेस में, जीएसटी भी लगता है, कस्टम्स ड्यूटी वो भी लगती है, तो काफ़ी सारे निकल के आ जाते हैं। तो टोटल सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस को मिला के देखेंगे तो इनका टैक्स बेस यानी कि वो लोग जो भी टैक्सेस ये वाले पे कर रहे हैं, रजिस्टर्ड हैं, वो काफ़ी ज़्यादा निकल के आते हैं। Unlike direct taxes, indirect taxes have a wide tax base. That is, the number of people bearing these type of taxes is more. Majority of the products or services are subject to indirect taxes with low exemption thresholds. ये क्या होती है? अलग अलग एक्ट के अंदर जीएसटी एक्ट की बात करिए, एक्साइज की बात करिए, बोला जाता है कि जब तक आपने ये अमाउंट इतने तक की टर्नओवर नहीं कर ली, इतने तक के प्रॉफिट नहीं हो जाते वगैरह वगैरह, तब तक आपको ये वाले टैक्सेस पे करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये जो थ्रेशोल्ड्स हैं एग्जेम्पशन की, ये कम है काफ़ी, as a result of which बहुत सारे लोगों को टैक्सेस बहुत जल्दी पे करने पड़ते हैं। क्या थ्रेशोल्ड है, कितने की है, कैसे अप्लाई करी जाती है, आगे जाके डिटेल में हमें पढ़नी है। नेक्स्ट चीज़, ये प्रमोट करते हैं सोशल वेलफेयर। ये कैसे होता है भाई? देखिए, higher taxes are imposed on the consumption of harmful products, जिनको एक और नाम से पुकारा जाता है सिन गुड्स, यानी कि वो गुड्स जिनको कंज्यूम करना पाप होता है। इंग्लिश में सिन मतलब हिंदी में पाप। तो ये वाले जो गुड्स है ना, सरकार क्या करती है, मान के चलिए सिगरेट की बात करिए, सरकार को पता है कि जो भी कंपनी मार्केट के अंदर बेचना चाहती है, एक सिगरेट लेटर से तीन रुपये में बेचना चाहती है, इतने में बेच सकती है। सरकार क्या करेगी, सरकार कहेगी ये अगर हमारी सोसाइटी कंज्यूम करती है तो दिक्कत हो सकती है, जान जा सकती है, तो हम सीधा मना कर देते हैं। अब मना सरकार करने नहीं वाली, क्यों? दो दिक्कतें हो सकती हैं। पहली चीज़, सोसाइटी के लोग बोलेंगे तुम हमें एडवाइस दे दो कि सिगरेट नहीं कंज्यूम करनी चाहिए, हमारे लिए गलत है। तुम मना कैसे कर सकते हो, बैन कैसे कर सकते हो, मेरी मर्जी है, मैं एडल्ट हूँ, जो करना चाहूँगा करूँगा। ठीक है जी, पहली ये दिक्कत निकल के आती है। दूसरी दिक्कत क्या निकल के आती है, सरकार को टैक्स की कलेक्शन बहुत ज़्यादा होती है ऐसी चीज़ों से, तो सरकार कहती है हमारा भी मन नहीं कर रहा है इसको मना करने का, तुम्हें मरना है मरो, हमारी कलेक्शन हो जाएगी टैक्स की। तो सरकार ने फाइनली डिसीजन ले रखा है काफ़ी सारी स्टेट्स के अंदर कि ठीक है आप कंज्यूम करना चाहते हैं करिए, लेकिन ये जो तीन रुपये की चीज़ है ना, ये बेच पाने के लिए सेलर को क्या बोला जा रहा है, आपको बायर से लेटर से सेवनटीन रुपीज़ लेने पड़ेंगे। मुझे नहीं पता कितने की आती है, एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको बता दिया है, सेवनटीन रुपीज़ बोले जाते हैं कि इतने आपको लेने पड़ेंगे बायर से। अब बायर मान के चलिए सेवनटीन रुपीज़ पे कर रहा है तीन रुपये की चीज़ के लिए, तो बीच का जो गैप निकल के आ रहा है फोर्टीन रुपीज़ का, ये किसके नाम पे लिया जा रहा है, टैक्सेस के नाम पे लिया जा रहा है, अलग अलग टैक्सेस के नाम पे। और ये कितना परसेंटेज निकल के आ जाता है इसका, इसके 400% से भी ज़्यादा निकल के आता है। सोच के देखिए, कोई कमोडिटी पे 400 परसेंटेज का टैक्स लगा रखा है। नॉर्मली कितने का होता है जीएसटी की अगर आप बात करेंगे, 5%, 12%, 18%, कुछ केसेस में 28%। यहाँ पे इतनी ज़्यादा टैक्सेशन अलग अलग टैक्सेस लगा के क्यों कर रखी है? सरकार कहती है भाई साहब इतना ज़्यादा टैक्स अगर हम कलेक्ट करेंगे ऐसी वाली चीज़ों पे जो कि गलत है कंज्यूम करनी, तो तीन में से एक चीज़ होगी जहाँ पे तीनों में ही हमारा फ़ायदा होने वाला है। क्या तीन चीज़ें हो सकती हैं? पहली चीज़ हो सकती है तीन रुपये के जैसे ही हमने चौदह करे, ये करते ही आपके लिए प्रोडक्ट बहुत एक्सपेंसिव हो जाता है, आप सिगरेट कंज्यूम करनी बंद कर देते हैं। अगर ऐसा करेंगे बढ़िया हो जाएगा, आपके लिए कुछ ना कुछ हमने बढ़िया कर दिया प्राइस को इंक्रीज़ करके। वो एक इकोनॉमिक्स का कॉन्सेप्ट होता है ना, स्कूल के अंदर आपने पढ़ा होगा, higher the price lower the demand, वो चीज़ यहाँ पे करना चाह रही है सरकार। तो सरकार कह रही है या तो आप कंजम्पशन बंद कर देंगे, मत पे करिएगा इतना ज़्यादा टैक्स, बच जाएंगे आप। दूसरी चीज़ क्या हो सकती है, आप कहेंगे नहीं कंजम्पशन बंद तो नहीं करने वाला, पहले मैं दिन की बारह सिगरेट वो पी पाता अगर तीन रुपये की सिगरेट होती तो, लेकिन क्योंकि अब ये कर दी गई है फोर्टीन रुपीज़ की, मेरा बजट पूरा पूरा हिल गया है, मैं पीऊँगा तो ज़रूर लेकिन अब कम पीऊँगा, तीन सिगरेट पीऊँगा, ताकि रफली उतने ही पैसे में मुझे जितनी भी सिगरेट्स मिलती हैं उतनी मैं कंज्यूम कर पाऊँ। तो हमने एक और चीज़ कर दी फ़ायदे वाली, क्या हमें कुछ ना कुछ टैक्स के नाम पे वो भी कलेक्शन हो गई और उसके साथ साथ हमने आपकी कंजम्पशन गिरा तो दी, ख़त्म नहीं भी करी तो कम तो कर दी, यहाँ पे भी आपकी हेल्थ को फ़ायदा होने वाला है। तीसरी सिचुएशन क्या हो सकती है, आप हैं ढीठ, पैसे की कमी नहीं है, आप कहते हैं मैं पहले भी बारह सिगरेट दिन की पीता था, अभी भी बारह पीने वाला हूँ, तुम जितना बढ़ाना चाहते हो बढ़ाओ, तुम तीन रुपये के चौदह रुपये क्या, तुम तीन सौ कर दोगे एक सिगरेट के, मैं तब भी पीऊँगा, मैं इंडिफरेंट हूँ, मेरे लिए प्राइस मैटर नहीं करता, मुझे मूव नहीं कर पाएगा, मेरी इनकम अच्छी खासी है। अब अगर ऐसे इंसान आप होने वाले हैं, सरकार कहती है अभी भी हमारे लिए फ़ायदा है, कैसे, तुम पीते रहो बारह की बारह, अब तुम्हें बच्चों की तरह मना तो कर नहीं सकते कि नहीं पी नहीं सकते, पीनी है पियो, एडल्ट हो, जो भी डिसीजन लेना है ले लो, लेकिन ये बारह सिगरेट अब जब तुम कंज्यूम करोगे ना, तुम हर सिगरेट के साथ काफ़ी ज़्यादा टैक्सेस के नाम पे सरकार को पैसा दे रहे होगे और यही पैसा बाकी सारे कामों के लिए यूटिलाइज करा जा सकता है, आर्मी डिप्लॉय करने के लिए, पुलिस डिप्लॉय करने के लिए, स्कूल्स बनाने के लिए, हॉस्पिटल्स बनाने के लिए, आइडियली अच्छे कामों के लिए डिप्लॉय करा जा सकता है। तो बेसिकली यहाँ पे वही बोला जा रहा है, जो भी हार्मफुल प्रोडक्ट्स होते हैं इनको ज़्यादा ही एक्स्ट्राऑर्डिनरीली टैक्स करके सरकार क्या करना चाहती है, प्राइस इंक्रीज़ करना चाहती है ताकि इनकी डिमांड डिक्रीज़ हो पाए और सोसाइटी इनको कम कंज्यूम करे। तो प्रोडक्ट्स को डिसइंसेंटिवाइज करने के लिए भी इनको यूज़ करा जाता है ये वाले टैक्सेस को, जैसे कि अल्कोहलिक प्रोडक्ट्स, टोबैको प्रोडक्ट्स, इन सब पे बहुत लगाया जाता है। This not only checks their consumption, consumption को तो कम करती ही है, उसके साथ साथ सरकार को सब्सटैंशियल रेवेन्यू ये भी जनरेट करके देती है। And finally these are regressive in nature, indirect taxes की बात हो रही है और इसके बारे में हमें डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज ऊपर बहुत डिटेल में हमने डिस्कशन करी है, उससे ज़्यादा कभी भी आपको सोचने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसके बारे में, ये वाली टर्म के बारे में। तो रीड करते हैं। जनरली इनडायरेक्ट टैक्सेस जो भी होते हैं रिग्रेसिव होते हैं nature. The rich and the poor दोनों को ही सेम रेट पे देना पड़ता है टैक्स। किस पे? सर्टन कमोडिटीज़ पे जो भी मास कंजम्पशन में यूज़ होती हैं, कमोडिटीज सर्विसेज दोनों पे आपको ये बता दिया जाएगा ये गुड के लिए इतना जीएसटी रेट है। अब गरीब इंसान खरीदे अमीर खरीदे सरकार को फ़र्क नहीं पड़ता। ये थोड़ी अटपटी सी नेचर निकल के आ जाती है ये वाले टैक्सेस की। This may further increase the income disparities जो भी निकल के आती हैं अमीर इंसान में और उसके साथ साथ गरीब इंसान में, दोनों के बीच में। क्यों? अगर आप डायरेक्ट टैक्सेस लगाओगे तो इनके बीच का जो भी गैप है ये कम होने वाला है। पहले कितने का निकल के आ रहा था दोनों के बीच में वेल्थ का गैप, इनके बीच में मोटे मोटे तौर पे 2000 करोड़ का निकल के आ रहा था। अगर डायरेक्ट टैक्सेस आपने लगाए तो थर्टी परसेंट इसकी वेल्थ यहीं पे चले जाएगी और इसकी वेल्थ पे कुछ भी नहीं लगाया जाएगा, इनकम पे कुछ भी नहीं लगाया जाएगा।
तो इन दोनों के बीच में अब गैप कितने का रह जाएगा? 1400 करोड़ इतने का रह जाएगा। डायरेक्ट टैक्सेस ये वाले गैप को कम करने में हेल्प करते हैं, बट इनडायरेक्ट टैक्सेस कुछ खास हेल्प नहीं करते, क्योंकि इस पर भी लगाए जा रहे हैं, इस पर भी लगाए जा रहे हैं। एंड स्पेंडिंग की अगर आप बात करेंगे तो इसके लिए बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं निकल के आता। इस पर लग भी गया ना अठारह परसेंट अट्ठाईस परसेंट का टैक्स, तो भी कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला है इस इंसान की वेल्थ पे। एंड ये गैप ब्रीच करने में हेल्प नहीं करने वाले इनडायरेक्ट टैक्सेस, वो चीज़ आपको बताई जा रही है। ठीक है जी, इसके साथ हमने सारे के सारे फीचर्स जो भी निकल के आते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस के वो तो कंप्लीट कर लिए हैं। मार्क कर लीजिएगा, कैटेगरी बी है। पेपर के अंदर ये क्वेश्चन आने के चांसेस की फीचर सारे के सारे बताइएगा, चांसेस कम है लेकिन आने को आ सकता है, मैंने आपको डिटेल में बता दिया है, पढ़ लीजिएगा उसी हिसाब से। ठीक है जी, आगे बढ़िए। आगे अब आपको बताया जाएगा कि जीएसटी की अगर आप बात करेंगे, अभी तक तो इनडायरेक्ट टैक्सेस की जेनरिक बात करी जा रही थी, अब थोड़ा जीएसटी फोकस्ड होकर चलेंगे और यहाँ पे आपको बताया जाएगा इंडिया के बाहर जीएसटी पहले से क्या लगाया जा रहा था या फिर इंडिया ने पहली बार कुछ नया बनाया। तो हर चीज़ की तरह इंडिया का यहाँ पे भी माइंडसेट यही था कि तुम पहले अप्लाई कर लो, बाहर की कंट्रीज अप्लाई कर लें, चेक कर लें, टेस्ट करके देख लें कि ये चल रहा है नहीं चल रहा है, इकोनॉमी इसको बेनिफिट कर रहा है नहीं कर रहा। और जब हमें दिखा कि हाँ यार चल तो बढ़िया तरीके से रहा है बाहर, हमने वहीं पे तुरंत अडॉप्ट कर लिया। वैसे तुरंत नहीं करा, मल्टीपल डेकेड्स लग गई इसको अडॉप्ट करने में, लेकिन कैसे करा, ट्रैजेक्टरी क्या रही इसको अडॉप्ट करने की, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बताई जाएंगी। पहले एक बार बाहर की बात करिए, इंडिया के बाहर जीएसटी कब से अप्लाई हो रहा है, कैसे अप्लाई हो रहा है, कौन सी कंट्री ने पहली बार करा था। देखिए पहले आपको बताया जा रहा है वैट और जीएसटी, ये दो टर्म्स हैं, दोनों को ही ऑफन यूज़ करा जाता है इंटरचेंजेबली एज द लैटर, यानी कि ये ये डिनोट करती है comprehensiveness of VAT by coverage of goods and services. Basically VAT होता क्या है, वैट की फुल फॉर्म आप यहाँ पे लिखिएगा, ये होता है वैल्यू एडेड टैक्स। ये क्या होता है वैल्यू एडेड टैक्स? ये बेसिकली आपको नेचर बताता है किसी भी टैक्स की, जहाँ पे जो भी वैल्यू एडिशन किसी भी इंसान ने करी होती है उसको उसी पोर्शन पे टैक्स पे करना पड़ता है। मैन्युफैक्चरर ने मान लीजिए कोई भी गुड पहली बार बनाया और बनाने के बाद उसकी वैल्यू पहुंचा दी है दो सौ रुपये पे, दो सौ रुपये पे मार्केट के अंदर उतारा है, तो इसको बोला जाएगा दो सौ रुपये के ऊपर जो भी रेट आपके ऊपर लगता है उस रेट पे आपको टैक्सेस पे करने पड़ेंगे। मान के चलिए गुड पहुंचता है होलसेलर के पास, कितने में पहुंचा था? दो सौ रुपये में। इसने मार्केट में जाके बेचा है तीन सौ रुपये का, तो गुड की वैल्यू में कितनी वैल्यू एडिशन कर दी इन्होंने, इन्होंने करी है सौ रुपये की, तो इनको बोला जाएगा वही रेट पे आपको सौ रुपये पे टैक्स पे करना पड़ेगा, तीन सौ पे दो सौ पे नहीं करना पड़ेगा। ऐसे करके ये चेन चलती है। आगे जाके चैप्टर नंबर सिक्स जब हम पढ़ेंगे ना, आईटीसी वाला चैप्टर, वहाँ पे बहुत ही डिटेल में मैं आपको बताऊंगा क्या करा जाता है, क्यों करा जाता है, कैसे करा जाता है। उतना डिटेल में पढ़ने के बाद ये सब आपको हलवा लगने वाला है। अभी मान के चलिए वैल्यू एडेड टैक्स क्या होता है, जब भी किसी भी इंसान को बोला जाता है कि आपने जो वैल्यू एडिशन करी है आपको टैक्स उसी पे पे करना पड़ेगा, वही होता है value added tax. This is just a nature of tax, और यही नेचर को फॉलो करने वाला जीएसटी, ये भी एक टाइप का टैक्स है।
कंट्रीज़ की अगर आप बात करेंगे तो पहले कौन सी कंट्री ने लगाया था, पहली बार पूरी दुनिया में कौन सी कंट्री ने जीएसटी या फिर वैट ये लगाया था, ये वाले कॉन्सेप्ट का टैक्स लगाया था? फ्रांस वो वाली कंट्री है जिसने पहली बार इसको इंप्लीमेंट करा था, कब? 1954 के अंदर। ये भी एमसीक्यू की तरह पूछा जा सकता है, पहली कंट्री कौन सी थी, ईयर भी पूछा जा सकता है, तो दोनों ही चीज़ों को याद रखिएगा। प्रेजेंटली आज के टाइम की अगर आप बात करेंगे तो पहली बार तो इन्होंने लगाया था, लेकिन आज के टाइम पे मोर देन 160 कंट्रीज इन्होंने अप्लाई कर रखा है वैट को या जीएसटी को किसी न किसी फॉर्म में, in some or the other form, because this particular tax has the capacity to raise revenue in the most transparent and neutral manner. Okay जी, देखेंगे कैसे रेज करवाता है ट्रांसपेरेंट न्यूट्रल मैनर के अंदर। मोस्ट ऑफ द कंट्रीज जिन्होंने भी अप्लाई कर रखा है आज के टाइम पे इसको, they follow a unified GST, यानी कि एक ही जीएसटी होता है। इंडिया की तरह नहीं है पाँच पाँच जीएसटी निकल के आ रहे हैं। अब इंडिया ने क्या अप्लाई करा है, क्यों करा है, वो चीज़ें आपको बाद में जाके समझ आएंगी, मैं ही समझाने वाला हूँ। तो यूनिफाइड जीएसटी ये अप्लाई करा जाता है मोस्ट कंट्रीज़ के अंदर, यानी कि a single tax is going to be applicable throughout the country. अगर जीएसटी लगेगा, एक ही लगेगा, एक ही सरकार के पास जाने वाला है। हाउएवर इन फेडरल पॉलिटीज़, पहली चीज़ तो ये नहीं समझ आ रही फेडरल पॉलिटीज़ होती क्या है, तो आपको बताया गया वो कंट्रीज़ जहाँ पे डिफरेंट सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, डिफरेंट स्टेट गवर्नमेंट होती है, उन कंट्रीज़ को बोला जाता है फेडरल पॉलिटीज़। सारी कंट्रीज़ के अंदर ऐसा नहीं होता, काफ़ी कंट्रीज़ में एक ही सरकार होती है, सेंटर की स्टेट की अलग नहीं होती, क्योंकि ये देश छोटे छोटे होते हैं जहाँ पे एक ही सरकार होती है, आपको अलग अलग सरकारें रखने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन हमारे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट अलग है, स्टेट की गवर्नमेंट्स अलग अलग हैं, इनके लिए अलग अलग काम एलोकेट करे गए हैं कि आपको ये काम देने की पार दी जा रही है, ये काम करने की पार दी जा रही है, इनके लिए अलग कामों की पार इनको दी गई है। तो फेडरल पॉलिटीज़ की अगर आप बात करेंगे जैसे कि ब्राज़ील, कनाडा, इन कंट्रीज़ के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, ड्यूअल जीएसटी सिस्टम देखने को मिलेगा, वो प्रिवेल करता है। जहाँ पे होता क्या है, जो भी टैक्स कलेक्ट करा जाता है थोड़ा जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, थोड़ा जाता है स्टेट गवर्नमेंट के पास। ऐसा क्यों करा जाता है? एक ही गवर्नमेंट को दे दो। और सोच के देखिए, एक ही गवर्नमेंट को दे दो वाली डिस्कशन अगर चालू हो गई तो कौन छोड़ेगा रेवेन्यू को? अगर हम बोलेंगे कि पूरा का पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दो रेवेन्यू, जीएसटी जितना भी कलेक्ट होता है पूरा का पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दो, तो स्टेट गवर्नमेंट हू हल्ला करेंगी कि भाई इसके पास कैसे चले जाएगा पैसा। और अगर ये बोले जाता है कि पूरा का पूरा स्टेट गवर्नमेंट को दे दो, तो सेंटर हू हल्ला करेगा कि नहीं इनके पास पैसा कैसे चले जाएगा। जहाँ पे भी अपोजिंग पार्टीज आएंगी दोनों एग्री करने ही नहीं वाली कि एक इंसान के पास पूरा का पूरा पैसा चले जाए। और मान लीजिए आप ये कहते हैं कि पूरा पहले सेंटर को दे दो, बाद में सेंटर क्या करेगी, स्टेट को एलोकेट कर देगी। तो यहाँ पे अगेन वही दिक्कत निकल के आ जाती है कि स्टेट में मान के चलिए सेंटर में आज के टाइम पे बीजेपी है और स्टेट्स में आपको कोई स्टेट दिखती है जहाँ पे बीजेपी नहीं है, कांग्रेस है, आप है, कोई भी और पार्टी है, तो ये क्या कहेंगी, ये कहेंगी कि अगर पूरा का पूरा पैसा यहाँ पे चले गया सेंटर के पास जीएसटी के नाम पे जो भी कलेक्ट होता है, और उसके बाद हम वेट करते रहे कि एलोकेशन आएगी हमारे पास, नहीं आने वाली, हम वेट करते रह जाएंगे। बाकी जो बीजेपी रूल स्टेट्स हैं जहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट वो भी बीजेपी की है, उनके पास आता रहेगा पैसा, आराम से आता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। हमारे पास पैसा आने के लिए हमें बार बार जाके इनके पास हाथ फैलाने पड़ेंगे। तो हमें ये वाला सिस्टम चाहिए ही नहीं कि हमें किसी के पास भी जाके पैसे मांगने पड़े। तो जो भी पैसे हैं हमारा हिस्सा हमारे पास आना चाहिए सीधा, तुम्हारा हिस्सा तुम्हारे पास आना चाहिए।
सो इंडिया ने क्या अडॉप्ट करा? इंडिया ने ड्यूअल जीएसटी मॉडल वही अडॉप्ट करा जहाँ पे जितना भी जीएसटी लगाया जाता है किसी भी ट्रांजैक्शन पे, आधा जाने वाला है सेंटर के पास, आधा जाने वाला है स्टेट के पास। और डिटेल में इसके बारे में आगे जाके बात करेंगे। ठीक है जी, India has also adopted a dual GST model. क्यों? क्योंकि हमारी भी वही नेचर है, हम भी फेडरल हैं, हमारी भी सेंट्रल स्टेट दोनों गवर्नमेंट अलग अलग होती हैं। तो अभी तक तो मैंने आपको बताया इंडिया के बाहर जीएसटी का ओरिजिन कैसे निकल के आ रहा था, इसकी हिस्ट्री क्या है। अब हम बात करने वाले हैं इंडिया में इसकी हिस्ट्री क्या निकल के आती है, जेनेसिस यानी कि origin of GST in India, कैसे अप्लाई होना शुरू हुआ, कब किसी ने बोला था कि जीएसटी इंडिया में ला के देखते हैं, कैसे लाया गया, वो पूरी की पूरी हिस्ट्री आपको बताई जाएगी। लेकिन वो पढ़ने से पहले एक बार हल्का सा मैं आपको बताना चाहूँगा कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, भारत सरकार के बारे में, कि चीज़ें बनाई कैसे जाती हैं, एक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं, सर्कुलर नोटिफिकेशन कैसे पास करी जाती है, रूल कैसे बनाए जाते हैं, क्यों बनाए जाते हैं। थोड़ा ही पूरे पूरे स्ट्रक्चर को समझ लीजिएगा। आगे जाके हम आने वाली क्लासेस के अंदर जो भी पढ़ने वाले हैं बहुत अच्छे से समझ आने वाला है फिर आपको। ये चीज़ जो है ना, जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं, ये हमने इनकम टैक्स के टाइम पे डिस्कस करी थी, अभी दोबारा से यही वाली चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि अगर आप वो वाले डिस्कशन को हल्का सा भी भूल चुके हैं या फिर आपने अगर इनकम टैक्स वाला वो वाला पार्ट नहीं देखा है, पहले आप जीएसटी से चालू कर रहे हैं, तो आपको ये चीज़ जाननी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है to be able to understand जो भी चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं आने वाले lectures के अंदर। तो उसको सुन लीजिएगा, थोड़ी सी रिपीटेशन है वो वाले इनकम टैक्स lectures के साथ, लेकिन आपको दिक्कत नहीं होने वाली क्योंकि कुछ ना कुछ नया ही सीखेंगे, कुछ ना कुछ एडिशन ही होने वाली है वो वाली चीज़ के अंदर, सब्ट्रैक्शन नहीं होने वाली। तो ध्यान से सुनिएगा। देखिए रेफर नोट्स, पहले नोट्स का रेफरेंस दीजिएगा और उसके बाद ये सारी चीज़ें देखनी चालू करिए। मैंने यहाँ पे आपको हाइपोथेटिकल सिचुएशन बना के दिखाई है to explain the importance of rules, notifications वगैरह वगैरह। मैंने हाइपोथेटिकल सेक्शंस बना के आपको दिखा रखा है, रीड करिए, समझ आ जाएगा एक्ट कैसे बनाया जाता है, रूल, नोटिफिकेशन, इनका क्या रोल निकल के आता है वगैरह वगैरह। देखिए मैंने आपको एग्जांपल के तौर पे section number X Y Z of the C G S T act 2017 ये बना के दिखाया है, जहाँ पे सी जी एस टी क्या होता है, सेंट्रल जी एस टी एक्ट। इसके तहत जो भी रिकवर करा जाता है पूरा का पूरा किसके पास जाएगा, नाम से आइडिया लग रहा होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाने वाला है। अभी लिखने की जरूरत नहीं, आगे जाके सब कुछ लिखा मिल जाएगा आपको। तो ये एक्ट का रैंडम ऐसे ही कोई भी सेक्शन मैंने बना के आपको दिखा रखा है कि मान लीजिए सेक्शन के अंदर ये लिखा है दैट एवरी पर्सन जो भी एंगेज्ड होता है in trading of goods shall pay GST at the notified rate and shall pay the same in prescribed manner. यानी कि अगर आप ट्रेडिंग करते हैं गुड्स में, गुड्स को खरीदते हैं, बेचते हैं, ये वाला आपका मेन बिजनेस है, तो जो भी आप गुड खरीद रहे होंगे, बेच रहे होंगे, वो मैटर नहीं करेगा। वैसे प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है, लेकिन एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, तो जो समझाना चाह रहा हूँ वो चीज़ आपको मैं समझा जाऊँगा ये वाले एग्जाम्पल से। तो बोला जा रहा है अगर आपने ट्रेडिंग करी है गुड्स की तो आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा। कौन से वाले रेट पे? वो वाले रेट पे पे करना पड़ेगा जो भी नोटिफाइड है, ठीक है जी। एंड ये आपको कैसे पे करना पड़ेगा, ऑनलाइन पे करेंगे, मैनुअली कहीं पे जाके पे करना पड़ेगा, अकाउंट से पे कर सकते हैं, कैश में पे कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें कैसे बताई जाएंगी, प्रिस्क्राइब कर दी जाएंगी। मैनर जिससे आपको पे करना है वो हम प्रिस्क्राइब करके बता देंगे।
अब सेक्शन अगर आपको ये बताता है तो ये पढ़ के मुझे आइडिया लग गया है जीएसटी पे करना पड़ेगा ट्रेडर को, कौन से रेट पे पे करना पड़ेगा मुझे यहाँ से पता नहीं चल रहा, क्योंकि ये क्या कह रहा है, नोटिफाई करके बता देंगे। नोटिफाई कैसे करा जाएगा? नोटिफिकेशन के थ्रू करा जाता है। तो मुझे नोटिफिकेशन ढूंढनी होंगी जो भी जीएसटी की आई हैं, कहीं ना कहीं पे मुझे नोटिफिकेशन मिल जाएगी जो कि ये सेक्शन के परसुएंस में इशू करी गई होंगी to be able to tell me कि कौन से रेट पे यहाँ पे जीएसटी आता है। मैंने ढूंढना शुरू करा, मुझे यहाँ पे नोटिफिकेशन दिख जाती है, कोई ना कोई नोटिफिकेशन है जो कि 2021 के अंदर आई है और ये क्या कहती है, trading of goods is going to be subject to a GST rate of 18%। तो यहाँ से मुझे रेट पता चल गया जो कि सेक्शन बता नहीं रहा था, वो कह रहा था नोटिफिकेशन में जाके देख लेना। ठीक है जी। उसके बाद मुझे ये भी बोला गया था किस मैनर में आपको जीएसटी पे करना होगा हम प्रिस्क्राइब करके बता देंगे। तो ये कहाँ पे पता चलेगा? अगर कोई भी एक्ट में कोई भी सेक्शन आपको बोलता है ये चीज़ हम क्या कर देंगे, प्रिस्क्राइब कर देंगे, तो आपको कहाँ पे जाना पड़ेगा, कॉरस्पॉन्डिंग रूल्स के अंदर जाना पड़ेगा, वहाँ पे आपको वो चीज़ मिल जाएगी। तो अगर एक्ट आपका ये वाला है सीजीएसटी एक्ट, तो रूल कौन से होने वाले हैं, सीजीएसटी के रूल्स होने वाले हैं। वहाँ पे जाके मैं चेक करता हूँ, मुझे कोई ना कोई रूल मिल जाता है जो कि क्या कर रहा है, यही सेक्शन में जो भी बताया गया था उसके बारे में कुछ ना कुछ प्रिस्क्राइब करके बता रहा है। रीड करिए, ये मुझे कहता है GST is to be paid up to twentieth of the month जो भी इमीडिएटली सक्सीड करता है the month in which good is sold. जब भी आपने गुड को बेचा है, जो भी महीने के अंदर बेचा है, उसके अगले ही मंथ में जो भी ट्वेंटियथ की डेट निकल के आती है वहाँ तक ये वाली जीएसटी को जो भी कलेक्ट होगा अपने कंज्यूमर से वो पे कर दीजिएगा, ये आपको बोला जा रहा है ये वाले रूल के अंदर। अब मेजरली आपको यहाँ पे जो भी मैंने बताया है ये लर्न नहीं करना है, ये सेक्शन का पार्ट नहीं है। आपको बस स्ट्रक्चर को देखना है कि स्ट्रक्चरिंग कैसे कर रखी है सरकार ने, लॉ बना कैसे रखा है। अब यहाँ पे आपके दिमाग में डाउट आना चाहिए, बहुत वैलिड डाउट है कि भाई साहब ये आपने इतनी सारी चीज़ें करी क्यों, एक्ट के अंदर बोला नोटिफाई कर देंगे रेट, यहाँ पे जिस भी तरीके से टैक्सेस को पे करना है, जब तक पे करना है वो भी आपने यहाँ पे नहीं बताया, बोल दिया प्रिस्क्राइब करके बता देंगे, दो और डॉक्यूमेंट आपको निकालने पड़े। अरे भाई सेम चीज़ यहीं पर डाल देते, फालतू की कॉम्प्लिकेशन करने में मज़ा आ रहा है। एक ही डॉक्यूमेंट के अंदर सारा काम हो सकता था, रेट भी यहीं पे बता देते 18% का, और उसके साथ साथ किस मैनर में पे करना है वो भी यहीं पे बता देते ना, डेट को भी यहीं पे बता देते। अलग अलग डॉक्यूमेंट में ये चीज़ क्यों लिखी गई है कोई आपको नहीं बताने वाला, लेकिन आपके दिमाग में क्वेश्चन की तरह आना चाहिए। ऐसे अगर स्टडी मटेरियल खोल के रीड करने की कोशिश करिएगा, कहीं पे आंसर मिल जाए तो बताइएगा मुझे, नहीं मिलने वाला, मैं आपको बता रहा हूँ। बट ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि आपके क्लाइंट्स आपसे पूछने वाले हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पूछेंगे कि ये कॉम्प्लिकेशंस करी क्यों गई है, एंड इनका आंसर अगर आपको आता होगा तभी आप सामने वाले इंसान को दर्शा पाएंगे कि आप नॉलेजेबल हैं, आप बस रट की चीज़ें पास नहीं हुए हैं। और यही नॉलेज आपको एक कंसल्टेंट बनने में हेल्प करेगी। हमेशा याद रखिएगा, एक कंसल्टेंट में और एक ऐसे इंसान में जो कि बस रिटर्न्स फाइल कर रहा है, ज़मीन आसमान का डिफरेंस होता है। आप अगर पूरी ज़िंदगी हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये लेके रिटर्न फाइल करना चाहते हैं तो रटिए, पास हो जाइए, सारा काम कर पाएंगे। बट कंसल्टेंसी देना चाहते हैं जहाँ पे लाखों करोड़ों रुपये आप बना सकते हैं, तो उसके लिए आपको नॉलेज चाहिए होगी। डिग्री आपको कभी भी ये वाले काम नहीं दिलवा पाएगी। ये सारा का सारा काम हमेशा ही आपको आपकी नॉलेज के बेसिस पे मिलेगा। आपकी जो डिग्री है सीए की डिग्री, उसके बेसिस पे लोग आएंगे ज़रूर आपके पास, लेकिन टिकेंगे किसके बेसिस पे? आपकी नॉलेज के बेसिस पे। तो इस पे काम करिए।
ठीक है जी, अब मैंने आपको बोला था आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए, ये जो चीज़ आपने नोटिफाई करने के लिए बोला, नोटिफाई क्यों कर रहे हो अलग से, यहीं पे डाल दो सेक्शन के अंदर ही। और ऐसे ही ये चीज़ जो आपने नीचे प्रिस्क्राइब कर रखी है वो भी रूल के अंदर डालने की जगह यहीं पे डाल देते ना। अब ये जो चीज़ें मैं आपको बोल रहा हूँ कि सारी की सारी यहाँ पे डाल देते हैं, अभी आपके दिमाग में आ सकती हैं, लेकिन कुछ ही देर में नहीं आने वाली। कब नहीं आने वाली? जब नीचे वाली चीज़ें मैं आपको पढ़ा दूंगा तब। पढ़ी उन चीज़ों को, अभी मैं आपको समझाने वाला हूँ, ये वाले क्वेश्चन का आंसर अभी के अभी देने वाला हूँ, लेकिन पहले कुछ चीज़ों को नोट करिए। अभी मैं आपको दो बॉडीज़ के बारे में बताने वाला हूँ, सरकारी बॉडीज़ हैं, पहली है सीबीआईसी, दूसरी है सीबीडीटी। सीबीडीटी के बारे में इनकम टैक्स में बहुत पढ़ लिया हमने। ये क्या होती है? Central board of direct taxes, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाई गई एक बोर्ड बनाया गया मल्टीपल लोगों का, जो कि सुपरवाइज करते हैं डायरेक्ट टैक्सेस लगाने के मैकेनिज्म को, यानी कि मेजरली इनकम टैक्स उसमें डील करते हैं। ऐसे ही जो बॉडी आपकी इनडायरेक्ट टैक्सेस से डील करती है वो यहाँ पे तो नहीं आने वाली, बॉडी के नाम में ही डायरेक्ट टैक्सेस है, तो इसके लिए कौन सी बॉडी होने वाली है? सीबीआईसी होने वाली है, जहाँ पे नाम में क्या लिखा हुआ है? Central board of indirect taxes and customs. अब वैसे तो कस्टम्स भी इसका ही पार्ट है, वो भी एक इनडायरेक्ट टैक्स है, बट नाम में इन्होंने ऐसा सा रख रखा है ताकि सिमिलर सी चीज़ें निकल के आ जाएँ, चार चार लेटर निकल के आ जाए। तो central board of indirect taxes and customs CBIC होती है। अगर कस्टम्स को आप यहाँ से हटा देंगे तो ये बन जाएगा सीबीआई, और सीबीआई क्या होती है? Central bureau of investigation. Confusion होने लग जाएगी। तो नाम को ऐसा रखा गया अटपटा सा, जहाँ पे कस्टम्स वैसे इसका पार्टी होता है, लेकिन अलग से भी लिख दिया गया ताकि नाम थोड़ा सा कंसिस्टेंट सा निकल के आए इसकी तरह। अब ये वाली बॉडी इनडायरेक्ट टैक्सेस उसके बारे में कुछ ना कुछ करने वाली है, ये वाली बॉडी जो है ये डायरेक्ट टैक्सेस इसके बारे में करने वाली है। अब समझिए पूरा का पूरा प्रोसेस कि कोई भी लॉ इंडिया में अप्लाई कैसे करा जाता है। देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों ही जो भी काम करती हैं, क्या क्या काम कर सकती हैं, कौन बताता है? कॉन्स्टिट्यूशन बताता है। इसको माना जाता है law of all the other laws. आपने कोई भी लॉ बनाया है, आपने कोई भी लॉ बनाया है, आपके पास पावर होनी चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन से। अगर पावर थी तभी आपने जो भी काम करा होगा और जो भी आप अप्लाई करना चाह रहे होगे लोगों पे वो अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपने जो भी काम करा है, कोई भी लॉ आपने मान लीजिए बना दिया जो कि कॉन्स्टिट्यूशन आपको पावर देता ही नहीं है बनाने के लिए, तो किसी को भी मानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लिखते रहो जो लिखना है, कोई नहीं मानेगा। तो कोई भी काम करने के लिए जो भी आप करना चाहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन से आपके पास पावर होनी चाहिए। ठीक है जी, तो कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे सुप्रीम डॉक्यूमेंट हो जाता है। कॉन्स्टिट्यूशन के तहत एमपीज़ क्या करते हैं? सेंट्रल एक्ट ये पास करते हैं। यहाँ पे स्टेट के एक्ट की बात नहीं करी जा रही, स्टेट के एक्ट के लिए क्या करा जाता है? एमएलए पास करते हैं उसको, members of legislative assembly. MP की अगर आप बात करेंगे यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, वो पास करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट वाले सारे के सारे एक्ट। ठीक है जी, कैसे पास करे जाते हैं नीचे मैं आपको दिखाने वाला हूँ, बाद में देखिएगा। अभी बस दिमाग में इतना डाल लीजिए, एमपीज ये पास करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के सारे के सारे एक्ट। उसके बाद देखिए ये जो बॉडीज़ बनाई गई हैं सीबीडीटी, सीबीआईसी, ये दोनों ही क्या करती हैं? ये रूल्स बनाती हैं टू प्रोवाइड फॉर थिंग्स जो भी प्रिस्क्राइब करी जाती हैं किसी भी एक्ट के अंदर। ऊपर मैंने एग्जांपल आपको दिया था ना, एमपीज ने एक्ट बनाया, एक्ट के अंदर बोल दिया कि ये जो भी ट्रेडर को जीएसटी पे करना है, कैसे पे करना होगा हम प्रिस्क्राइब कर देंगे। प्रिस्क्राइब कौन करने वाला है? क्योंकि यहाँ पे इनडायरेक्ट टैक्सेस की बात हो रही है तो ये रूल जो भी बनाए गए हैं, जिस भी तरीके से बनाए गए हैं, तरीके के बारे में आगे जाके बात करेंगे, बट ये रूल जो बनाया गया है किसने बनाया होगा? सीबीआईसी इसने बनाया होगा। कैसे बनाया है, कैसे चेंज करा जाता है, नीचे हमें डिस्कस करना ही है, बहुत जल्दी चालू करेंगे।
तो ये दोनों बॉडीज़ रिस्पेक्टिवली, ये इनकम टैक्स के लिए, ये जीएसटी के लिए, कस्टम्स के लिए वगैरह वगैरह, ये रूल्स बनाती हैं उन चीज़ों को प्रोवाइड करने के लिए, वो चीज़ें बताने के लिए जो कि एक्ट नहीं बता रहा। और ये क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं हम प्रिस्क्राइब करके बता देंगे, ठीक है जी। एंड फाइनली टैक्स पेयर को क्या करना होता है, जो भी चीज़ें इन्होंने बनाई हैं, जो भी चीज़ें इन्होंने बनाई हैं, सब कुछ फॉलो करना होता है, मानना होता है, ठीक है जी। अब देखिए प्रोसेस को समझिए, एक्ट कैसे बनाया जाता है। यानी कि जो मैंने आपको बोला एमपीज जो हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के सारे के सारे एक्ट पास करते हैं, कैसे करते हैं, प्रोसेस क्या है जानिए। एमपीज़ को कोई भी एक्ट पास करने के लिए जाना पड़ेगा पार्लियामेंट के अंदर, और पार्लियामेंट के अंदर क्या क्या आ जाता है, तीन चीज़ें आती हैं। यहाँ पे मैंने कहीं लिख नहीं रखी, आप लिख लीजिएगा एक बार। हम्म, यहाँ पे कहीं नहीं लिखा, इसको थोड़ा नीचे करके मैं लिखवा देता हूँ आपको। ये देखिए कॉन्स्टिट्यूशन का ना बेसिक स्ट्रक्चर मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपको नहीं पता होगा तो आपके दिमाग में डाउट की तरह आता रहेगा बार बार कि अलग अलग चीज़ें क्यों बनाई गई है, नोटिफिकेशन अलग क्यों होती है, रूल अलग क्यों होते हैं, एक्ट अलग क्यों होते हैं। कोई भी आंसर आपको नहीं करने वाला, सिलेबस का पार्ट नहीं है, बट सिलेबस का जो भी पार्ट है, एक्ट, रूल वगैरह वगैरह, उनको समझ पाने के लिए, ज़्यादा अच्छे से इंटरप्रेट कर पाने के लिए आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें पता होंगी तो अंडरस्टैंडिंग देखिएगा किस लेवल की बन के आती है। कोई भी आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछेगा कंसल्टेंसी लेने के लिए या फिर किसी भी काम के लिए, जब आप आंसर कर पाएंगे ना सारी की सारी चीज़ों का, अलग लेवल का कॉन्फिडेंस होगा। और वही कॉन्फिडेंस मैं चाहता हूँ कि आपके अंदर आए, धीरे धीरे करके सही लेकिन आए। तो यहाँ पे एक छोटा सा काम करिए, बस लिख लीजिए पार्लियामेंट के अंदर क्या क्या निकल के आता है। मैं थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा होकर लिख रहा हूँ इसलिए राइटिंग अच्छी नहीं आने वाली, तो जज मत करिएगा। <laughs> लोकसभा, राज्यसभा, फाइनली हमारे प्रेसिडेंट। इनको बोला जाता है तीन लेग्स ऑफ द पार्लियामेंट। कोई भी एक्ट अगर आपको पास करवाना है तीनों से ही होके निकलना चाहिए, तीनों जगह पे अप्रूव होना चाहिए। अगर हो जाएगा तब जाके वो चीज़ बन जाती है एक्ट, और तभी वो बन जाता है कोई भी लॉ जो भी इंडिया में इन्फोर्सेबल हो जाता है। देखिए पूरा प्रोसेस क्या होता है, पहले बिल प्रेजेंट करा जाता है। बिल क्या होता है, ये बस एक डॉक्यूमेंट होता है जहाँ पे बोला जाता है कि इस चीज़ को हम लॉ की तरह पारित करना चाहते हैं, इसको पास करना चाहते हैं। अभी तक ये इन्फोर्सेबल नहीं होता, किसी को मानने की ज़रूरत नहीं है। तो बिल जो भी कंटेन कर रहा होता है प्रपोज्ड लॉ को, यानी कि ये चीज़ अभी तक लाई नहीं गई है, प्रपोज करा गया है, ये हम लॉ बनाना चाहते हैं। तो बिल के अंदर सारी चीज़ें बताई जाती हैं कि ये ऐसा हम लॉ बनाना चाहते हैं। ये प्रेजेंट करा जाता है कहाँ पे, पहले लेग ऑफ द पार्लियामेंट में, यानी कि लोकसभा के अंदर। यहाँ पे डाला जाता है, यहाँ पे दिखाया जाता है, सारे के सारे एमपीज़ को डिस्कस करा जाता है। And after discussion the bill is passed in Lok Sabha. अगर ये पास हो जाता है, यहाँ पे मेजोरिटी यहाँ पे आ जाती है, देन क्या होता है, देन ये आगे बढ़ता है। अभी भी एक्ट में कन्वर्ट नहीं हुआ, अभी भी ये लॉ नहीं बना है। अभी क्या हुआ है, बिल बस एक जगह पे अप्रूव हुआ है। तो यहाँ पे अप्रूव होने के बाद ही जाने वाला है कहाँ पे, राज्यसभा पे।
After discussion the bill is passed in Rajya Sabha. यहाँ पे डिस्कशन होती है, अगेन एमपीज वो डिस्कशन करते हैं, करने के बाद अगर यहाँ पे मेजोरिटी आ जाती है, द वर्ड इज़ अगर, अगर मेजोरिटी आ जाती है तो यहाँ से भी पास हो जाता है। अब दोनों जगहों से पास हो गया तो फाइनल एक छोटी सी चीज़ रह जाती है, ये फॉर्मेलिटी होती है मोस्ट केसेस में। प्रेसिडेंट मोस्ट केसेस में कोई भी बिल को टर्न डाउन नहीं करते हैं, सरकारों की ही मोस्टली कॉल होती है किसको पास करना है किसको नहीं करना। अगर इनको लगता है कि ये दोनों ही साले सारे के सारे पागल हो चुके हैं, इस चीज़ को पास करना चाह रहे हैं, ऐसी कोई चीज़ पास कर रहे हैं, तब जाके ये टर्न डाउन करेंगे, नहीं तो मोस्ट केसेस में नहीं करते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ, लोकसभा राज्यसभा दोनों जगहों पे पास हो चुका है, फाइनली प्रेसिडेंट के पास जाता है और यहाँ पे वोटिंग होने वाली है नहीं, यहाँ पे मल्टीपल एमपीज थे, वोटिंग होती है, मेजोरिटी आती है तो माना जाता है पास्ट। ये तो एक ही इंसान है तो वोटिंग थोड़ी होने वाली है, या तो यहाँ करेंगे या फिर ना करेंगे, या तो उसको रिजेक्ट कर देंगे और वापस भेज देंगे कि दोबारा चेक करो, ये चेंजेस करो वगैरह वगैरह, या फिर ये इसको साइन डाल के पास कर देंगे। तो अगर इनका एसेंट मिल जाता है, यानी कि इनका सिग्नेचर मिल जाता है, तो ये बिल फाइनली कन्वर्ट हो जाता है किस में, एक्ट में। जो भी डॉक्यूमेंट आपने यहाँ पे दिया था जिसको बोला जा रहा था बिल, ये क्या था, ये प्रपोज लॉ था, और जैसे ही तीनों जगहों पे पास हो जाता है ये बन जाता है प्रॉपर लॉ, जिसको बोला जाता है act. And finally after receiving the president signature a bill becomes an act and hence ये इन्फोर्सेबल हो जाता है। इंडिया में सबको मानना पड़ेगा, जिनके ऊपर भी वो वाला लॉ लगता है उन सबको मानना पड़ेगा। So this is the entire process जिसको फॉलो करा जाता है कोई भी बिल को एक्ट में कन्वर्ट करने के लिए। अब आपको क्या लग रहा है कितना टाइम लगता होगा पूरा का पूरा प्रोसेस कंप्लीट होने में? यहाँ पे बिल टेबल करा गया था और फाइनली एक्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। महीनों का प्रोसेस है ये, दिनों का या फिर घंटों का प्रोसेस नहीं है। महीने लग जाते हैं इसमें, तीन तीन चार चार महीने लग जाते हैं एक लॉ बनने में। तो सोच के देखिए, कोई चीज़ जो कि बहुत अर्जेंट है सरकार के लिए, अभी के अभी ऐसे चेंज करनी है, एक मिनट के अंदर, एक दिन के अंदर चेंज करनी है, कैसे चेंज करेंगे? चार महीने का प्रोसेस है, कैसे अंडरटेक करोगे? तो सरकारें क्या करती हैं, सरकारें ये वाली चीज़ें जो भी उनको लगती है, पहली चीज़ ऐसी चीज़ जो भी लगती है जो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको ही ओवरसी करनी है। जैसे कि उनको ओवरसी करना है कि ट्रेडिंग ऑफ गुड्स, इस पर जीएसटी आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। तो उन्होंने क्या करा होगा, बिल के अंदर ये वाली चीज़ में डिस्कशन करी होगी कि ट्रेडिंग को कवर करना है नहीं करना है, और कवर करवा लिया। अब कौन से रेट पे जीएसटी लगाना है, या तो उनको लग रहा है कि ये चीज़ हम डेली बेसिस पे चेंज करना चाहेंगे, जल्दी चेंज करना चाहेंगे, बार बार पार्लियामेंट को सेशन में लेके आना, इस पर डिस्कशन करना कि रेट अब ये होना चाहिए, अब वो होना चाहिए, और अकेला यही गुड थोड़ी है, बहुत सारी चीज़ें निकल के आएंगी, हमें गुड वाइज बताना है, पाँच हज़ार गुड्स के लिए बताना है क्या क्या रेट होगा। तो पहली चीज़ हमें बहुत ज़्यादा जल्दी चेंज करना पड़ सकता है। एक्ट चेंज करने का जो प्रोसेस है बहुत लंबा है, इतना लंबा प्रोसेस हम चाहते नहीं कि इसे गो थ्रू करना पड़े रेट को कभी भी चेंज करने के लिए। तो हम क्या कर रहे हैं, ये चीज़ को एक्ट के अंदर नहीं डाल रहे कि क्या रेट होना चाहिए। और एक और चीज़ सरकार कहती है हमें पता भी नहीं क्या रेट होना चाहिए। जो भी सीबीआईसी के ऑफिशियल्स हैं, प्रॉपर सिविल सर्विसेज के एग्जाम्स दे के आए हैं, पढ़े लिखे हैं, हमारी तरह नहीं है, इनको पता होता है सीबीआईसी के ऑफिशियल्स को कि क्या रेट होना चाहिए, किस चीज़ पे क्या नहीं होना चाहिए, काम उनको ही करना है। तो ये जो मेन चीज़ है ये वही बता देंगे आपको, ये हमसे मत पूछिए।
तो ये भी रीज़न हो सकता है। पहला रीज़न क्या बताया मैंने आपको, चेंजेस जो भी आते हैं वो जल्दी आ पाए। और दूसरा रीज़न मैंने आपको क्या बताया, ऐसी चीज़ें जो भी सरकार को पता ही नहीं है, एमपीएस को पता ही नहीं है, और वो कहते हैं सीबीआईसी के ऑफिशियल्स ही चेक करेंगे। ये दोनों रीजंस की वजह से क्या करा जाता है, ये चीज़ को एक्ट के अंदर नहीं डाला जाता और इधर उधर डेलीगेट करा जाता है, या तो रूल के अंदर डाला जाता है या फिर किसी भी नोटिफिकेशन यहाँ पे डाला जाता है। क्योंकि ये जो होती है ना, ये रातों रात लाई जा सकती हैं। इनको पास करने के लिए, इनको लाने के लिए ये लंबा चौड़ा प्रोसेस नहीं है चार महीने का, इनको आप एक दिन के अंदर भी लेके आ सकते हैं, तो वो आसानी हो जाती है। ठीक है जी, तो मैंने आपको ये पूरा प्रोसेस बताया जो कि फॉलो करा जाता है एक्ट बनाने के लिए। अब यहाँ पे फाइनली देखिए, सीबीडीटी सीबीआईसी दोनों को ही अगर रूल पास करना होता है तो रूल कैसे पास करा जाता है, कोई भी नोटिफिकेशन निकाल दीजिएगा, नोटिफिकेशन के अंदर बोल दीजिएगा ये रूल ये चीज़ बोलने वाला है, इस सेक्शन की परसुएंस में आपका रूल पास हो जाएगा। यानी कि ये सेक्शन को जो भी आपको सेक्शन से पावर मिली थी रूल बनाने की, वो पावर को यूटिलाइज करके अगर आप रूल निकालना चाहते हैं तो सीबीआईसी को क्या करना होगा, बस एक नोटिफिकेशन निकालनी होगी और नोटिफिकेशन निकाल के बोलेंगे कि ये, ये section of this particular act वो हमें ये वाली पावर देता है कि हम मैनर आपको बता सकते हैं कब तक ये वाला टैक्स पे करना पड़ेगा। वही पावर को यूज़ करते हुए हम आपको बता रहे हैं ये वाला टैक्स कब तक पे करना पड़ेगा। तो क्योंकि अपने सीबीआईसी ने वो वाला काम करा है जो करने की आपके पास पावर थी, एक्ट में से पावर थी, तो ये वाला काम लोगों को मानना पड़ेगा। जो भी चीज़ आपने बोली है वो लोगों को माननी पड़ेगी। और ये निकालने का जो मैंने आपको प्रोसेस बताया, नोटिफिकेशन निकालनी है, वो एक दिन के अंदर भी निकाली जा सकती है। उसके लिए आपको चार महीने की बैठक बिठाने की ज़रूरत नहीं है एमपीज़ की। एमपीज़ का कोई भी रोल नहीं है ये पास करने में या फिर ये पास करने में। तो ये रीज़न निकल के आता है कि सारी की सारी चीज़ें एक्ट के अंदर क्यों नहीं डाली जाती। ठीक है जी, आगे बढ़िए। फाइनली मैंने आपको बता रखा है anything can be changed in the same way it was introduced. अगर एक्ट के अंदर आपने कोई भी चीज़ बोल रखी है, आप चेंज करना चाहते हैं तो क्या करना होगा, एक और एक्ट पास करना पड़ेगा। नए एक्ट के अंदर आप क्या बोलेंगे, पुराने एक्ट में मैंने ये ये सेक्शन के अंदर ये ये चीज़ बोल रखी है जिसको मैं ऐसे ऐसे चेंज करना चाहता हूँ, या तो ख़त्म करना चाहता हूँ या फिर मॉडिफाई करना चाहता हूँ, जो भी करना चाहता हूँ, अगले एक्ट को पास करके आपको बताना पड़ेगा पुराने एक्ट में क्या क्या चेंज करना चाहते हैं। हर एक्ट को चेंज करने के लिए नया एक्ट पास करना पड़ेगा। एग्जाम्पल के तौर पे हर साल आपका फाइनेंस एक्ट आता है, वो क्या करता है, मल्टीपल एक्ट्स को अमेंड करता है, जिसमें टैक्सेशन के एक्ट्स वो भी कवर हो जाते हैं। Income tax act, GST act, customs act, multiple acts उनको चेंज करा जाता है। तो एक्ट को चेंज करने के लिए हमेशा ही एक्ट पास करना पड़ेगा और एक्ट पास करना लंबा प्रोसेस है, आसान काम नहीं है। ठीक है जी। दूसरी चीज़, pass a notification to change a notification और अ रूल। रूल भी कवर हो गया यहाँ पे तो क्यों? क्योंकि रूल कैसे पास करा जाता है, नोटिफिकेशन पास करके ऐसे ही तो करा जाता है। तो नोटिफिकेशन के तहत आपने जो भी चीज़ बोल रखी है, कल को चेंज करना चाहेंगे, कैसे चेंज करेंगे, नोटिफिकेशन निकाल के। सर्कुलर अगर आपने कोई भी पास कर रखा है और उसमें कुछ भी बोल रखा है, चेंज करना चाहते हैं, नया सर्कुलर पास करके कर सकते हैं। ये भी रातों रात पास करा जा सकता है। और ये क्यों करा जाता है, इनकम टैक्स के अंदर तो बहुत डिटेल में मैंने आपको बताया था, यहाँ पे भी एग्जाम्पल देता हूँ।
लेटेस्ट से लोगों को डाउट हो जाता है कि ट्रेडिंग किसको बोला जाएगा, किसको नहीं बोला जाएगा, तो ये क्लैरिफाई करने के लिए सर्कुलर निकाला जा सकता है। और बहुत सारे काम निकल के आते हैं जो कि हमने डिटेल में पढ़े ही थे इनकम टैक्सेस में, जिनके लिए सर्कुलर, लीगल डिसीजन कोर्ट्स के वगैरह वगैरह ये सारी चीज़ें यूज़ करी जा सकती हैं। बट अभी जो मुझे आपको पढ़ाना है उसके लिए इतना काफ़ी है, जितना मैंने आपको बताया है नोट कर लीजिएगा। एंड बाद की जो भी मैं डिस्कशन करवाने वाला हूँ वहाँ पे ये सारी की सारी चीज़ें यूज़ होने वाली हैं, तो ध्यान रखिएगा इनका। ठीक है जी, चलिए अब हमें पढ़ना चालू करना है कि इंडिया में जीएसटी कैसे आया, किस किस इंसान ने, किस किस सरकार ने क्या क्या काम करे जिनको करने के बाद जीएसटी इंडिया में आ गया। ये तो आपको आइडिया होगा 2017 के आसपास आया था, मैं बता रहा हूँ 2017 के अंदर ही आया था। अब 2017 में जो जीएसटी आया था, हमने कब सोचा था इंडिया के अंदर लेके आना चाहिए? 2016 में, 2015 में? नहीं, सोचा गया था 2000 के अंदर, 2000, ईयर 2000 के अंदर सोचा गया था कि इंडिया में जीएसटी लेके आना चाहिए। और ये पूरा प्रोसेस चला, 17 सालों के बाद इंडिया में फाइनली जीएसटी आया। अब प्रोसेस था क्या वो देखिए। इन 2000 उस टाइम के जो भी प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी, उन्होंने प्रपोज करा एक आइडिया कि इंडिया में भी जीएसटी क्यों नहीं लाया जा सकता। एंड यही आइडिया को चेक करने के लिए कि इंडिया में लाया जा सकता है नहीं लाया जा सकता, एक कमेटी सेटअप करी गई to design the GST model for India. क्योंकि बाहर की कंट्रीज़ में जो भी लग रहा है, बाहर की कंट्री के अलग चैलेंजेस हैं, इंडिया के अलग हैं, तो ऐसा तो है नहीं आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो कमेटी बनाई गई जो कि चेक करेगी कि बाहर जो भी जीएसटी लग रहा है उसको कितना मॉडिफाई करना पड़ेगा इंडिया में अप्लाई करने के लिए, करा जा सकता है नहीं करा जा सकता है वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें पता चलेंगी। तो अभी तक क्या करा गया है, कमेटी का गठन करा गया है, कमेटी बनाई गई है। उसके बाद देखिए, in 2003 the central government formed a task force on fiscal responsibility and budget management, which in 2004 strongly recommended a fully integrated GST on a national basis. इन्होंने 2004 में फाइनली 4 साल के बाद फाइनल एक रिकमेंडेशन दी कि हमारे हिसाब से इंडिया में लाया जाना चाहिए, जीएसटी लाया जाना चाहिए, फुल्ली इंटीग्रेटेड होना चाहिए, ताकि जो भी पुराने रिजीम की दिक्कतें निकल के आ रही हैं, पुराने टैक्स रिजीम की, वो ख़त्म हो जाए इसके अंदर। प्रैक्टिकली कर नहीं पाए, सारी दिक्कतें ख़त्म। क्या दिक्कतें थी, कैसे ख़त्म कर पाए, कितनी ख़त्म कर पाए, क्या नहीं ख़त्म कर पाए, सब कुछ बताऊंगा, आगे जाके बताऊंगा। ठीक है जी, अभी तक क्या हो गया है, 2004 तक रिकमेंडेशन आ गई है कि लेके आ जाओ, कैसे लेके आना है, कब लेके आना है, वो सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन अभी तक नहीं हुई है। आगे देखिए, आफ्टर मल्टीपल फेल्ड डेडलाइंस, यानी कि डेडलाइन दी गई थी उसके बाद कि 2006 मान के चलिए बोला गया यहाँ तक लाना है, उसके बाद बोला गया कि नहीं यहाँ तक नहीं आ पाएगा, जैसे ही डेडलाइन आने लगी पास, फिर बोला गया ठीक है 2008 यहाँ तक ले आइए, ये भी नहीं ला पाए। फिर बोला गया 2011 यहाँ तक लाइए, ये भी नहीं ला पाए। ऐसे कर करके मोटे मोटे तौर पे जो भी डेडलाइन आ रही थी वो बार बार मीट ना होने के कारण जीएसटी का जो भी रोल आउट था वो बार बार डेफर होता जा रहा था। After multiple failed deadlines the talks of ushering in GST, यानी कि जीएसटी को लेके आना, इसके बारे में जो बातें हो रही थी, they gain momentum in the year 2014 when the NDA government tabled the Constitution 122nd Amendment Bill 2014 on GST in the Parliament on 19th December 2014.
यहाँ पे बिल टेबल करा गया था। मैंने आपको बताया था ना बिल एक्ट दोनों में डिफरेंस क्या होता है। पहले आपका बिल टेबल करा जाता है, उस पर डिस्कशन होती है दोनों ही जगहों पे, प्रेसिडेंट का सिग्नेचर आता है, तीनों चीज़ें अगर हो जाती हैं तब जाके बनता है एक्ट, और एक बार एक्ट बन जाता है तभी जाके इन्फोर्सेबल होता है, उससे पहले नहीं होता। तो अभी तक तो बातें हो रही थी, कमिटीज़ बन रही थी, डिस्कशन हो रही थी इंडिया में जीएसटी कैसे लगाया जाना चाहिए वगैरह वगैरह। अब फाइनली कुछ ना कुछ एक्ट के प्रोसेस में जो भी आपके एक्ट बनाए जाने चाहिए ये सारी चीज़ें लगाने के लिए, वो प्रोसेस को चालू करा गया था। तो 2014 के अंदर लग रहा था कि हाँ अब कुछ आने वाला है, अब एक्चुअली जीएसटी आ जाएगा, कैसा आएगा कैसा नहीं आएगा वो आगे जाके पता चलेगा, बट आने तो वाला है कुछ ना कुछ, ये लगने लग गया था। अब आपके दिमाग में आना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करने की बात क्यों हो रही है यहाँ पे, लॉ लेके आना है, जीएसटी का एक्ट लेके आ जाइए। तो मैंने आपको क्या बताया था, कोई भी लॉ जो भी पास करा जाता है, चाहे सीजी के थ्रू चाहे एसजी के through, it has to be in conformity with the constitution. Constitution से आपके पास पार होनी चाहिए चीज़ पास करने की, और कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ना कुछ उस टाइम पे दिक्कत थी जिसके चलते जीएसटी एक्ट इसको चेंज करे बिना लाया ही नहीं जा सकता था। क्या क्या दिक्कतें थी पुराने वाले कॉन्स्टिट्यूशन में, क्या चेंजेस लाए गए थे वगैरह वगैरह, सब कुछ हम पढ़ने वाले हैं, यही चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं, लेकिन आगे जाके पढ़ने वाले हैं। तो ठीक है, मान के चलिए कोई ना कोई गड़बड़ होगी कॉन्स्टिट्यूशन में, कोई ना कोई दिक्कत निकल के आ रही थी, जिसको चेंज करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन का वन ट्वेंटी सेकेंड अमेंडमेंट बिल 2014, यानी कॉन्स्टिट्यूशन का one twenty second amendment bill of 2014 ये टेबल करा गया था पार्लियामेंट के अंदर कि अमेंड करिए। और ये वन ट्वेंटी सेकेंड क्यों है? पहली बार कॉन्स्टिट्यूशन चेंज नहीं हो रहा, पहले भी हो रखा है अलग अलग कामों के लिए। अब चेंज क्यों हो रहा था? जीएसटी वाली चीज़ को इफेक्ट करने के लिए, जीएसटी इंडिया में ला पाने के लिए। ठीक है जी, ये टेबल करा गया ये वाली डेट पे। देन लोकसभा के अंदर क्या हुआ, पहले तो ये यहाँ पे पास होता है कब, सिक्स्थ ऑफ मई 2015 को। टाइमलाइन देख रहे हैं, दिसंबर 2014 में टेबल करा गया था, डिस्कशन हुई, पार्टियों में बहस हो रही है, कोई कुर्सी मार रहा है, कोई गालियाँ दे रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, सब कुछ हो जाने के बाद पाँच छः महीने के बाद आपको यहाँ पे दिखता है कि ये बिल लोकसभा यहाँ पे तो पास हो जाता है। देन थर्ड अगस्त 2016 को राज्यसभा यहाँ पे भी पास हो जाता है। अभी तक क्या हो गया है, दो काम हो गए हैं, पार्लियामेंट के दो लेग्स, वहाँ से चीज़ें अप्रूव हो चुकी है, ये भी हो गया, ये भी हो गया, अच्छा नहीं ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब बचा क्या है, ये बचा है, प्रेसिडेंट साहब का सिग्नेचर बचा है। ये अगर आ गया तो ये जो कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट का बिल था ये बन जाएगा एक्ट, और एक्ट बनते ही क्या होगा, कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी चेंज करना प्रपोज करा जा रहा था यहाँ पे वो चेंज आ जाएगा फाइनली। ठीक है जी, तो क्या हुआ, राज्यसभा ने यहाँ पे अप्रूव करा और उसके बाद subsequent to ratification of the bill by more than fifty percent of the states, ये क्या फंडा है ये भी समझिए। देखिए मैंने आपको जो प्रोसेस बताया है, राज्यसभा यहाँ पे आप अप्रूव करवाइए, लोकसभा यहाँ पे अप्रूव करवाइए, प्रेसिडेंट का सिग्नेचर करवाइए। अगर आपने ये प्रोसेस अप्रूव कर दिया है, ये प्रोसेस कंप्लीट कर लिया है, कोई भी एक्ट आप पास कर सकते हैं। ये पूरा प्रोसेस करने के लिए अभी तक कौन इन्वॉल्व हो रहे हैं, एम पीज ही इन्वॉल्व हो रहे हैं, यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। मोटे मोटे तौर पे अभी तक सेंट्रल गवर्नमेंट वही पिक्चर में आई है। अगर सारे के सारे एक्ट पास करने के लिए, चाहे स्टेट गवर्नमेंट के चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट के, यही प्रोसेस हुआ तो स्टेट गवर्नमेंट गवर्नमेंट रही कहाँ? स्टेट गवर्नमेंट के जो भी एम एल एज होते हैं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स, इनके बारे में अभी तक तो कुछ बात आई नहीं है पिक्चर में, ये तो पिक्चर में आई नहीं, एम एल ए से तो पूछा ही नहीं गया। और जीएसटी की अगर आप बात करेंगे, ये क्या अकेला सेंट्रल एक्ट है? नहीं, सेंटर को भी कुछ ना कुछ मिलने वाला है जीएसटी के नाम पे, स्टेट्स को भी मिलने वाला है। ये स्टेट्स को भी जो पुराने ज़माने में इनडायरेक्ट टैक्सेस अलग अलग मिल रहे थे वो भी ख़त्म करने वाला था और वो ख़त्म करके जीएसटी आने वाला था। तो क्या उनसे पूछे बिना आप उनके पुराने टैक्सेस ख़त्म कर सकते हैं और उसकी जगह कोई नया टैक्स लगा सकते हैं? नहीं। यहाँ पे जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में आपको चेंज करना था वो सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर्स को भी चेंज कर रहा था, पुराने टैक्सेस हटा के नए वाला टैक्स लगा रहा था, और स्टेट गवर्नमेंट की भी कुछ पुरानी पावर्स को ख़त्म करके उनको नई चीज़ दे रहा था, नई चीज़ को टैक्स करने की पावर दे रहा था। तो यहाँ पे ये वाला चेंज करने के लिए अकेला ये करना काफ़ी नहीं होगा कि एल एस यहाँ पे पास करवा दो, आर एस यहाँ पे पास करवा दो और प्रेसिडेंट इनका सिग्नेचर डलवा दो। ये दोनों चीज़ें करने के बाद कॉन्स्टिट्यूशन रिक्वायर करता है कि अगर आप कोई भी ऐसा काम करेंगे जहाँ पे स्टेट्स उनके राइट्स पे इफेक्ट होने वाले हैं, तो आपको स्टेट से ये वाला चेंज जो भी आप प्रपोज कर रहे हैं रैटिफाई करवाना पड़ेगा, यानी कि उनकी मंजूरी लेनी पड़ेगी। अब हो सकता है इंडिया में जितनी भी स्टेट्स हैं सारी की सारी हाँ ना करें, अगर सबके लिए बोला जाएगा कि सबसे ही हाँ लेनी पड़ेगी तब तो चेंज आने नहीं वाला। तो वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में बोला गया है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा स्टेट से आपको हामी लेनी पड़ेगी, उनका एग्रीमेंट लेना पड़ेगा। अगर मेजोरिटी बोल देती कि हाँ ये वाले चेंज आ सकता है तो आप चेंज ला सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो पहले ये वाले चेंज को लोकसभा यहाँ पे अप्रूव करा गया, कहाँ पे? ये वाली डेट पे। उसके बाद राज्यसभा यहाँ पे अप्रूव करवाया गया, देन रैटिफिकेशन करी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा स्टेट्स ने, और ये होने के बाद क्या हुआ है, फाइनली एसेंट मिला प्रेसिडेंट का, यानी कि सिग्नेचर मिला प्रेसिडेंट का ऑन एट्थ ऑफ सितंबर 2016 एंड ये वाला जो बिल था ये कन्वर्ट हो गया किसमें, एक्ट में। बिल आया था 2014 के अंदर, एक्ट में कन्वर्ट होता है 2016 के अंदर, विच इज़ वाई यहाँ पे आपको 2016 देखने को मिल रहा है। ठीक है जी। अब एक और चीज़ नोटिस करिए, कॉन्स्टिट्यूशन का जो अमेंडमेंट का बिल था यहाँ पे नंबर आ रहा था 122 और यहाँ पे अमेंडमेंट एक्ट के टाइम पे नंबर क्या हो गया है 101। ये नंबर कैसे चेंज हो गया? नंबर इसलिए चेंज हो गया है क्योंकि काफ़ी बार ऐसे हुआ होगा कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करने के लिए बिल प्रपोज करा गया होगा कि ये वाले चेंजेस हम लेके आना चाह रहे हैं, लेकिन वो फाइनली कंक्लूड नहीं हो पाया होगा। एल एस, आर एस, प्रेसिडेंट तीनों जगहों से जो आपको अप्रूव होना होता है, अगर आप अप्रूव नहीं होते हैं तो बिल बिल ही रह जाता है, एक्ट नहीं बन पाता। और अगर मान लीजिए सरकारों ने भी कहा कि चलो छोड़ो, चेंज लाना चाह रहे थे, नहीं लेके आ पाएंगे किसी भी एक्स वाई जी रीज़न की वजह से, तो छोड़ दिया जाता है, उसको ड्रॉप कर दिया जाता है। तो ऐसे कर करके आज तक 122 टाइम्स इसको चेंज करने की कोशिश करी गई है, लेकिन हर बार सक्सीड नहीं हुए होंगे, विच इज़ वाई एक्ट में वो सारे के सारे कन्वर्ट नहीं हुए हैं। तो ये डिफरेंस आपको उन्हीं एक्ट्स का दिख रहा है जो कि बिल की तरह प्रपोज करे गए थे बट एक्ट में कन्वर्ट नहीं हो पाते हैं। ये वाला कन्वर्ट हो गया तो यहाँ पे कन्वर्जन के अंदर भी इसका नंबर आ जाता है। अगेन छोटी सी फाइनल डिटेल में आपको बता रहा हूँ, ज़्यादा इस पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। लॉजिक के लिए बता रहा हूँ, वैसे रटने की ज़रूरत नहीं है। रटने के लिए आपको ये वाले जो दोनों नंबर हैं ये लर्न करने पड़ेंगे। एमसीक्यू की तरह पूछे जा सकते हैं कि कौन से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल उससे ये वाली चीज़ को चेंज करा गया था, ये वाली चेंज को लाया गया था, या फिर कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट एक्ट उससे वाले चेंज लाया गया था। ये छोटी छोटी चीज़ें, छोटी मोटी डेट्स जो भी निकल के आती हैं ये आपसे पूछी जा सकती हैं एक एक मार्क के एमसीक्यू की तरह। ठीक है जी, अब आगे बढ़िए। अभी तक क्या हो गया, पहले आपको बोला गया था कि ऊपर आते हैं, यहाँ पे बोला गया कि इंडिया में क्यों नहीं लाया जा सकता जीएसटी। चेक करिए, कमेटी बनाई गई। कमेटी का गठन कब होता है? 2000 के अंदर होता है, यानी कि कमेटी तब बनाई जाती है। देन उसके बाद 2004 के अंदर वो रिकमेंड करती है कि इंडिया में जीएसटी लाया जाना चाहिए। 2014 के अंदर क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने का बिल वो टेबल करा जाता है। 2015 में एलएस के अंदर पास हो जाता है, 2016 के अंदर आरएस यहाँ पे पास हो जाता है। एंड फाइनली 50% से ज़्यादा स्टेट्स जो हैं वो अपने एसेंट दे देती हैं, बिल को रेटिफाई कर देती हैं कि ठीक है ये हम अपने ऊपर अप्लाई करने के लिए तैयार हैं। उसके बाद प्रेसिडेंट का सिग्नेचर मिलता है यहाँ पे और ये बन जाता है बिल किसमें, एक्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, which finally paved way for introduction of GST in India. अभी तक जीएसटी इंट्रोड्यूस करने के लिए कोई भी एक्ट पास नहीं करा गया है। अभी तक कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस करे जा रहे हैं ताकि जो भी एक्ट हम पास करना चाहते हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से निकल के आए, क्योंकि जो भी एक्ट हम पास करते हैं कल को, अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से नहीं हुआ, कोई भी नहीं मानने वाला। हम कहेंगे जीएसटी आपको देना चाहिए, सब हंस के चले जाएंगे हमारे ऊपर, देगा कोई नहीं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करके अपने पास ये वाली पावर लेके आनी पड़ेगी कि हम जीएसटी कलेक्ट कर पाएँ। तो अभी तक कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करा गया है, कोई भी एक्ट नहीं पास करा गया, वो करा जाएगा, बट पहला काम हो चुका है, आपने नींव लगा दी, आपने फाउंडेशन लगा दी है जीएसटी को लेके आने की, तो वो प्रोसेस चालू हो चुका है। ठीक है जी, देखिए उसके बाद क्या होता है, इन सितंबर 2016 पहली जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होती है एंड इन मार्च 2017 जीएसटी का जो काउंसिल है वो रिकमेंड करता है CGST, SGST, IGST, UTGST and finally compensation cess का बिल, ये सारी की सारी चीज़ें पास करी जानी चाहिए। अब ये काउंसिल क्या है, कैसे बनाया जाता है, कौन-कौन यहाँ पे होते हैं, ये रिकमेंडेशन क्यों दे रहे हैं, सरकारों को क्यों मानने की ज़रूरत है, सारी चीज़ों की बात करेंगे, डिटेल में देखेंगे। अभी ये समझिए कि ये पांच टाइप के जीएसटी जिनकी बात करी जा रही है ये क्या है और क्यों है ये। देखिए, सरकार अलग-अलग टाइप के जीएसटी लगाना चाह रही है, ये चार टाइप के और ये पांचवें टाइप का क्यों लगाना चाह रही है आपको समझ आएगा, लेकिन वो समझने के लिए हमें थोड़ा नीचे जाना पड़ेगा पहले, और आप नीचे चल चल के चल चल के आ जाइएगा, थोड़ा ज़्यादा नीचे आना पड़ेगा आपको। यहाँ पे आइएगा पेज नंबर 8 पे और यहाँ पे रीड करिए पॉइंट नंबर 3 को। पहले हम एक बार इसको देखेंगे, ऊपर जो भी लिखा गया है वो पूरा का पूरा आपको समझ आ जाएगा। देखिए आज के टाइम पे कौन से कौन से टाइप के जीएसटी इंडिया में लगाए जाते हैं। Following are the types of GST जो भी लेवीएबल हो जाते हैं इंडिया के अंदर। अगर आपने जो भी सप्लाई करा है वो इंट्रा स्टेट सप्लाई है, यानी कि विद इन अ स्टेट हो जाता है, दिल्ली के अंदर ही हो गया, महाराष्ट्र के अंदर हो गया, राजस्थान के अंदर हो गया, मल्टीपल स्टेट्स जहाँ पे इन्वॉल्व नहीं होती हैं। अगर आपने इंटर स्टेट सप्लाई करा है जिसकी डेफिनेशन आपको गिवन है, किसको बोला जाता है इंटर स्टेट सप्लाई? नॉर्मली क्या होता है, बायर सेलर दोनों एक ही स्टेट के अंदर होते हैं तो बोला जाएगा इंटर स्टेट, दोनों अलग अलग स्टेट के अंदर होने वाला है तो बोला जाता है इंटर स्टेट। बट इसमें ऐसा नहीं है। जीएसटी के एक्ट की बात करेंगे तो वहाँ पे थोड़ी सी अलग डेफिनेशन है, जहाँ पे बोला क्या जाता है कोई भी सप्लाई जहाँ पे सप्लायर की लोकेशन जो भी है and the place of supply जो भी है।
दो चीज़ें इसके बारे में लिखवाने वाला हूँ मैं। Not location of receiver, receiver की लोकेशन नहीं बोली जा रही, covered in CA final. ये निकाला कैसे जाता है place of supply? Dedicated chapter है, आगे जाके आप बहुत सारे केसेस में देखेंगे यहाँ पे ये स्टेट निकल के आती है, वहाँ पे वो स्टेट निकल के आती है। कैसे निकाला जाता है उसके बारे में मत सोचिए, बट ये ध्यान रखिएगा this is not the location of receiver. ये नहीं बोला जा रहा कि बायर अगर आपका एक स्टेट के अंदर है, सेलर दूसरी स्टेट के अंदर है, तो इसको बोला जाएगा इंटर स्टेट। ये बोला जा रहा है अगर आपका सेलर सप्लायर जो भी है वो एक स्टेट के अंदर है एंड प्लेस ऑफ सप्लाई जो भी निकल के आती है, जो निकालने का तरीका आपको सीए फाइनल लेवल पे बताया जाएगा, ये दोनों अगर सेम स्टेट या फिर सेम यूनियन टेरिटरी के अंदर निकल के आ जाते हैं दोनों ही, देन इसको क्या बोला जाएगा? ये वाले सप्लाई को बोला जाएगा intra state supply, within a state within a union territory हुआ है। एंड उस केस में the following types of GST ये लेवीएबल हो जाते हैं, ये, ये और ये। अभी ये क्या है देखिए, सेंट्रल जीएसटी ये लगने वाला है जिसको शॉर्ट में बोला जाता है सीजीएसटी। ये लेवी करा जाता है एंड कलेक्ट करा जाता है किसके द्वारा? सीजी यही कलेक्ट करती है central government when the supply takes place in any part of India. India में किसी भी पार्ट में अगर कोई भी सप्लाई होता है, आधा टैक्स तो किसके पास जाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास सीजीएसटी के नाम पे। आधा क्यों, पूरा क्यों नहीं? मैंने आपको पहले भी बताया था, पूरा का पूरा यहाँ पे भेजने की बात करेंगे तो स्टेट्स नहीं मानने वाली। वो कहती है हमारा वाला जो पोर्शन है हमें ही मिलना चाहिए सीधा, हमें इसके पास नहीं जाने वाले मांगने के लिए। और ये कहता है हमारा जो पोर्शन है वो स्टेट्स के पास नहीं जाना चाहिए, हम उनके पास नहीं जाने वाले मांगने के लिए। तो दोनों को अपना अपना पोर्शन दिलवाने के लिए क्या करा गया, आधा आधा जीएसटी लगाया गया, आधा जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, आधा जाने वाला है स्टेट गवर्नमेंट के पास। तो जो भी जीएसटी लगेगा उसमें सीजीएसटी वो किसके पास जाएगा, पूरा का पूरा सीजी के पास जाने वाला है। अब बात करिए दूसरे टाइप की जीएसटी की, state goods and services tax यानी कि एसजीएसटी। नाम से पता चल रहा है किसके पास जाने वाला है, स्टेट गवर्नमेंट के पास। अभी ये कब होने वाला है, मान के चलिए कोई भी सप्लाई जो भी होता है वो होता है in the state of Rajasthan, Rajasthan मान के चलिए, तो यहाँ पे आधा तो जितना भी जीएसटी लगेगा ये वाली स्टेट में कोई भी ट्रांजैक्शन होने के टाइम पे वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चला जाएगा, रिमेनिंग आधा कहाँ पे जाएगा, राजस्थान की गवर्नमेंट के पास जाने वाला है। वो कैसे जाता है, एसजीएसटी ये लेवी करा जाता है। It is levied and also collected by the state government और द यूनियन टेरिटरी, जिनके पास क्या होता है, अपना खुद का लेजिस्लेचर होता है, यानी कि खुद की स्टेट गवर्नमेंट होती है। कौन सी निकल के आती है, तीन ही है आज के टाइम पे, दिल्ली, पुडुचेरी, जे एंड के। तो चाहे इन तीन की बात करिए या फिर किसी भी स्टेट की बात करिए, मोटे मोटे तौर पे किसी ऐसी जगह की बात करिए जहाँ पे इनकी खुद की सरकार होती है, तो उनके लिए क्या होने वाला है, उनके लिए आधा पोर्शन कलेक्ट करा जाएगा स्टेट जीएसटी इसके नाम पे और वो वाली सरकार को दे दिया जाएगा। अभी आधा आधा होता है, ये कैसे पता चलेगा, आगे जाके हम रीड करने वाले हैं। और ये कब होता है, when the supply takes place within a state और यूनियन टेरिटरी विद लेजिस्लेचर। जो भी स्टेट के अंदर, यूटी के अंदर होता है, वो वाली स्टेट को, वो वाली यूटी को क्या होने वाला है, आधा पोर्शन मिलने वाला है।
एंड फाइनली व्हाट इफ जो भी सप्लाई हुआ है वो लद्दाख के अंदर हुआ है, चंडीगढ़ के अंदर हुआ है, अगर ऐसी जगहों पे हुआ होगा तो लद्दाख की, चंडीगढ़ की अपनी कोई भी स्टेट गवर्नमेंट नहीं है। मैंने आपको पांच यूटीज़ बताई थी जिनकी अपनी गवर्नमेंट नहीं होती है, वहाँ पे भी सीजी का ही रूल होता है। तो अगर ऐसी किसी भी यूनियन टेरिटरी के अंदर आपका कोई भी टाइप का सप्लाई होता है तो क्या होने वाला है? तो सरकार कहती है आधा ये वाला पोर्शन तो आएगा ही आएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाने वाला है, रिमेनिंग आधा जो भी होगा वो जाने वाला है यूटीजीएसटी इसके नाम पे। और ये भी मोटे मोटे तौर पे होगा तो सरकार के कंट्रोल में ही, सीजी के कंट्रोल में ही, लेकिन अकाउंटिंग पर्पसेस के लिए इसको हम अलग से रखेंगे यूटीजीएसटी अकाउंट के अंदर। तो ये लेवी करा जाता है एंड कलेक्ट करा जाता है बाय द यूनियन टेरिटरीज जिनका अपना कोई भी लेजिस्लेचर नहीं होता है, नेमली वही पांच जो कि मैंने आपको चैप्टर के स्टार्टिंग में बताई थी और मैंने बोला था याद करिएगा, लर्न कर लीजिएगा। और ये कब होता है? जब भी कोई भी सप्लाई होता है विद इन अ स्टेट और union territory without legislature. In fact आप यहाँ पे स्टेट वाले वर्ड को काट सकते हैं क्योंकि यूटीज जहाँ पे लेजिस्लेचर नहीं होता उनके केस में ही ये हो पाता है, स्टेट कोई भी नहीं होती जिसका खुद का लेजिस्लेचर नहीं हो। ठीक है जी, एनालिसिस को रीड करिए। Hence in the case of every intra state supply, जहाँ पे भी विद इन अ स्टेट कोई भी सप्लाई होता है, या तो लगने वाला है C G S T plus S G S T या फिर लगने वाला है C G S T plus U T G S T. ये कब लगेगा? ये तब लगेगा जब जो भी सप्लाई होता है वो विद इन अ स्टेट हो, या फिर ये कब लगेगा? ये तब लगेगा जब भी कोई भी सप्लाई जो भी होता है वो with in a union territory हो। और यूनियन टेरिटरीज जिनकी खुद की स्टेट गवर्नमेंट होती है उनके इसमें भी यही लगता है। कंफ्यूज मत होइएगा कि ये तो यूनियन टेरिटरी है तो ये लगना चाहिए। मोटे मोटे तौर पे मान के चलिएगा जब दूसरा पोर्शन जो भी निकल के आता है कोई ना कोई स्टेट गवर्नमेंट को आपको देना है तब जाके ये लगता है, नहीं तो ये लगता है। अब ये जो कॉम्बिनेशन लगता है कब लगता है? ये तब लगता है जब भी होता है intra state supply. What if जो भी सप्लाई हुआ था वो था इंटर स्टेट सप्लाई, तब देखिए क्या बोला जा रहा है। पहले आपको बताया गया इंटर स्टेट सप्लाई बोला किसको जाता है। ये उसको बोला जाता है जहाँ पे लोकेशन ऑफ सप्लायर जो भी निकल के आती है वो निकल के आए एक स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी के अंदर, एंड प्लेस ऑफ सप्लाई जिसके बारे में ऊपर हमने बात करी थी ये निकल के आ रही हो किसी और स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी के अंदर। उस केस में क्या होता है, सरकार लगाती है तब जीएसटी कौन से वाला, इंटीग्रेटेड वाला, यानी कि दोनों मिला दीजिएगा, सीजीएसटी एसजीएसटी जो भी पोर्शन निकल के आ रहा था एक बार में पूरा उतना लगाइएगा, एंड लगाने के बाद जितना भी सेंटर को मिलना चाहिए, जो भी स्टेट को जो भी रिमेनिंग पोर्शन मिलना चाहिए सरकार दे देगी बाद में। तो आईजीएसटी ये लेवी करा जाता है, लेवी भी सरकार करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, और कलेक्ट भी यही करती है। आप कहेंगे यहाँ पे तो इसको फ़ायदा हो गया, किसी भी स्टेट को कोई भी रेवेन्यू नहीं मिल रहा, ऐसा नहीं होने वाला। यहाँ पे बेसिकली दिक्कत क्या है, मैंने आपको वही बताया था। मान लीजिए दिल्ली से मुंबई कोई भी गुड्स जाते हैं तो यहाँ पे दो गवर्नमेंट इन्वॉल्व हो जाती हैं, दिल्ली गवर्नमेंट भी है, महाराष्ट्र गवर्नमेंट भी है। अब गुड यहाँ पे मान लीजिए खरीदा गया था, उसके बाद यहाँ पे बेचा गया था, फाइनली यहाँ पे जिसके पास भी गुड पहुँचा था इसने क्या करा है, महाराष्ट्र के किसी इंसान को बेचा है। अब ये जब भी बेचेगा तो दोनों ही सरकारें चाहेंगी मुझे कुछ ना कुछ टैक्स मिले। और जीएसटी की अगर आप बात करेंगे, इसको कंजम्पशन ओरिएंटेड टैक्स ये भी बोला जाता है, डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स ये भी बोला जाता है। और जब भी आप किसी भी टैक्स को बोलते हैं डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स, तो उसका मतलब क्या होता है, जहाँ पे भी गुड्स या सर्विसेज फाइनली पहुँचती हैं जिस भी स्टेट के अंदर, वो वाली स्टेट को स्टेट वाला शेयर मिल जाता है। तो मेरे एग्जाम्पल के अंदर दिल्ली से अगर आपके गुड्स या फिर सर्विसेज वो मूव करके कहाँ पे पहुँचती हैं, महाराष्ट्र के अंदर, तो दो स्टेट्स इन्वॉल्व हो गई हैं, लेकिन आधा जो भी पोर्शन निकल के आता है स्टेट वाला वो किसको दिया जाएगा, महाराष्ट्र गवर्नमेंट को।
अब यहाँ पे आईटीसी के थोड़े फंडे निकल के आ जाते हैं कि थोड़ा बहुत जीएसटी दिल्ली गवर्नमेंट ने पहले ही कलेक्ट करके रखा होगा पिछले सप्लाई से जो भी ये चेन में निकल के आते हैं। तो जितना भी जीएसटी दिल्ली गवर्नमेंट ने कलेक्ट करके रखा था वो दिल्ली से लेना है और उसके बाद इवेंचुअली महाराष्ट्र गवर्नमेंट को प्रोवाइड करना है। ये पूरा मैकेनिज्म किसको ओवरसी करना पड़ेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट को, ताकि इन दोनों के बीच में बहस नहीं हो जाए। अब वही ओवरसी करने के लिए सरकार क्या करती है? सरकार यानी कि सीजी पूरा का पूरा पैसा खुद ही कलेक्ट कर लेती है और उसको कलेक्ट करने के बाद ए पोर्शन कर देती है। थोड़ा पोर्शन जो भी निकल के आता है स्टेट वाला, आधा पोर्शन वो दे देती है कौन सी वाली स्टेट को? डेस्टिनेशन स्टेट को। वो चीज़ आपको यहाँ पे लिखी मिल जाएगी, अभी हम रीड करेंगे। पहले आप यहाँ पे लिख के मार्क कर लीजिएगा, levied and collected by CG, क्यों? It acts as mediator between source and destination state. Source state क्या है यहाँ पे? दिल्ली। डेस्टिनेशन स्टेट क्या है? महाराष्ट्र, राजस्थान, जो भी मैंने आपको बताई थी। To ensure that source state transfers entire GST collected on this, ये वाले सप्लाई की बात करी जा रही है। ये वाला जो भी सप्लाई हो रहा था इस पर जितना भी जीएसटी दिल्ली वाली स्टेट के पास पहले से पड़ा होगा वो पूरा का पूरा आपको किसको देना पड़ेगा? महाराष्ट्र गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, क्योंकि पूरे पे हक किसका निकल के आता है? डेस्टिनेशन स्टेट उसका निकल के आता है। और दिल्ली उसको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, उल्टी ट्रांजैक्शन भी होने वाली है कि महाराष्ट्र से गुड दिल्ली में आने वाले हैं, तब आपको दे दिया जाएगा, तो दोनों को ही कुछ ना कुछ फ़ायदा हो जाएगा अपने अपने टाइम पे। तो पूरा जीएसटी जो भी कलेक्ट करा जाता है ये वाले सप्लाई पे and transfers the entire GST collected on this particular supply to the destination state. ये इसके पीछे लॉजिक निकल के आता है। अब आईजीएसटी जो भी लिया जाता है, क्योंकि मैंने आपको बताया है पूरा का पूरा सीजी यही ले लेती है, क्या ये उतना ही अमाउंट होने वाला है जितना ऊपर कलेक्ट करा जा रहा था? बिल्कुल। अगर ऊपर वाली ट्रांजैक्शन में नौ सौ रुपये यहाँ पे लिए जा रहे थे सीजीएसटी के नाम पे, नौ सौ रुपये लिए जा रहे थे एसजीएसटी के नाम पे, तो नीचे जब भी आईजीएसटी लिया जाएगा, मान लीजिए उतनी ही वैल्यू की ट्रांजैक्शन हो रही है, वही गुड है वही सर्विस है, तो कितने का लिया जाएगा? नौ सौ रुपये का नहीं, अट्ठारह सौ का लिया जाएगा। यानी कि इन दोनों का जो भी सम निकल के आता है उतना ही पैसा लिया जाएगा। नौ सौ रुपये दे दिए जाएंगे सेंट्रल गवर्नमेंट को आईजीएसटी में से, और नौ सौ रुपये दे दिए जाएंगे किसको? महाराष्ट्र गवर्नमेंट को। ये चीज़ आपको बताई गई है यहाँ पे। देखिए आईजीएसटी क्या होता है? It is the sum total of CGST and SGST और यूटीजीएसटी, जिसके बारे में ऊपर बात करी गई थी।
ठीक है जी, इंटरलिंकिंग को देखिए। As per article 269 A of the constitution, जैसे किसी भी एक्ट के जो भी पार्ट्स होते हैं उनको बोला जाता है सेक्शंस, वैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन के जो भी पार्ट्स निकल के आते हैं इनको बोला जाता है आर्टिकल्स। तो कॉन्स्टिट्यूशन के, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करी जा रही है, इसके आर्टिकल नंबर 269 ए, इसको अगर आप खोल के देखेंगे तो यहाँ पे बताया जाता है कि आईजीएसटी जो भी कलेक्ट करा है सीजी ने, वो पूरा का पूरा अपोर्शन करा जाता है। किन के बीच में? स्टेट्स के बीच में एंड यूनियन के बीच में। कैसे? आधा दिया जाता है डेस्टिनेशन स्टेट को, आधा रख लेती है कौन? सीजी। ऑल्सो इंपोर्ट्स अगर कोई भी करे जाते हैं, बाहर से कोई भी माल आप इंडिया में लेके आते हैं, किसी भी कंट्री से आपने इंपोर्ट करा है, तो उसको भी माना जाता है, डीम करा जाता है कि ये भी इंटर स्टेट सप्लाई है। ये मत मान के चलिएगा इंडिया की एक स्टेट से इंडिया की ही दूसरी स्टेट में कोई भी सप्लाई होता है तो ही इसको बोला जाएगा इंटर स्टेट। आप बाहर से भी इंडिया में कुछ भी लेके आते हैं तो भी उसको यही माना जाता है इंटर स्टेट है। As a result of which उस पर भी क्या लग जाता है, आईजीएसटी वही लग जाता है। वही चीज़ आपको बताई जा रही है। ठीक है जी, अब यहाँ तक की चीज़ें हमारी कवर हो चुकी हैं। जीएसटी कॉम्पनसेशन सेस ये क्या होता है, कब लगता है, कैसे आपको ये वाली चीज़ के अंदर जो भी मैं आपको समझाऊंगा कि अलग अलग टाइप के जीएसटी एक्ट ये पास करे गए थे, यहाँ पे इसको इनकॉर्पोरेट कैसे करा जाता है, सब कुछ पढ़ेंगे, लेकिन कब पढ़ेंगे? अगले वाले लेक्चर के अंदर। मैं पहले लेक्चर के अंदर आपको इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं देना चाहता जो कि पढ़ के आप थोड़ा बहुत ओवरबर्डन फील करने लगें कि पहली में ही इतना कुछ आ गया, लर्न कैसे करेंगे, कब करेंगे वगैरह वगैरह। तो एक छोटा सा काम करिएगा, आज आपको जितना भी पढ़ाया गया है अच्छे से लर्न करिए, कोई भी डाउट आता है तो मुझसे पूछिए, मैं क्लैरिफाई करूँगा। और अगली क्लास के अंदर ये वाले चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे और देखेंगे इंडिया में फाइनली जब भी जीएसटी लाया गया कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करने के बाद वो कैसे लाया गया। और अगली क्लास के अंदर एक और इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको बताऊंगा, कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करने की रिक्वायरमेंट आ क्यों रही थी, पुराने में दिक्कत क्या थी। अगेन कहीं पे लिखा नहीं मिलेगा, लेकिन समझना चाहेंगे तो मज़ा आ जाएगा आपको समझ के। और मैं आपको वो वाला पार्ट बताने ही वाला हूँ बिकॉज आपके मज़े से ज़्यादा मुझे मज़ा नहीं आने वाला अगर मैंने नहीं बताया तो। तो वो हम पढ़ेंगे, लेकिन कब? कल पढ़ेंगे। अभी तक जितना भी आपको पढ़ाया गया है रिवाइज कर लीजिएगा, लर्न कर लीजिएगा, कल मिलेंगे। Take care of yourself, good night.